Hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। So today is the second revision for your CA final direct tax May 22 and November 22 attempt, ठीक है। तो पहले रिवीजन में हम लोग ने सेक्शन 37(1 तक खत्म किया था बिजनेस एंड प्रोफेशन के, तो अभी हम लोग उसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। So the next discussion will be about disallowances. सबसे पहले हम लोग आज डिसअलाउंसेस के बारे में बात करेंगे। इनकम टैक्स में डिसअलाउंसेस दो सेक्शन में है, एक सेक्शन 40 कैपिटल ए और एक सेक्शन 40 स्मॉल ए के अंदर। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सेक्शन 40 कैपिटल ए वाले डिसअलाउंसेस के बारे में। उसमें सबसे पहला है सेक्शन 40 ए सबसेक्शन 2, जिसमें बोला है कि अगर कोई असेसी अपने किसी रिलेटेड पार्टी को, किसी Specified Person को अगर मार्केट वैल्यू से ज्यादा पेमेंट करता है, अनरीजनेबल पेमेंट करता है, मार्केट वैल्यू से ज्यादा पेमेंट करता है, एक्सेसिव पेमेंट करता है, लेजिटिमेट नीड्स के ज्यादा पेमेंट करता है, तो जितना भी Excess Payment करेगा मार्केट वैल्यू से उतना डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। एक्सेस डिसअलाउ होगा। सपोज मार्केट वैल्यू 50,000 है, आप 70,000 पेमेंट कर रहे हो तो पूरा 70,000 डिसअलाउ नहीं होगा, सिर्फ 20,000 रुपीज डिसअलाउ होगा। ये चीज दिमाग में रखना, इस पर्टिकुलर सेक्शन में एक्सेस डिसअलाउ होता है, ठीक है। और यहां पर सिर्फ और सिर्फ पेमेंट और एक्सपेंडिचर्स कवर्ड है, मतलब अगर आप किसी को खर्चा करते हो किसी पे और उसके लिए पेमेंट करते हो और वो एक्सेस देते हो तो वो disallowed है। अगर आपने किसी रिलेटेड पार्टी को सामान बेचा और वो सस्ते में सेल किया तो वो यहां पर नहीं कवर्ड है 48(2 में। Let me be very clear, but ICAI ने अपने कुछ सॉल्यूशंस के अंदर उसको भी कवर किया है जो गलत है। Let me be very clear about it. यहां पर मैंने लिख दिया कि ICAI गलत है। ICAI ने क्या किया, एक असेसी ने अपने रिलेटेड पार्टी को डेढ़ वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का सामान 1 लाख में बेचा, तो ICAI ने क्या किया, उसमें भी 48(2 अप्लाई कर दिया, जबकि वहां अप्लाई नहीं हो सकता है क्योंकि 48(2 बहुत स्पेसिफिकली सिर्फ पेमेंट्स और एक्सपेंडिचर्स के लिए, इनकम्स और रेवेन्यूज के लिए नहीं है। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। तो this is what ICAI has made a mistake. यहां पर कौन डिसअलाउ करेगा, असेसिंग ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू आइडेंटिफाई कि भाई ये जो पेमेंट है ये एक्सेस है या नहीं है, फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा है या नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये सब असेसिंग ऑफिसर की जिम्मेदारी है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग अगले सेक्शन की तरफ जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है CA फाइनल के अंदर और प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर भी, that is section 40A3। इसमें क्या बोला गया है, अगर आप कोई रेवेन्यू खर्चा करते हो, कैपिटल खर्चा नहीं, रेवेन्यू खर्चा, और एक दिन में <clears throat> एक बंदे को 10,000 रुपए से ज्यादा, एक दिन में एक बंदे को कोई रेवेन्यू खर्चे के लिए 10,000 रुपए से ज्यादा का पेमेंट करते हो तो आपको 4 मोड से पेमेंट करना है। अगर आपने ये 4 मोड को छोड़कर किसी पांचवें मोड से पेमेंट किया तो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। सर वो 4 मोड कौन से, या तो अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ही चेक, बेरर चेक नहीं चलेगा, क्रॉस चेक भी नहीं चलेगा, अकाउंट पे ही चेक चाहिए। सेकंड, या तो अकाउंट पे ही ड्राफ्ट या ईसीएस या तो such other electronic mode as may be prescribed by the government. अब सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड में गवर्नमेंट ने क्या प्रिस्क्राइब किया है आपको यहां पर नीचे दिखेगा, देखो यहां पर ये, ये सारे such other electronic mode as would include क्या credit card, debit card, net banking, IMPS, UPI, RTGS, NEFT and भीम, ये सारी चीजें सच इलेक्ट्रॉनिक मोड में आ जाती है, ठीक है। तो किसी एक बंदे को एक दिन में दस हजार रुपए से ज्यादा पेमेंट करना है तो आपको पूरा का पूरा payment account payee cheque, account payee draft, ECS, such electronic mode से करोगे। सर अगर मैंने पंद्रह हजार किसी को कैश दे दिया तो सर पांच हजार डिसअलाउ होगा कि पूरा पंद्रह हजार डिसअलाउ हो जाएगा? पूरा पंद्रह डिसअलाउ हो जाएगा। पिछले सेक्शन की तरह नहीं है, पिछले सेक्शन में क्या एक्सेस डिसअलाउ होता था, यहां पर अगर आपने गलती की तो गए, पूरा का पूरा खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। नेक्स्ट, अगर मैंने खर्चा इस साल बुक किया दैट इज 21-22 में, और मैंने अगर पेमेंट अगले साल कैश में किया तो क्या अगले साल भी खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा? The answer is yes. अगर इस साल आपने अक्रूअल बेसिस पे कोई डिडक्शन क्लेम कर लिया और अगले साल उसी खर्चे का आप क्या कर रहे हो, आप पेमेंट कर रहे हो, वो भी कैश में, other than account payee cheque, draft ECS, तो आपको अगले साल क्या हो जाएगा, वो खर्चा इनकम में ऐड हो जाएगा। उसके लिए अलग से सेक्शन बनाया गवर्नमेंट ने, सेक्शन 48(3 है, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, ठीक है। अब सर यहां पर कैपिटल खर्चे नहीं कवर्ड है? नहीं, इस सेक्शन में कैपिटल खर्चे नहीं कवर्ड है, इस सेक्शन में सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू खर्चे कवर्ड है। सर क्यों? कैपिटल खर्चों के लिए मैंने आपको पहले बोल दिया है 43(1 जो एक्चुअल कॉस्ट का डेफिनेशन है डेप्रिसिएशन के लिए, वहां पर भी गवर्नमेंट ने ऑलरेडी बोला है कि किसी से भी अगर असेट खरीदते हो और एक दिन में दस हजार रुपए से ज्यादा पेमेंट करते हो तो account payee cheque, account payee draft, ECS, such other electronic mode से आपको पेमेंट करना है, नहीं तो वो खर्चा will be ignored for the purpose of what actual cost, या ऑलरेडी ये पहले हो चुका है। सिमिलरली अगर 35 एडी का असेट खरीदते हो तो वहां पर भी आपको दस हजार रुपए से ज्यादा का असेट खरीदते हो तो आपको कैश देना अलाउड नहीं है, आपको चार मोड से पेमेंट करना पड़ेगा, ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। नाउ क्या कोई एक्सेप्शन है? हाँ, रूल 6DD में एक्सेप्शन है, लंबी लिस्ट है, यहाँ पर पूरी लिस्ट तो दी नहीं गई है, लेकिन मैं एक एक करके सारी लिस्ट पूरी आपको बोल देता हूं तो फॉर योर अंडरस्टैंडिंग। अगर आप किसी बैंक को पेमेंट करते हो तो चलेगा, आरबीआई को पेमेंट करते हो तो चलेगा, कोऑपरेटिव बैंक को पेमेंट करोगे तो चलेगा, इंश्योरेंस कंपनीज को पेमेंट कैश में करोगे तो चलेगा, इन सबको कैश में पेमेंट करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, जितना करना है करो। गवर्नमेंट को पेमेंट करोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, जितना कैश में पेमेंट करना है करो, कोई डिसअलाउंस नहीं होगा आपका, ठीक है। उसके बाद अगर आप किसी को पेमेंट करते हो एक ऐसे बंदे को जो ऐसे विलेज या टाउन में रहता है जहां पर बैंकिंग फैसिलिटी नहीं है, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आप credit card, debit card, net banking, अगर आप बुक एडजस्टमेंट करते हो तो भी चलेगा। बुक एडजस्टमेंट मतलब मैं आपको इतना पैसा देने का है, तुम मेरे को इतना पैसा देने का है, चलो नॉक ऑफ कर देते, मैं आपको फोर्टी थाउजेंड देने का है, तुम मेरे को थर्टी थाउजेंड देने का है, चलो नॉक ऑफ कर देते, बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर सेटल कर लेते, तो वो भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपको पेमेंट कर रहा हूं फॉर एग्जाम्पल किसी फॉरेन करेंसी वरेंसी का खरीदने के लिए, तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर मेरे आप एजेंट हो, एजेंट हो, एजेंट को मैं पेमेंट कर रहा हूं कि मेरे लिए गुड्स वुड्स खरीद ले भाई, तू मेरे को पेमेंट कर देना बाद में, ठीक है। तो मैंने अपने एजेंट को अगर कुछ पैसा दिया, वो मेरे लिए गुड्स खरीद रहा है तो चल जाएगा, कैश में दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर आप अपने एम्प्लॉय को कुछ रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए पेमेंट करते हो, जैसे रिट्रेंचमेंट कॉम्पेंसेशन, वीआरएस, ये वो रिटायरमेंट बेनिफिट वाले, तो उस केस में गवर्नमेंट ने बोला है चल तो नहीं जाएगा, लेकिन पचास हजार की लिमिट को बढ़ा दिया है गवर्नमेंट ने। दस हजार से लिमिट को कितना कर दिया है, पचास हजार कर दिया है। अगर एम्प्लॉय को रिट्रेंचमेंट कॉम्पेंसेशन दे रहे हो, वीआरएस दे रहे हो या दूसरे कॉम्पेंसेशन दे रहे हो जो रिटायरमेंट बेनिफिट पे जनरली मिलते हैं, तो वहां पर गवर्नमेंट ने लिमिट को दस हजार से बढ़ाकर कितना कर दिया, पचास हजार कर दिया, ठीक है।
अच्छा, किसी को अगर बैंक हॉलीडे के दिन पेमेंट करते हो तो क्या पेमेंट कर सकते हो? नहीं चलेगा। पहले चलता था, अब नहीं चलेगा। बैंक हॉलीडे के दिन, छुट्टी के दिन, अगर पब्लिक स्ट्राइक है एक्सेट्रा, उस दिन अगर कैश में पेमेंट करोगे तो अब नहीं चलेगा। पहले चलता था, गवर्नमेंट ने अब उसको रूल 6DD से निकाल दिया। मतलब अब बैंक हॉलीडे के दिन भी अगर पेमेंट करते हो तो आपको चेक से ही पेमेंट करना है, और अगर नहीं करना है तो मत करो, फिर कैश में नहीं चलेगा, कैश का एक्सक्यूज नहीं चलेगा, क्योंकि इसको लोग इसका इस पर्टिकुलर प्रोविजन का लोग मिसयूज करते थे, बैंक हॉलीडे बोलते थे और फिर बाद में एक्सक्यूज उठाते थे कि भाई आज तो बैंक हॉलीडे इसलिए हमको कैश में देना पड़ रहा है। गवर्नमेंट ने वो पॉइंट ही निकाल दिया रूल 6DD से, ठीक है। अब अगर, अगर आप किसी कल्टीवेटर, ग्रोअर या प्रोड्यूसर से आप क्या खरीदते हो, कल्टीवेटर, ग्रोअर और प्रोड्यूसर, हाँ ट्रेडर से नहीं, कल्टीवेटर, ग्रोअर और प्रोड्यूसर से आप खरीदते हो agriculture product, animal husbandry product, poultry product, dairy product, apiculture, horticulture, fish and fish product, animal husbandry, ये सारी चीज अगर खरीदते हो किससे, किसी प्रोड्यूसर, ग्रोअर और कल्टीवेटर से, तो आप कैश में पेमेंट दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर आप कोई थर्ड पार्टी ट्रेडर से खरीदते हो तो आप कैश में पेमेंट नहीं दे सकते हो, आपको चेक में पेमेंट देना पड़ेगा, अदरवाइज आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। सर यहां पर फिश और फिश प्रोडक्ट में क्या आएगा? फिश और फिश प्रोडक्ट में सीबीडीटी ने क्लैरिफाई कर दिया है कि सारे मरीन प्रोडक्ट्स आ जाएंगे, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, ठीक है। Fish and fish product will include all marine product like prawns, like cuttlefish, like squids, like, uh, lobsters, like, uh, crabs etcetera, ये सब कुछ आ जाएगा। Similarly sir fish and fish product का प्रोड्यूसर, ग्रोअर, कल्टीवेटर कौन होता है? फिश एंड फिश प्रोडक्ट का प्रोड्यूसर, ग्रोअर, कल्टीवेटर सीबीडीटी ने बोला दो में से कोई एक जन हो सकता है, या तो फिशरमैन खुद, अगर आप डायरेक्ट फिशरमैन से खरीदते हो तो चल जाएगा, या तो हेडमैन ऑफ फिशरमैन जो सारे फिशरमैन को मैनेज करता है उनके हेडमैन से खरीदते हो तो भी चल जाएगा। ये दो लोगों से सीबीडीटी ने अलाउ किया है। बाकी अगर आप नॉर्मल मार्केट में जाके बिग बाजार से जाकर फिश खरीदते हो तो वहां पर आपको Cash Payment दोगे तो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, बिकॉज बिग बाजार ना ही फिशरमैन है ना ही हेडमैन ऑफ फिशरमैन है, उस केस में आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। देन कम्स, अगर आप किसी एम्प्लॉय को पेमेंट करते हो, किसको पेमेंट करते हो? किसी एम्प्लॉय को पेमेंट करते हो क्योंकि वो आउटस्टेशन जा रहा है 15 दिन या उससे ज्यादा के लिए, और वो आउटस्टेशन जिधर जा रहा है वहां पर उसका बैंक अकाउंट नहीं है, प्लस वो आउटस्टेशन जा रहा है तो उसका जो सैलरी है उसका आप टीडीएस काट रहे हो सेक्शन 192 में, अगर लायबल टू डिडक्ट है, अगर उसका टीडीएस आता है तो टीडीएस काट के उसको सैलरी देते हो तो आप उसको कैश में सैलरी दे सकते हो। एम्प्लॉय है 15 दिन या उससे ज्यादा के लिए जा रहा है, आउटस्टेशन जा रहा है, उसका उधर बैंक, बैंक अकाउंट नहीं है और उसका आप टीडीएस काट रहे हो तो आप कैश में पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये कुछ एक्सेप्शंस दिए गए रूल 6DD के अंदर जो मैंने आपको बताने की कोशिश किया, ठीक है। उसके नीचे एक सर्कुलर है जिसके बारे में मैं डिस्कशन करूंगा सेक्शन 269 एसटी के साथ। जब भी सेक्शन 269 एसटी शुरू हो जाएगा, मैं फिलहाल उस पर बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। नाउ 48(2 और 48(3 की इंटरलिंकिंग कर लेते हैं जरा। इसमें क्या होगा सर, इसमें सपोज मैं एक बंदा हूं, आप एक बंदे हो और आप मेरे रिलेटेड पार्टी हो, आप मेरे रिलेटेड पार्टी हो। अब मैं आपको 1 लाख रुपया दे रहा हूं कैश में। अब अगर मैं आपको 1 लाख रुपया कैश में दे रहा हूं तो अब यहां पर दो सेक्शन अट्रैक्ट हो जाएंगे, 48(2 भी अट्रैक्ट हो जाएगा क्योंकि आप मेरे रिलेटेड पार्टी हो, और 48(3 भी अट्रैक्ट हो जाएगा क्योंकि यहां मैं आपको कैश में पेमेंट दे रहा हूं। तो अब कैसे चलेगा? अब इसमें बोला गया है कि अगर आपको दो सेक्शन इंटरेक्ट हो जाते हैं एक साथ, एक दूसरे से लड़ रहे, तो फिर order of the law follow कीजिए। Order of the law follow कीजिए का मतलब क्या होता है, पहले 48(2 अप्लाई कीजिए, फिर 48(3 अप्लाई कीजिए। 48(2 पहले अप्लाई करने पर क्या होगा, पहले मुझे इस 1 लाख रुपए का एफएमवी ढूंढना पड़ेगा। सपोज इस 1 लाख रुपए का एफएमवी 70,000 है, 70,000 है तो 70,000 के ऊपर जो भी है वो 30,000 रुपीज 48(2 में डिसअलाउ हो जाएगा। अब बच गया कितना, अब बच गया वो जो बचा हुआ अमाउंट है वो आपको चेक करना है। तो सपोज मैंने आपको 1 लाख रुपए का Cash Payment कर दिया, आप मेरे रिलेटेड पार्टी हो तो रिलेटेड पार्टी को पेमेंट कर रहा हूं वो भी गलती कर रहा हूं, और कैश में पेमेंट कर रहा हूं ये भी गलती कर रहा हूं, 48 टू अप्लाई कीजिए। एफएमवी कितना है? 70,000, तो पहले 70,000 के ऊपर का खर्चा डिसअलाउ कर दीजिए, 30,000 डिसअलाउ। अब बचा कितना? 70,000। अब देखो 48 3 की लिमिट में आता है क्या? क्या 70,000 48 3 की लिमिट में आता है? The answer is yes. अगर आता है तो वो भी डिसअलाउ कर दीजिए। तो अब बचे हुए अमाउंट को आपको चेक करना है, अगर बचा हुआ अमाउंट 10,000 से ज्यादा है तो 48 3 में भी डिसअलाउंस हो जाएगा, और अगर बचा हुआ अमाउंट 10,000 से कम है तो 48 3 में किसी भी किस्म का डिसअलाउंस नहीं होगा। I hope everyone is clear with this, ठीक है। नेक्स्ट इज सेक्शन 40A4, जिसमें क्या बोला गया है, जिसमें 40A3 को प्रोटेक्ट करने के लिए 40A4 बनाया गया है। सपोज मैं बायर हूं, आप सेलर हो, ठीक है। अब हम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट ये किया कि मैं आपसे सामान खरीदूंगा, आप मुझे सामान बेचोगे। अब कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने क्लॉज डाल दिया कि मैं आपको पेमेंट जो करूंगा ना 2 लाख रुपए का फॉर एग्जांपल, वो कैश में ही पेमेंट करूंगा 2 महीने बाद। मैंने ये कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया, आपने भी लिख दिया, मैंने भी साइन कर दिया, आपने भी साइन कर दिया। अब साइन करने के टाइम पे हमने इतना ध्यान नहीं दिया, या ध्यान दिया भी होगा, डेलिबरेटली लिखा होगा, मुझे नहीं पता, कि मैं आपको पेमेंट करूंगा तो कैश में पेमेंट करूंगा, मैं आपको चेक में पेमेंट नहीं करूंगा। ये कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है और मैंने और आपने दोनों ने साइन कर दिया, ठीक है। और उसमें यह भी लिखा है कि अगर हमने इस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ा तो हम में से जो भी तोड़ेगा वो जेल में जाएगा, ठीक है। ये कॉन्ट्रैक्ट में हमने कंडीशन डलवा दिया कि violation of contract will lead to what? Prosecution, will lead to a suit against you, will lead to a case against you. Therefore now what will happen after 2 months when I will make the payment? Contract के हिसाब से मुझे कैश में पेमेंट करना चाहिए, लेकिन मैंने कैश में पेमेंट नहीं किया क्योंकि मुझे खर्चे का डिसअलाउंस का टेंशन था, क्योंकि अगर मैं कैश में पेमेंट कर दूंगा तो इनकम टैक्स लॉ वाले आके खड़े हो जाएंगे और बोलेंगे भाई कैश में पेमेंट कर रहा है तुझे खर्चे का डिसअलाउंस कर देंगे हम। देयरफॉर मैंने चेक में पेमेंट कर दिया। तो अब मैंने अगर चेक में पेमेंट कर दिया और मैंने कॉन्ट्रैक्ट वायलेट कर दिया तो क्या मुझे गवर्नमेंट जेल में डालेगी? The answer is no. ये सेक्शन आपको उस केस में बचाने के लिए आ जाता है और बोलता है कि अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट अगर आपको बोलता है कि कैश में पेमेंट करिए, फिर भी आप कैश में पेमेंट मत करिए, क्योंकि इनकम टैक्स लॉ इस सेक्शन में 40A4 में दुनिया में, दुनिया में तो छोड़ दो, इंडिया में जितने भी कानून है उन सारे कानूनों को ओवरराइड करता है। कभी मौका मिले तो 40A4 खोल के देखना। This section says that notwithstanding anything contained in any other provisions of any other law, किसी भी कानून में जो भी लिखा है सबको ओवरराइड करते हैं, और किसी भी कानून में अगर ऐसा लिखा है कि कैश में पेमेंट करना है तो वो गलत बात है। देयरफॉर यहां पर ये सेक्शन 48(3 की स्पिरिट को प्रोटेक्ट करने के लिए आया, ठीक है। तो बराबर से देख लीजिए। नेक्स्ट सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला सेक्शन इतना इंपॉर्टेंट नहीं था बट नेक्स्ट वाला इंपॉर्टेंट है, 48(7, Provision for Payment of Gratuity. Sir ये प्रोविजन कब किया जाता है? जब कंपनी को एम्प्लॉय को ग्रेजुएटी का पेमेंट करना पड़ता है तो कंपनी को एक्चुअरी को बुलाना पड़ता है, और जब एक्चुअरी आके वैल्यूएशन करता है तो एक्चुअरी कुछ एक्सेस अमाउंट बताता है। से आपने 15 लाख रुपए डिपॉजिट किया होगा फंड के अंदर, अब एक्चुअरी बोल रहा है नहीं 18 लाख रुपए आपको पे करना है, तो 3 लाख रुपए एक्सेस आपको जेब से दे रहा है, तो देयरफॉर 3 लाख रुपीस का आप क्या करते हो, प्रोविजन मारते हो। जो प्रोविजन मारते हो वो खर्चा disallowed है इनकम टैक्स लॉ में, लेकिन प्रोविजन बेसिस पे disallowed है। जब आप एक्चुअली एम्प्लॉय को पे कर दोगे ना वो 3 लाख रुपया, तो गवर्नमेंट बोलती है हम आपको उसको डिडक्शन दे देंगे आपका, ठीक है। तो ये 3 लाख रुपया प्रोविजन जब करोगे तो disallowed है, लेकिन जब एक्चुअल में पेमेंट करोगे ना उस 3 लाख का तो डिडक्शन मिल जाएगा। तो क्वेश्चन में आपको बहुत केयरफुली देखना है पीएनएल के डेबिट साइड पे क्या Provision for Payment of Gratuity है, अगर प्रोविजन है तो डिसअलाउ कर दो। हाँ, आगे जाकर लिखा होगा out of this provision the company has paid this much, जितना भी पे किया उतना डिडक्शन दे दो, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। Next, last disallowance under section 40 capital है एंड that is 40A9। अगर आप रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में Contribution करते हो तो आपको उसका डिडक्शन मिलता है सेक्शन 36 सब सेक्शन 1 क्लॉज 4 के अंदर, ठीक है, सब्जेक्ट टू 43 बी। लेकिन अगर आप URPF में Contribution करोगे तो क्या उसका डिडक्शन मिलेगा? The answer is no. URPF में Contribution का डिडक्शन नहीं मिलेगा, जब Contribution कर रहे हो तब नहीं मिलेगा। हाँ, जब Contribution कर करके कर करके 10-15 साल हो गए, फंड में पैसा जमा हो गया, जब अल्टीमेटली एम्प्लॉय को वो पैसा दोगे ना 10-15 साल बाद, तब कंपनी को उसका डिडक्शन मिलेगा, चेक कर लेना। कॉन्ट्री-, हर साल Contribution करने पर नहीं मिलेगा, जब अल्टीमेटली एम्प्लॉय को पेमेंट कर दोगे ना तब डिडक्शन मिलेगा, उसमें कोई चिंता करने वाली बात नहीं, मिलेगा तभी मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। तो ये कुछ 4-5 सेक्शन है जो 40 कैपिटल ए के अंदर आते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं टुवर्ड्स 40 स्मॉल ए, जो यहां से शुरू होता है आपका, ठीक है। 40 स्मॉल ए सब क्लॉज 1 क्या बोलता है? सब क्लॉज 1 बोलता है कि अगर आप किसी फॉरेन कंपनी या नॉन रेसिडेंट को पेमेंट करते हो और उनकी इनकम इंडिया में चार्जेबल टू टैक्स है, सामने वाले की इनकम चार्जेबल भी तो होना चाहिए, और उस पर अगर आपने टीडीएस नहीं काटा या काटने के बाद नहीं भरा तो आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। कितना खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा? 100% खर्चा पूरा का पूरा। सपोज किसी नॉन रेसिडेंट को मैंने 1 लाख रुपए का पेमेंट किया और उस नॉन रेसिडेंट की इनकम इंडिया में चार्जेबल टू टैक्स है, उसके बावजूद मैंने टीडीएस काटा नहीं, भरा नहीं, तो मेरे हाथ में 1 लाख रुपए डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक। अब सर कब तक काटना है? सबसे पहले चीज सुन लो, 31 मार्च तक आप काट लो, काटना तो इसी साल है, और आप due date of filing of return तक भर दो तो आपको खर्चा अलाउ हो जाएगा। अच्छा, 31 मार्च तक नहीं काटा तो, तो फिर खर्चा अगले साल अलाउ होगा जब भी आप पे करोगे। अच्छा, 31 मार्च तक काट लिया और ड्यू डेट तक नहीं भरा तो, ड्यू डेट के बाद भरा तो, तो भी खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, अगले साल जब पे करोगे तब अलाउ हो जाएगा। ये परमानेंट डिसअलाउंस नहीं है, टेम्पररी डिसअलाउंस है। देयरफॉर बेस्ट क्या आएगा, आइडियल सिचुएशन, आप 31 मार्च तक कम से कम डिडक्ट कर लो और उसके बाद अप्रैल में, जून, जुलाई, अगस्त जब भी है आप रिटर्न भरने के पहले तक आप उसको पे कर दो, आपको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है, एज सिंपल एज that. अगर आपने 31 मार्च तक नहीं काटा एक्सेट्रा, अगले साल काटा तो फिर अगले साल अलाउ होगा, अगले साल भरा फिर ड्यू डेट के बाद भरा तो फिर अगले साल अलाउ होगा, अलाउ होगा। ऐसा नहीं कि परमानेंट डिसअलाउंस है, टेम्पररी डिसअलाउंस है, ठीक है। ये पहली चीज। दूसरी चीज बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना है यहाँ पर। दूसरी चीज यहां पर यह है कि सामने वाले की इनकम चार्जेबल टू टैक्स होना चाहिए। अब सवाल ये उठ रहा है, अगर सामने वाले की इनकम इंडिया में 100% चार्जेबल नहीं है बल्कि प्रोपोर्शनेटली चार्जेबल है तो क्या होगा? तो उस केस में गवर्नमेंट ने एक प्रोविजन बनाया सेक्शन 195 सबसेक्शन 2 के अंदर, जो आगे जाकर आप पढ़ोगे टीडीएस के और नॉन रेसिडेंट के चैप्टर में, जिसमें बोला है कि अगर सामने वाले की इनकम पूरी तरीके से इंडिया में चार्जेबल टू टैक्स नहीं है तो उस केस में असेसी को, पेयर को जो पे कर रहा है उसको असेसिंग ऑफिसर को एक एप्लीकेशन देना पड़ता है, और असेसिंग ऑफिसर वो अप्रोप्रिएट पोर्शन बताएगा कि कितने परसेंट, कितना परसेंट इंडिया में टैक्सेबल है। उसके बाद उतने पोर्शन पे आपको टैक्स काटना है, पूरे पोर्शन पे टैक्स नहीं काटना है। और अगर आपने नहीं काटा तो फिर डिसअलाउंस भी उतने पोर्शन का ही होगा। मिसाल के तौर पर सामने वाले को मैं 5 लाख रुपए का पेमेंट कर रहा हूं, मुझे पता है कि पूरा 5 लाख रुपए टैक्सेबल नहीं है, मुझे असेसिंग ऑफिसर के पास जाना पड़ेगा। असेसिंग ऑफिसर बोलेगा 60% टैक्सेबल, तो 5 लाख का 60% कितना होता है, 3 लाख। तो अब मुझे 3 लाख पे टीडीएस काटना है। अब अगर मैंने नहीं काटा तो मेरा डिसअलाउंस भी 3 लाख का ही होगा, 5 लाख का नहीं होगा। I hope it is clear to you. यहां पर सीबीडीटी ने इस पर्टिकुलर चीज पे एक सर्कुलर डाला है, that is in 2015। Can you see this, right?
राइट। तो ये आपका फोर्टी ए वन। अब फोर्टी ए वन ए में क्या अलग है? कुछ भी अलग नहीं है, सिर्फ फर्क दो ही है बस कि फोर्टी ए वन में आप रेजिडेंट को पेमेंट, नॉन रेजिडेंट को पेमेंट करते हो वन में, और वन ए में आप रेजिडेंट को पेमेंट करते हो। दूसरा, फोर्टी ए वन में आपका हंड्रेड परसेंट खर्चा डिसअलाउ होएगा अगर आप इस साल के एंड तक नहीं काटते हो या काटने के बाद ड्यू डेट तक नहीं भरते हो तो। यहां पर आपका हंड्रेड परसेंट नहीं, थर्टी परसेंट डिसअलाउ होगा और कुछ नहीं। अगर आप दस लाख का पेमेंट कर रहे हो, अगर आप टीडीएस नहीं काट रहे हो, नहीं भर रहे हो, तो आपका थर्टी परसेंट डिसअलाउ हो जाएगा भाई, पूरा का पूरा डिसअलाउ नहीं होने वाला है। तो देयरफॉर अगर आपने नहीं काटा तो थर्टी परसेंट, that is दस लाख का थर्टी परसेंट, तीन लाख डिसअलाउ हो जाएगा। अगले साल अगर पे किया तो तीन लाख अलाउ हो जाएगा, सिंपल एज that. Now अब दोनों सेक्शन में कॉमन प्रोविजन है जो मैंने फोर्टी वन के टाइम नहीं बोला, अब मैं बोल रहा हूं दोनों क्योंकि कॉमन है, दोनों एक ही बार बोल के खत्म करने का, ठीक है। अब अगर मैं पेयर हूं, आप पेई हो, अगर मैंने टीडीएस नहीं काटा, नहीं भरा, तो जनरली मुझे गवर्नमेंट असेसी इन डिफॉल्ट बना देती है, और असेसी इन डिफॉल्ट के बहुत ज्यादा सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस है इनकम टैक्स में। लेकिन गवर्नमेंट ने एक रिलैक्सेशन लाया जिसमें यह बोला है कि अगर पेयर ने टीडीएस नहीं काटा, नहीं भरा, ठीक है, लेकिन पेई ने, पेई ने कुछ चीजें कर लिया, जैसे पेई ने उस इनकम को इंक्लूड कर दिया, उस पर टैक्स भर दिया और उसमें आईटीआर भी भर दिया। अगर पेई ने ये तीन चीज कर लिया ना, इनकम को इंक्लूड कर दिया, टैक्स भर दिया और आईटीआर भी भर दिया, तो ये डीम किया जाएगा कि पेयर ने टीडीएस काटा और टीडीएस भरा है। ये डीम किया जाएगा, भले मैंने नहीं काटा, ये डीम किया जाएगा। और किस दिन काटा है, किस दिन भरा है, जिस दिन आपने आईटीआर भरा है ना, उसी दिन माना जाएगा कि मैंने टीडीएस काटा है, मैंने भरा है, और फिर उस केस में मेरा खर्चा क्या हो जाएगा, अलाउ हो जाएगा, मुझे डिसअलाउंस नहीं होगा। ये दोनों के लिए एप्लीकेबल है, फोर्टी ए वन के लिए भी एप्लीकेबल है, वन ए के लिए भी एप्लीकेबल है, दोनों सेक्शन में। अगर पेयर काटने को और भरने को भूल जाता है, लेकिन पेई अपनी तरफ से सारे ऑब्लिगेशन पूरे कर देता है, आईटीआर भी भर देता है, इनकम भी इंक्लूड कर देता है, टैक्स भी भर देता है, तो फिर पेयर भी बच जाएगा। उस केस में पेयर को सिर्फ एक ही, एक ही, एक ही कॉन्सिक्वेंस झेलना पड़ेगा कि उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। That is only one percent per month और पार्ट देरऑफ। एक वन परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बाकी और कुछ नहीं। डिसअलाउंस नहीं होगा, पेनाल्टी नहीं लगेगी, फिर जेल वेल जाने की जरूरत नहीं है, प्रोसिक्यूशन नहीं, कुछ नहीं होगा, वो सब कुछ कुछ नहीं होगा, रिकवरी मैकेनिज्म नहीं होगी, कुछ नहीं होगी। नहीं तो असेसी इन डिफॉल्ट के साथ गवर्नमेंट बहुत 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 डेंजरस सुलूक करती है, बहुत ज्यादा डेंजरस सुलूक, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, इसको दिमाग में रखना, इस पे क्वेश्चन बनते रहते हैं एग्जाम के अंदर। Now coming to this particular case, Palam gas service का एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जजमेंट है। इसमें दो इश्यूज को सुप्रीम कोर्ट ने एड्रेस किया है दो हज़ार सत्रह के अंदर। दो इश्यूज क्या है सुनो, ये सेक्शन, ये जो जजमेंट है ये दो सेक्शन के लिए एप्लीकेबल है, फोर्टी ए वन के लिए भी एप्लीकेबल है, फोर्टी ए वन ए के लिए भी एप्लीकेबल है, दोनों सेक्शन के लिए ये प्रोविजन एप्लीकेबल है, आप बोल सकते हो, ठीक है। मतलब रेजिडेंट वाले केस के लिए भी एप्लीकेबल है, नॉन रेजिडेंट वाले केस के लिए भी एप्लीकेबल है, दोनों केस में फिट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या बोला क्या गया सर, जरा ध्यान से सुनिएगा सभी लोग, इसमें क्या बोला गया। यहां पर ना असेसी कुछ सेक्शंस के वर्ड्स को पकड़कर गवर्नमेंट को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है। जैसे सेक्शन फोर्टी ए वन और वन ए में क्या लिखा है मालूम, if any amount is payable on which TDS is not deducted, जो अमाउंट पेएबल है उस पर टीडीएस अगर नहीं कटा है तो आप उस खर्चे को डिसअलाउ करो। पेएबल वर्ड को पकड़ के असेसी खेल रहा है।
असेसी बोल रहा है कि if any amount is payable, जिस पे टीडीएस नहीं कटा है, इसका मतलब जो अमाउंट पेड हो चुका है उस पे अगर टीडीएस नहीं कटा है तो वो डिसअलाउंस नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर साल में बारह महीने हैं, बारह महीने में से ग्यारह महीने का रेंट आपने पे कर दिया है, एक महीने का रेंट पेएबल है, तो जो एक महीने का रेंट पेएबल है ना, जिसपे उस पे अगर टीडीएस नहीं कटा ना तो वही डिसअलाउंस हो सकता है। जो ग्यारह महीने का रेंट पेड हो चुका है ना, उस पे अगर टीडीएस नहीं कटा ना तो वो डिसअलाउंस नहीं हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ऐसा सब फालतू इंटरप्रिटेशन मत करना, ठीक है, पूरा purpose of the law defeat हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला the word payable would include payable as well as paid, दोनों केस कवर हो जाएंगे यहां पर कि अगर जो पेड हो चुका है उस पर भी अगर टीडीएस नहीं काटा है तो डिसअलाउ होगा, और जो पेबल है उस पर भी अगर टीडीएस नहीं काटा है तो वो भी डिसअलाउ हो जाएगा। ये पहला इशू सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर एडजस्ट किया है, एड्रेस किया है। सेकंड इशू जो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर एड्रेस किया, गौर से सुनना सभी लोग। अब क्योंकि वर्ड पेबल है, असेसी क्या बोल रहा है कि ये कॉन्सेप्ट जो डिसअलाउंस का है वो सिर्फ मर्केंटाइल सिस्टम वालों के लिए, कैश सिस्टम वालों के लिए नहीं है, क्योंकि कैश सिस्टम वालों के लिए पेबल का कॉन्सेप्ट होता ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से बोला कि टीडीएस का मर्केंटाइल या कैश सिस्टम से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप mercantile system of accounting follow करते हो तो भी टीडीएस काटना है, नहीं काटेगा तो डिसअलाउंस होगा, और अगर कैश सिस्टम फॉलो करते हो तो भी टीडीएस काटना है, नहीं काटेगा तो डिसअलाउंस होगा। देयरफॉर ये दो इश्यू सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर एड्रेस किया है और इन दोनों इश्यूज में असेसी हार चुका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अदर डिसअलाउंसेस। अदर डिसअलाउंसेस में यहां पर कुछ छोटे डिसअलाउंस है। 48 में इनकम टैक्स डिसअलाउ, किसी भी किस्म का इनकम टैक्स सरचार्ज है सब डिसअलाउ, वेल्थ टैक्स डिसअलाउ। उसके बाद अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट अंडरटेकिंग अपने स्टेट गवर्नमेंट को एक्सक्लूसिवली कुछ रॉयल्टी देती है, फी देती है, कुछ सर्विस चार्ज देती है, सर्विस फी देती है, तो वो भी डिसअलाउ। एक्सक्लूसिवली सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट अंडरटेकिंग अपने स्टेट गवर्नमेंट को देती है तो ही disallowed है। अगर सब पे लगता है वो रॉयल्टी वॉयल्टी तो डिसअलाउ नहीं होगा। एक्सक्लूसिवली स्टेट गवर्नमेंट अपनी अंडरटेकिंग पे लगाती है और स्टेट गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग स्टेट गवर्नमेंट को देती है तो डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टी ए फाइव में क्या बोला गया है, अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के लिए नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स का कोई टैक्स भरता है तो वो टैक्स डिसअलाउ हो जाएगा एम्प्लॉयर के हाथ में। मैंने अगर अपने एम्प्लॉय के लिए कोई नॉन मॉनेटरी परक्विजिट से रेंट फ्री फर्निचर अकोमोडेशन का टैक्स भरा तो वो टैक्स मेरे हाथ में डिसअलाउ हो जाएगा। हाँ, फिर परक्विजिट एम्प्लॉय के हाथ में एग्जेम्प्ट है, सेक्शन टेन टेन डबल सी के अंदर देख सकते हो आप यहां पर। क्लियर है? I hope it is clear to all of you, ठीक है। नेक्स्ट 43B, 43B में क्या लिखा गया? Certain deductions allowed on actual payment. अब वो कौन से खर्चे जो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक्चुअल पेमेंट पे आपको मिलेंगे? सबसे पहले एनी टैक्स, ड्यूटी, सेस और फी। यहां पर कौन सा टैक्स आएगा? क्या इनकम टैक्स आएगा? बिल्कुल नहीं, वो तो वैसे ही disallowed है। यहां पर आएगा जीएसटी आ जाएगा, म्युनिसिपल टैक्स आ जाएगा, उसके बाद में अगर कस्टम ड्यूटी है तो वो आ जाएगा, कोई सेस है, कोई फी है, वो सब आ जाएगा। उसके बाद एम्प्लॉयर्स Contribution, एम्प्लॉयर्स Contribution आ जाएगा, एम्प्लॉई Contribution यहां पर नहीं आएगा, एम्प्लॉई Contribution यहां पर नहीं आएगा, ये चीज दिमाग में रखना, एम्प्लॉयर्स Contribution. उसके बाद बोनस और कमीशन अगर कुछ देते हो, इंटरेस्ट देते हो अपने पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, कोऑपरेटिव बैंक को, शेड्यूल बैंक को, लीव सैलरी देते हो एक्सेट्रा। उसके बाद अगर आप कुछ इंडियन रेलवे को कुछ पेमेंट करते हो, ये सारे खर्चे आपको मिलेंगे, डेफिनेटली मिलेंगे, लेकिन एक्चुअल पेमेंट अक्रूअल बेसिस पे नहीं। कब तक पे करना है? Due date of filing of return तक भर दोगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद भरा तो, उसके बाद भरा तो फिर इस साल खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, कितना? पूरा का पूरा खर्चा डिसअलाउ, और जब पे करोगे, जब भी एक्चुअल पेमेंट करोगे उस साल में अलाउ हो जाएगा, एज सिंपल एज that.
बेस्ट क्या होगा, आपको ड्यू डेट तक भर देना चाहिए, नहीं भरोगे तो अगले साल अलाउ होगा और क्या, ठीक है। अब सर यहां पर कुछ इश्यूज है। इशू नंबर वन, सर अगर मैं जीएसटी जो है वो इंक्लूसिव रखता हूं ऑफ सेल्स या एक्सक्लूसिव रखता हूं, उससे फर्क पड़ता है क्या सर? उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर जीएसटी आप सेल्स में इंक्लूड रखते हो तो भी आपको सेल्स टैक्स टाइम पे भरना है, अगर जीएसटी आप सेल्स से एक्सक्लूसिव रखते हो तो भी आपको जीएसटी टाइम पे भरना है। दोनों केस में फर्क नहीं पड़ता है, जीएसटी इंक्लूसिव है या एक्सक्लूसिव है। देखो कुछ लोग क्या होते हैं, पीएनएल के क्रेडिट साइड पे सेल्स के अंदर जीएसटी इंक्लूड करते हैं। अगर सेल्स के अंदर जीएसटी इंक्लूड करोगे तो डेबिट साइड पे जीएसटी लिखना पड़ेगा। से दो लाख रुपए का सेल है, बीस हजार जीएसटी है, तो दो लाख बीस हजार क्रेडिट साइड पे लिख दिया तो बीस हजार डेबिट साइड पे लिखना पड़ेगा। कुछ लोग क्या करते हैं, जीएसटी को पीएनएल के थ्रू रूट ही नहीं करते, डायरेक्टली दो लाख लिखते हैं, जीएसटी को इंक्लूड ही नहीं करते डायरेक्ट बैलेंस शीट में, तो भी आपको जीएसटी पेमेंट करना पड़ेगा, नहीं तो इनकम में ऐड हो जाएगा बीस हजार रुपए, उससे फर्क नहीं पड़ता है। सेकेंडली, अगर गवर्नमेंट को टैक्स देने के बदले मैंने गवर्नमेंट को एक बैंक गारंटी दिया कि भाई मैं पैसा दूंगा, ये गारंटी लो, तो क्या उससे मुझे डिडक्शन मिल जाएगा टैक्स का? बिल्कुल नहीं। बैंक गारंटी देना does not amount to actual payment. भाई गवर्नमेंट को सिर्फ आपने एक गारंटी दी, एक अश्योरेंस दिया कि मैं पे करूंगा, इसका मतलब ये नहीं कि आपने पे कर दिया। Actual payment means actual payment. सिर्फ बैंक गारंटी देने से गवर्नमेंट को कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, गवर्नमेंट आपको खर्चे का डिसअलाउंस कर देगी, ठीक है, जब तक आप एक्चुअल पेमेंट नहीं करोगे। सिर्फ गारंटी के बेसिस पर गवर्नमेंट अलाउ नहीं करने वाली है। नेक्स्ट नेक्स्ट सर, एम्प्लॉई का Contribution कब तक भरना है, ये मैंने आपको पहले भी एड्रेस किया है। यहां पर 43B में एम्प्लॉई Contribution नहीं कवर्ड है, यहां पर सिर्फ एम्प्लॉयर Contribution कवर्ड है। Employer contribution to recognise provident fund, pension fund, superannuation fund, gratuity fund, you can pay up to the due date of filing of return. Employer, employer sir employee का Contribution अगले महीने की 15 तारीख तक आपको भरना पड़ेगा, नहीं तो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। I hope everyone is clear. फिर यहां पर कुछ एक्सप्लेनेशन थ्री सी है, थ्री सी ए है, थ्री सी डी है एंड फोर्टी थ्री बी के नीचे ये सारे एक्सप्लेनेशन लगे हैं, जिसमें बोला गया अगर आपके बैलेंस शीट में कोई आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है और बैंक आपके इंटरेस्ट को रीस्ट्रक्चर करता है, लोन को रीस्ट्रक्चर करता है और उस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को कन्वर्ट कर देता है नए लोन में, तो उसको आप एक्चुअल पेमेंट मत समझना, उसका डिडक्शन विडक्शन आपको नहीं मिलने वाला है। Conversion of outstanding interest into new loan does not amount to actual payment. हाँ, लेकिन जब ये नया लोन बन जाएगा और आगे जाकर उस नए लोन को आप रीपे करोगे, तो जैसे जैसे रीपे करोगे आपको डिडक्शन मिल जाएगा as per the CBDT circular of 2006। 2006 में सीबीडीटी का सर्कुलर आया था जो बोलता है कि जब एक्चुअली ये नया लोन पे होना शुरू होगा उस साल से हम आपको डिडक्शन देना शुरू कर देंगे, ठीक है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, यहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है ससून केमिकल्स, जिसमें असेसी क्या कर रहा था, असेसी और एम्प्लॉय का मतलब एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में कोई डिस्प्यूट चल रहा था। तो असेसी क्या कर रहा था, जो भी बोनस एम्प्लॉय को देना है वो एक ट्रस्ट को दे रहा था, एक ट्रस्ट फॉर्म किया उसने और ट्रस्ट को बोनस दिया, क्योंकि अभी डिबेट है, डिस्प्यूट है, एग्जैक्टली कितना बोनस एम्प्लॉय को देना है वो पता नहीं है, अभी दोनों के बीच में नेगोशिएशन चल रहा है। तो टिल दैट टाइम असेसी क्या कर रहा था, सेफ्टी के लिए जो भी बोनस है एक ट्रस्ट को दे रहा था, और उसके बाद में वो डिस्प्यूट सॉल्व हो गया, तो वो बोनस ट्रस्ट से निकालकर उसने ड्यू डेट के पहले वन थर्टी नाइन वन की ड्यू डेट के पहले किसको दे दिया, एम्प्लॉय को दे दिया। तो क्या असेसी को डिडक्शन मिलना चाहिए? द आंसर इज यस, क्योंकि असेसी ने कुछ नहीं गलत नहीं किया, ड्यू डेट के पहले एम्प्लॉय को दे दिया ना बोनस, खत्म हो गई बात। आपका वही कंडीशन है कि ड्यू डेट के पहले पैसा पहुंच जाना चाहिए, ड्यू डेट के पहले अगर पैसा पहुंच गया तो फिर डायरेक्ट पहुंचा या वाया ट्रस्ट पहुंचा, उससे तुमको क्या फर्क पड़ता है, चेक कर लो बराबर यहां पर। Therefore it shall be allowed as deduction, check करो।
चलो आगे बढ़ते हैं towards the next topic and that is deemed income. अब डीम्ड इनकम इनकम टैक्स में मल्टीपल सेक्शनों में दी गई है, लेकिन आज हम लोग सिर्फ दो डीम्ड इनकम के बारे में बात करने वाले, वो है सेक्शन 41(1 एंड सेक्शन 41(4। अब 41(1 में क्या बोला गया, जरा ध्यान से सुनना, ठीक है सब लोग। 41(1 में क्या बोला है, अगर आपने कोई एक्सपेंडिचर पहले क्लेम किया है या पहले कोई लॉस क्लेम किया है, बाद में जाकर उसकी रिकवरी हो जाती है या आप अगर उसको राइट ऑफ कर दे तो वो आपकी डीम्ड इनकम बन जाएगी, ठीक है, ये पहली चीज बोली गई है। दूसरी चीज, अगर आपने कोई ट्रेडिंग लायबिलिटी बुक किया है, ट्रेडिंग लायबिलिटी मतलब से वर्किंग कैपिटल लोन एक्सेट्रा, या आप बोल सकते हो ट्रेडिंग लायबिलिटी। अगर आपने कोई बुक्स ऑफ अकाउंट में कोई ट्रेडिंग लायबिलिटी है और आगे जाकर वो ट्रेडिंग लायबिलिटी रेमिट हो जाती है, मतलब खत्म हो जाती है, या कोई सीज कर देता है, मतलब माफ कर देता है, तो आपके हाथ में वो फायदा हो गया, तो भी आपकी डीम्ड इनकम बन जाएगी सेक्शन 41(1 में। लेकिन ट्रेडिंग लायबिलिटी डीम्ड इनकम बनेगी, कैपिटल लायबिलिटी डीम्ड इनकम नहीं बनेगी। मिसाल के तौर पर अगर आपने किसी से वर्किंग कैपिटल लोन लिया है और सामने वाले ने आपका लोन रेमिट कर दिया है या सीज कर दिया है, तो आपके हाथ में 41(1 में डीम्ड इनकम। लेकिन आपने अगर किसी से फिक्स्ड असेट के लिए लोन लिया है और सामने वाले ने आपका लोन क्या किया है, वेव कर दिया है, तो वो सेक्शन 41(1 में कवर नहीं होगा। लेकिन क्या वो कहीं और कवर हो सकता है? डेफिनेटली वो सेक्शन 2 क्लॉज 24 सब क्लॉज 18 के अंदर, याद करो, इनकम के डेफिनेशन में कवर हो जाएगा कि अगर कोई वेवर आपको central government, state government, body, agency, authority देती है तो वो इनकम माना जाएगा। तो अब सुनो जरा, अगर फिक्स्ड असेट के लिए अगर आपको वेवर मिलता है तो उसमें दो, दो चीज आपको दिमाग में रखनी पड़ेगी। वो फिक्स्ड असेट का वेवर यहां तो कवर नहीं हो सकता है क्योंकि यहां पर सिर्फ remission and cessation of trading liability covered है। लेकिन अगर फिक्स्ड असेट का वेवर आपको कोई central government, state government etcetera देती है तो वो 224(18 में इनकम बन जाएगी। उसके अलावा अगर सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट को छोड़कर अगर कोई और आपको फिक्स्ड असेट का वेवर करती है तो वो इनकम टैक्स में आज की तारीख में टैक्स नहीं होगा। मिसाल के तौर पर अगर आईसीआईसीआई बैंक से आपने फिक्स्ड असेट के लिए लोन लिया और आईसीआईसीआई बैंक ने वो लोन को वेव कर दिया जो फिक्स्ड असेट का है, ट्रेडिंग नहीं है, जो कैपिटल लायबिलिटी है, तो उस पर आज की तारीख में इनकम टैक्स लॉ में टैक्स नहीं लगता है, ठीक है। सेकंड, अगर आपका बिजनेस बंद हुआ उसके बाद अगर रिकवरी हुई तो क्या तब भी टैक्स लगेगा? तो आंसर इज यस। अगर आपका बिजनेस अमालगमेट हो गया, मतलब आपने सामान बेचा था, उस, आपने सामान खरीदा था, आपने एक्सपेंडिचर क्लेम किया था, उसके बाद आपका अमालगमेशन हो गया किसी के साथ, तो क्या सामने वाली एंटिटी के हाथ में अगर वो रिकवरी होती है तो क्या उसके हाथ में भी टैक्सेबल हो जाएगा? तो आंसर इज यस, वहां पर भी टैक्सेबल हो जाएगा। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। नेक्स्ट, क्या unilateral cessation of trading liability में भी क्या आपको टैक्स लगेगा? डेफिनेटली। यूनिलैटरल सेसेशन क्या होता है? मैंने सामान खरीदा, आपने सामान बेचा, मैंने उसको राइट ऑफ कर दिया, आपने उसको राइट ऑफ नहीं किया, मतलब डेटर ने राइट ऑफ नहीं किया लेकिन क्रेडिटर ने उसको राइट ऑफ कर दिया, तो इसको बोलते हैं unilateral cessation of trading liability. क्या उस केस में भी मुझे टैक्स लगेगा? The answer is yes. Unilateral cessation of trading liability is also covered in this particular section. Then Supreme Court का एक बहुत जबरदस्त जजमेंट है, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, पॉलीफ्लेक्स इंडिया लिमिटेड, बहुत जबरदस्त जजमेंट है। इसमें क्या हुआ था, असेसी को एक्साइज वालों से नोटिस आ गई, नोटिस आ गई कि कुछ पे करना पड़ेगा आपको क्योंकि आपने एक्साइज ड्यूटी ढंग से भरानी है। तो असेसी को एक्साइज ड्यूटी भरना पड़ा, तो असेसी ने एक्साइज ड्यूटी भरा, उसका डिडक्शन क्लेम कर लिया इनकम टैक्स लॉ में, क्योंकि excise duty is allowed as deduction, ठीक है। उसके बाद असेसी ने हाई कोर्ट में अपील कर दिया। हाई कोर्ट में अपील करने के बाद क्या हुआ, असेसी केस जीत गया। असेसी केस जीत गया तो असेसी को एक्साइज ड्यूटी का रिफंड मिल गया।
तो जैसे रिफंड मिल गया गवर्नमेंट ने उस पर टैक्स मांगना शुरू कर दिया, ठीक है। असेसी क्या बोलने लगा कि मैं अभी टैक्स नहीं दूंगा क्योंकि गवर्नमेंट ने उसी पर्टिकुलर हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील कर दिया था। तो असेसी का आर्ग्यूमेंट क्या था, क्योंकि ये मुद्दा अभी हायर कोर्ट में, that is supreme court में सबजुडाइज्ड है, अभी भी चल रहा है, तो मैं तब तक टैक्स नहीं भरूंगा जब तक सुप्रीम कोर्ट ये नहीं बोलता है कि ये इस पर्टिकुलर जजमेंट का अल्टीमेट इफेक्ट क्या आने वाला है। देयरफॉर यहां पर आपको ये सब दुनियादारी करने की जरूरत नहीं है। The moment you have claimed an expenditure and later on if it is recovered, you have to pay the tax. You don't have to wait for the higher Supreme Court. Supreme Court जब बोलेगा तब देख लेंगे क्या करना है। अभी आपको हाई कोर्ट के बेसिस पर क्या रिफंड मिला है, हाँ मिला है। क्या आपने उस पर्टिकुलर खर्चे का पहले डिडक्शन क्लेम किया था, किया था, तो आपको टैक्स भरना पड़ेगा। आप आगे जाकर वो बात नहीं कर सकते हो। हाँ, इसमें भी एक, एक चीज ये है कि अगर हाई कोर्ट ने सिर्फ ऑर्डर पास किया है लेकिन अभी तक आपको रिफंड नहीं मिला है, ऑर्डर पास करना अलग होता है। हाई कोर्ट ऑर्डर पास करेगा, गवर्नमेंट को बोलेगा, गवर्नमेंट उसके कुछ महीनों बाद रिफंड देगा, तो जब तक रिफंड नहीं मिलेगा आपको टैक्स नहीं मिल, टैक्स नहीं लगेगा। जब गवर्नमेंट ऑर्डर पास करके, हाई कोर्ट ऑर्डर पास करेगा, हाई कोर्ट अपना ऑर्डर एक्साइज डिपार्टमेंट को देगा, एक्साइज डिपार्टमेंट रिफंड रिलीज करेगा, तब टैक्स लगेगा। सिर्फ ऑर्डर पास करने पे आपको टैक्स नहीं लगने वाला है। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको दिमाग में रखना चाहिए, जो मैंने यहां पर लिख के रखा हूं। Next, recovery of bad debt, section 41(1 recovery of expenditure और लॉसेस था और ट्रेडिंग लायबिलिटी। यहां पर रिकवरी ऑफ बैड डेट्स, अगर आपने बैड डेट्स का डिडक्शन क्लेम किया है सेक्शन 36 सब सेक्शन 1 क्लॉज 7, आगे जाकर उसकी रिकवरी होती है तो वो डीम्ड इनकम मानी जाएगी 41(4 में। और एक एडवांटेज यहां पर है जो पिछले सेक्शन में नहीं था, जो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर एक एडवांटेज दिया पी के कैमाल के केस में, जिसमें बोला है कि अगर अमेलगमेटिंग कंपनी ने कोई बैड डेट्स क्लेम किया है और उसके बाद अमेलगमेटेड कंपनी उसकी रिकवरी करती है ना, उस पर टैक्स नहीं लगता है, ठीक है। गवर्नमेंट ने यहां पर एक अलग सा रिलैक्सेशन दे दिया in case of amalgamation, check करो, जबकि अभी पिछले सेक्शन में इट वाज टैक्सेबल, यहां पर यहां पर it was taxable, successor recover करेगा तो टैक्सेबल था, लेकिन यहां पर नहीं है, ठीक है। इसके अलावा हमने उन्हें और प्रॉफिट और बहुत सारी डीम्ड इनकम पहले पढ़ चुके हैं, जैसे 41(2 पहले हो चुका है, जैसे 41(3 पहले हो चुका है। 41(2 क्या था, बैलेंसिंग चार्ज। 41(3 क्या था, अगर साइंटिफिक रिसर्च असेट बेचते हो विदाउट यूजिंग फॉर बिजनेस। और 41(4a क्या था, स्पेशल रिजर्व अकाउंट से 36(1)(8 में से पैसा निकालकर वापस से पीएनएल में ट्रांसफर करोगे तो डीम्ड इनकम। इसके अलावा एक और है सेक्शन 41 में डीम्ड इनकम, दैट्स इट, वो सेक्शन 41(5 आगे जाकर set off and carry forward में आएगा। तो इस तरीके से मैंने सेक्शन 41 की पूरी जबरदस्त इंटरलिंकिंग आपको यहां पर दो लाइनों में करके दिखा दी, ठीक है। अब आगे बढ़ रहा हूं मैं towards my next topic, and next topic is what, miscellaneous issues. इसमें कुछ छोटे छोटे इश्यूज है, एक एक करके हम उसको एड्रेस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले सेक्शन 14A के बारे में बात किया गया है। यहाँ पर 14A क्या बोलता है, अगर कोई खर्चा आप किसी ऐसी इनकम को कमाने के लिए करते हो जो इनकम टैक्स के अंदर सेक्शन 10 के अंदर एग्जेम्प्ट है अंडर दिस एक्ट, तो अगर खर्चा कर रहे हो for earning an exempt income under section 10, then that खर्चा विल बी disallowed. अब कितना डिसअलाउ होगा, उसके लिए गवर्नमेंट ने रूल बनाया, रूल 8D। उसमें गवर्नमेंट ने दो पॉइंट्स डाले, point number 1 plus point number 2, बीच में एंड है तो प्लस करना पड़ेगा, मतलब पॉइंट नंबर 1 और 2 दोनों मिलाकर जो भी आंसर आएगा वो आपका डिसअलाउंस होगा। पॉइंट नंबर 1 में क्या है सर, पॉइंट नंबर 1 में कि आप जो एक्चुअली जो डायरेक्ट खर्चा कर रहे हो ना एग्जेम्प्ट इनकम के लिए, से आपने कोई लोन लिया directly to earn an exempt income, तो वो खर्चा तो डायरेक्टली डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट नंबर 1 में डायरेक्ट डिसअलाउंस है। पॉइंट नंबर 2 में फिक्शनल डिसअलाउंस है। कैसे?
इसमें आपको पूरे साल में आपके पास कितने एग्जेम्प्ट इन्वेस्टमेंट्स है वो पता लगाना पड़ेगा। मतलब ऐसे इन्वेस्टमेंट्स ढूंढो जिससे आपको एग्जेम्प्ट इनकम आती है, से टैक्स फ्री इंटरेस्ट आता है, टैक्स फ्री डिविडेंड आता है, एग्जांपल ऐसे सारे इन्वेस्टमेंट्स ढूंढो। उसके बाद उसमें क्या करने का, मंथली एवरेज लेने का, first April thirty April divide by two, first में डिवाइड बाय फर्स्ट में थर्टी फर्स्ट में divide by two, first June thirty June divide by two, ऐसे मंथली एवरेज ले लो बारह महीने का। उसके बाद मंथली एवरेज आ गया, आ गया बारह महीने का डेटा आ गया, आ गया। अब सबको ऐड करो, डिवाइड बाय ट्वेल्व करो, एनुअल एवरेज आ गया। उसके बाद भी सोल्यूशन नहीं आता है, एनुअल एवरेज आने के बाद उसका वन परसेंट ले लो। अब जो आंसर आएगा वो बन जाएगा आपका पॉइंट नंबर टू, बराबर से देख लेना, ठीक है। तो पहले आपको मंथली एवरेज लेना है, फिर बारह महीने का एवरेज तो ऐड करना है, फिर डिवाइड बाय ट्वेल्व करना है तो एनुअल एवरेज आ जाएगा, फिर उसका वन परसेंट लेना है, वो आपका डिसअलाउंस हो जाएगा पॉइंट नंबर टू के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर दो इश्यूज है, पहला एक सीबीडी सर्कुलर है और एक दिल्ली हाईकोर्ट का जजमेंट है। सीबीडी सर्कुलर के बारे में पहले बात कर लेता हूं, फिर दिल्ली हाईकोर्ट के जजमेंट पे आता हूं। सर्कुलर क्या बोलता है कि अगर आपने कोई खर्चा किया जिससे इनकम, एग्जेम्प्ट इनकम आपने इस साल नहीं कमाई, खर्चा इस साल किया लेकिन एग्जेम्प्ट इनकम अगले साल में कमाओगे, तो क्या तब भी खर्चा डिसअलाउ होगा? The answer is yes. CBDT ने बोला द आंसर इज यस. अगर आपने कोई खर्चा एग्जेम्प्ट इनकम के लिए किया है, फिर वो, वो मत देखो वो एग्जेम्प्ट इनकम इस साल कमाई या अगले साल कमाने वाले हो। अगर वो खर्चा एग्जेम्प्ट इनकम के लिए है, फिर वो इनकम इस साल कमा रहे हो या अगले साल कमा रहे हो, दोनों केस में आपका खर्चा डिसअलाउ होगा। यहां पर सीबीडीटी का सर्कुलर ये बात बोलता है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आपने कोई खर्चा किया for earning an income which is not exempt under section ten but which is deductible under chapter six A, वो चैप्टर सिक्स ए में से डिडक्टेबल है, उसके लिए खर्चा कर रहे हो, तो क्या उस केस में भी आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा? नहीं डिसअलाउ होगा। Section fourteen A only applies to expenditure which is incurred to earn an income which is exempt under section ten and it is not applicable in case of those incomes which are deductible under chapter six A. Delhi high court का जजमेंट है, बराबर से देख लो, ठीक है, ये आपके स्टडी मटेरियल में कवर्ड है। नेक्स्ट फोर्टी थ्री डी, ये एक स्पेशल इनकम है, ये स्पेशल प्रोविजन है for only banking industry, scheduled bank, public financial institutions, public companies, housing companies, NBFCs, उन लोगों के लिए एक स्पेशल प्रोविजन है। क्या प्रोविजन है सर? ये लोग जो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स करते हैं ना, उसके ऊपर जो इंटरेस्ट आता है ना, वो उस पर टैक्स कब भरेंगे? बराबर से सुन लेना, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स जो करते हैं उस पर जो इंटरेस्ट आता है उसका टैक्स ये लोग कब भरेंगे? गवर्नमेंट ने बोला जब भी उनको उसका टैक्स इंटरेस्ट मिलेगा एक्चुअल में, या जब भी वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्रेडिट करेंगे पीएनएल में, विच एवर इज अर्लियर, उस समय पे टैक्स भरना है, उसके पहले उनको टैक्स भरने की जरूरत नहीं। गवर्नमेंट ने एक रिलैक्सेशन दिया है और कुछ नहीं, ठीक है। Now forty four double A, forty four double A क्या बोलता है? Maintenance of books of accounts. Now books of accounts maintain करने के लिए जहां पीजीबीपी है वहां बुक्स मेंटेन करना पड़ेगा, और जहां बुक्स मेंटेन करना पड़ेगा गवर्नमेंट को क्राइटेरिया बताना पड़ेगा कि किस किस को बुक्स मेंटेन करना मैंडेटरी है, और अगर नहीं मेंटेन किया तो आप उस पर कैसे पीनलाइज करोगे, उसको कितनी पेनाल्टी लगाओगे एक्सेट्रा, क्या कर सकते हो आप, कॉन्सिक्वेंसेस क्या झेलने पड़ सकते हो उसको। देयरफॉर फोर्टी फोर डबल ए बहुत क्लियरली बोलता है कि पहले 44 डबल ए सारे असेसीज को दो कैटेगरी में डिवाइड करता है। एक कैटेगरी बहुत छोटी है, एक कैटेगरी बहुत बड़ा समंदर है। छोटी कैटेगरी में क्या आता है? स्पेसिफाइड प्रोफेशंस। कुछ स्पेसिफाइड प्रोफेशंस के लिए पहले बात करता है और बैलेंसिंग फिगर बाकी सब लोग अलग से। तो स्पेसिफाइड प्रोफेशंस में कौन आता है? लाइक चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आते हैं, डॉक्टर्स आते हैं, लीगल प्रोफेशंस आते हैं, आईटी इंजीनियर्स आते हैं, उसके बाद इंटीरियर डेकोरेटर्स आते हैं, कंपनी सेक्रेटरीज आते हैं, फिल्म आर्टिस्ट आते हैं। ये सब लोग स्पेसिफाइड प्रोफेशंस में आ जाते हैं। इनके लिए क्या क्राइटेरिया, इनके लिए क्या क्राइटेरिया सुन लो। अगर आप एग्जिस्टिंग हो तो अगर आप एग्जिस्टिंग हो तो पिछले तीनों सालों का आपका gross receipt should be greater than one, one point five lakh rupees. पिछले तीनों सालों का, तीनों, एक भी साल का अगर ग्रॉस रिसीट डेढ़ लाख से कम हुआ तो आपको बुक्स मेंटेन करने की जरूरत नहीं है करंट ईयर में। करंट ईयर में बुक्स कब मेंटेन करूंगा? जब पिछले तीनों सालों में मेरा ग्रॉस रिसीट 1.5 लाख से ज्यादा है तो ही मेंटेन करूंगा। सिमिलरली अगर मैं स्पेसिफाइड प्रोफेशन हूं और मैं नया हूं, ये पहला साल है मेरे प्रोफेशन का, तो फिर देखो करंट ईयर में तुम्हारा gross receipt is likely to exceed 1.5 lakhs और not. If it is likely to exceed 1.5 lakhs you have to maintain books of accounts और एल्स नो। ठीक है, ये बात हो गई स्पेसिफाइड प्रोफेशन की। अब बात करते हैं अदर बिजनेस, अदर बिजनेस की। अब इनके लिए क्या है, इनमें भी गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी बनाया। स्पेसिफाइड प्रोफेशन एक छोटा सा कैटेगरी है, बट बाकी सब लोग दूसरी कैटेगरी में आ जाएंगे। तो दूसरी कैटेगरी में कौन आएगा? सारे नॉन स्पेसिफाइड प्रोफेशन और सारे बिजनेस, क्योंकि बिजनेस तो ऊपर कवर्ड ही नहीं है, ऊपर तो सिर्फ प्रोफेशन कवर्ड है। तो नीचे कौन आ जाएगा? सारे नॉन स्पेसिफाइड प्रोफेशन जो ऊपर स्पेसिफाइड नहीं है और सारे बिजनेस। अब इनमें गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी बनाए, इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए हायर लिमिट रखा है, other than individual HUF that is company firm AOB BOI के लिए लोअर लिमिट रखा है। अब उनमें कंडीशंस क्या है सुनो, उसमें भी एग्जिस्टिंग है। एग्जिस्टिंग में अभी दो कंडीशन में से कोई भी फुलफिल हो जाएगा तो ये लोग फंस जाएंगे। अगर इनके पिछले तीन में से किसी भी साल में पीजीबीपी वन लाख ट्वेंटी या टू लाख फिफ्टी क्रॉस हो जाता है तो ये लोग फंस जाएंगे। पिछले तीन में से किसी भी साल में, ऊपर ऑल था यहां पर एनी है, या अगर ये फुलफिल नहीं होता है, चलो ये तीनों साल का सबसे कम है, वन लाख ट्वेंटी से भी कम है, टू लाख फिफ्टी से भी कम है, तो एक और जगह फंस सकते हैं। अगर इनका टर्नओवर पिछले तीन साल में से किसी भी साल में अगर टेन लाख या ट्वेंटी फाइव लाख क्रॉस हो जाता है, ये फंस जाएंगे। मतलब अगर इनके लिए बहुत ही स्ट्रिक्टर लिमिट है, पिछले तीन में से किसी भी साल में अगर प्रॉफिट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड या टू लाख फिफ्टी क्रॉस होता है, फंस, फंस जाएंगे। चलो वो क्रॉस नहीं होता है, वहां बच गए, तो टर्नओवर क्राइटेरिया में भी फंस सकते हैं। दस लाख या पच्चीस लाख किसी भी साल में अगर क्रॉस हो जाता है तो फंस जाएंगे। ठीक है, उसी तरीके से अगर आप नए एसएससी हो, पहला साल है बिजनेस का या पहला साल है नॉन स्पेसिफाइड प्रोफेशन का, तो यही सारी लिमिट्स आपको क्या करना है, करंट ईयर में चेक करना है और कुछ नहीं। ठीक है, नाउ जिसके लिए बुक्स मेंटेन करना जरूरी है, अगर वो मेंटेन नहीं करेगा तो उसके साथ क्या करेगी government? Assessing officer CIT appeal पच्चीस हजार रुपए की पेनाल्टी लगा सकता है टू सेवेंटी वन ए के अंदर। ये बराबर से देख लेना, ये एमसीक्यू एमसीक्यू में आ सकता है। ठीक है, क्लियर है? आगे बढ़ता हूं मैं। टैक्स ऑडिट, टैक्स ऑडिट किसके लिए मैंडेटरी है? सबसे पहले फोर्टी फोर ए बी जो टैक्स ऑडिट का सेक्शन है, जो बोलता है अगर आप बिजनेस करते हो तो आपका टर्नओवर एक करोड़ रुपए से ज्यादा होना चाहिए ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, तो आपके लिए टैक्स ऑडिट मैंडेटरी। अब इस एक करोड़ वाले बिजनेस वालों के लिए गवर्नमेंट ने जबरदस्त रिलैक्सेशन लाया। क्या रिलैक्सेशन लाया? अगर आपका 95% रेवेन्यू, सॉरी, अगर आपका 95% रिसीट, जितना भी आपको पैसा मिलता है पूरे साल में, उसमें से 95% receipt is other than cash, And 95% payment is also other than cash. Cash में नहीं होना चाहिए, मतलब कैश में 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। 5% रिसीट का 5% कैश चलेगा, पेमेंट का 5% कैश चलेगा, उससे ज्यादा कैश नहीं चलेगा। 95% अदर देन कैश है तो आपके लिए 10 करोड़ का टैक्स ऑडिट का लिमिट है। पिछले साल 5 करोड़ था, फाइनेंस एक्ट 21 में गवर्नमेंट ने इसको 5 करोड़ को 10 करोड़ कर दिया है, तो 10 करोड़ तक आपको टैक्स ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं। कंडीशन क्या है, बहुत सिंपल है, 95% ऑनलाइन पेमेंट चाहिए, 95% ऑनलाइन रिसीट चाहिए। अगर आप कर सकते पेमेंट रिसीट भी 95% ऑनलाइन, पेमेंट भी 95% ऑनलाइन। नाउ सर 5% कैश चलेगा? चलेगा सर। सर बैरर चेक चलेगा क्या? बैरर चेक नहीं चलेगा। देखो गवर्नमेंट ने बोला है कैश में बैरर चेक भी आता है और अदर देन अकाउंट पे ही चेक भी आता है। मतलब अब कैश के गवर्नमेंट ने कैश, कैश वर्ड को डिफाइन कर दिया है। कैश में रोकड़ा तो आएगा ही, रोकड़ा नहीं चलेगा, बैरर चेक भी नहीं चलेगा, नॉर्मल क्रॉस चेक भी नहीं चलेगा, अकाउंट पे ही चेक चाहिए तो ही हम उसको मानेंगे 95% के अंदर, ना तो नहीं मानेंगे। ये चीज देखना, ये भी फाइनेंस एक्ट 21 में गवर्नमेंट ने अमेंड किया है, डिफाइन किया है, ग्रीन कलर नीचे देख सकते हो। पिछले साल गवर्नमेंट ने प्रोविजन लाया था लेकिन कैश वर्ड डिफाइन नहीं किया था। तो कैश पिछले साल क्या था, कैश मींस रोकड़ा, लेकिन इस साल कैश में कैश तो आता ही है, बैरर चेक भी कैश मानेंगे हम, उसको 95% नहीं, उसको 5% में काउंट करेंगे। और तुम्हारा जो नॉर्मल क्रॉस चेक है वो भी कैश मानेंगे, हमको अकाउंट पे ही क्रॉस चेक चाहिए, ठीक है, तो ही हम लोग उसको मानेंगे कि वैलिड चेक। तो यहां पर बिजनेस के लिए दो लिमिट है, 1 करोड़ और 10 करोड़। 10 करोड़ किसके लिए? जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं उनके लिए 10 करोड़ है, जो नॉर्मल है उनके लिए 1 करोड़ का लिमिट है। प्रोफेशन के लिए 50 लाख, 50 लाख क्रॉस होएगा तो आपको प्रोफेशन को बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो मेंटेन करना ही है और साथ में ऑडिट भी करवानी पड़ेगी, ठीक है। और अगर आप 44 एडी फॉलो करते हो, 44 एडी प्रिजम्पटिव इनकम, तब आपके लिए जो लिमिट है वो क्या है, 2 करोड़ रुपए तक। 2 करोड़, क्योंकि 44 एडी वालों के लिए 2 करोड़ तक तो 44 एडी एप्लीकेबल है, वहां पर बुक्स और ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है, तो उनके लिए टैक्स ऑडिट की लिमिट भी गवर्नमेंट ने 2 करोड़ कर दी है, ठीक है। I hope it is clear to you. Sir tax audit नहीं करवाया तो पेनल्टी कितनी लगेगी? 0.5% ऑफ टर्नओवर और 1,50,000, whichever is lower, lower दोनों में से जो भी लोअर है उतनी तो आपको पेनल्टी लग जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट सर, अगर, uh, ड्यू डेट क्या है टैक्स ऑडिट की? टैक्स ऑडिट की ड्यू डेट है 1 month prior to filing of return. जो भी आईटीआर का रिटर्न का फाइलिंग का ड्यू डेट है उसके 1 महीने पहले आपको टैक्स ऑडिट भर देना है। जैसे अगर आपका आईटीआर फाइलिंग का डेट है 31 अक्टूबर तो आपको टैक्स ऑडिट भरना पड़ेगा 30 सितंबर को। आपका आईटीआर फाइलिंग का डेट है 30 नवंबर तो आपको टैक्स ऑडिट भरना पड़ेगा कभी 31 October, 1 month prior to the due date of filing of return. I hope it is clear to you. उसके बाद आता है यहां पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट्स। इन जजमेंट्स के बारे में एक एक करके बात करता हूं मैं। यहां पर क्या लिखा गया है, expenses on issue of shares and debentures और other long term borrowing. Sir ये सब तो हमने पहले पढ़ लिया, हाँ पढ़ लिया है। अब मैक्सिमम स्टूडेंट बोलेंगे ये सब तो हमने पहले पढ़ लिया है, कहां पढ़ा है सर? सेक्शन 35 डी में पढ़ा है sir, amortisation of preliminary expense वहां पर आ जाता है ना सर, शेयर से रिलेटेड खर्चे, बोरोइंग से रिलेटेड खर्चे, डिबेंचर से रिलेटेड खर्चे, वो सब कवर्ड है ना वहां पर? हाँ कवर्ड है, मैं मानता हूं, ठीक है। बट वहां पर सब कुछ नहीं कवर्ड है। अगर आपको याद है तो 35 D is only applicable to सबसे पहले इंडियन कंपनीज, और बाकी सब लोग भी अगर रेजिडेंट हो तो ये एप्लीकेबल है, नॉन रेजिडेंट्स के लिए वो सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है, पहली चीज। दूसरा चीज, थर्टी फाइव डी अगर आप पोस्ट कमेंसमेंट में खर्चा करते हो ना तो सिर्फ दो सर्कमस्टेंस में एप्लीकेबल है, या तो बिजनेस का एक्सपांशन होना चाहिए या नया यूनिट सेटअप करोगे तो ही मिलेगा, एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए नहीं है थर्टी फाइव डी। तो अगर मैं पैसा रेस कर रहा हूं फॉर एग्जिस्टिंग बिजनेस तो क्या उसका डिडक्शन मुझे मिलेगा थर्टी फाइव डी में? नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि वहां कवर्ड ही नहीं है वो चीज, क्योंकि पोस्ट कमेंसमेंट में बहुत क्लियर बोला है, या तो एक्सपांशन होना चाहिए या तो नया यूनिट सेटअप होना चाहिए, नहीं तो डिडक्शन नहीं मिलता है। तो ऐसे खर्चे का क्या होगा जिसमें मैं एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए पैसा रेस कर रहा हूं, उसका क्या डिडक्शन मिलेगा? यहां पर देखो गवर्नमेंट के हजारों जजमेंट्स है इस पर, उसमें से ICAI ने यहां पर कुछ जजमेंट्स कवर किया है, मैंने यहां पर कुछ जजमेंट्स किया है, मैंने कुछ नौ जजमेंट्स यहां पर कवर किया है, मैंने नौ के नौ जजमेंट्स क्लास में आपके साथ क्लियर डिस्कस किए थे। मैं यहां पर भी आपके साथ नौ के नौ जजमेंट तो डिस्कस नहीं करूंगा, मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा नौ के नौ जजमेंट का क्रिस्प क्या है। अगर आप कोई पैसा रेस करते हो विथ एन इंटेंशन, अगर आप कोई पैसा रेस करते हो विथ एन इंटेंशन दैट ये पैसा यूज होगा, या आपका इंटेंशन ये है कि अगर पैसा रेस करूंगा तो ऐसा पैसा हो जो मेरे बिजनेस में परमानेंटली रहेगा, ये इंटेंशन से अगर आप कोई काम करते हो तो उसके लिए जो खर्चा करते हो, जो परमानेंट रहने वाला है उसके लिए कुछ खर्चा करते हो तो वो खर्चा कैपिटल है। बस ये सेंटेंस दिमाग में रखना। अगर कोई भी खर्चा आप कोई परमानेंट बेसिस के लिए करते हो जिससे आपको परमानेंट फायदा मिलने वाला है, तब तक फायदा मिलेगा जब तक कंपनी एग्जिस्टेंस में है। जिस दिन कंपनी बंद होगी उसी दिन फायदा बंद होने वाला है, तब तक फायदा चलता रहेगा, परपेचुअल है, तो वो खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर है, उसका इनकम टैक्स में डिडक्शन नहीं मिलेगा। मिसाल के तौर पर मैं अभी एग्जांपल्स की लड़ी लगा देता हूं। पहला, आपने एक्सपेंडिचर इनकर किया for issue of shares, disallow. क्यों सर? कैपिटल एक्सपेंडिचर है, because issue of shares, एक बार शेयर इशू हो गया वो कंपनी के अंदर परमानेंट है, capital deduction is not allowed. आपने पैसा, क्योंकि उससे परमानेंट बेनिफिट मिलने वाला है, परपेचुअल बेनिफिट, एंड्यूरिंग बेनिफिट, आपने पैसा रेस किया for increasing the authorised capital of the business. आपने जो खर्चा किया अभी for increasing the authorised capital of the business, ये परमानेंट है, एक बार ऑथराइज्ड कैपिटल बढ़ गया, बढ़ गया, खत्म हो गया, अब वो गिर नहीं सकता है। उसके बाद आप शेयर इशू करोगे, वो शेयर इशू हो जाएगा, बिजनेस में पैसा आ जाएगा, उसके बाद कभी वो पैसा कम नहीं होने वाला है, परमानेंट बेनिफिट है, खर्चा डिसअलाउ। आपने खर्चा किया for bonus issue of shares, खर्चा अलाउड। क्यों सर? बोनस इशू से बिजनेस में कोई फंड नहीं आता है, कैपिटल नहीं बढ़ता है। Bonus issue is mere reallocation of profits. आपने रिजर्व में से पैसा निकाल के कैपिटल में डाला, कोई बिजनेस में पैसा नहीं बढ़ा, कंपनी को कुछ एक्स्ट्रा फायदा नहीं हुआ उससे, तो वो खर्चा अलाउड है, क्योंकि उससे कंपनी का कैपिटल नहीं बढ़ रहा है, परमानेंट बेनिफिट नहीं मिल रहा है कंपनी को। आपने कोई खर्चा किया फॉर रेजिंग लोन्स और debentures, allowed, because loans and debentures have to be repaid some और the day, कभी ना कभी रीपे करना है आपको, वो परमानेंट नहीं हो सकता है। आपने कोई खर्चा किया क्योंकि आरबीआई ने बोला कि शेयर इशू करो, आरबीआई के बोलने पर शेयर इशू किया, अरे आरबीआई के बोलने पर शेयर इशू करो या भगवान के बोलने पर शेयर इशू करो, अगर शेयर इशू करोगे तो बिजनेस में परमानेंट कैपिटल बढ़ेगा, परमानेंट कैपिटल बढ़ेगा तो आपको जिंदगी भर का बेनिफिट मिलेगा, जिंदगी भर बेनिफिट मिलेगा तो वो खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर है।
अगर आपने कोई डिबेंचर्स इशू किया है डिस्काउंट पे, तो क्या उस डिस्काउंट का डिडक्शन मिलेगा? हाँ मिलेगा, over the life of the debenture. आपने कोई बॉन्ड्स इशू किया है प्रीमियम पे, जो रीपे करते समय प्रीमियम पे रीपे होगा, 100 रुपए का बॉन्ड 120 रुपए में रीपे करोगे तो क्या 20 रुपए का डिडक्शन मिलेगा? मिलेगा, over the life of the bond. ये सारे खर्चे इनकम टैक्स लॉ में इस पे कोई प्रोविजन नहीं है। ये सारे के सारे खर्चों के बारे में बोला गया है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलग अलग जजमेंट्स के अंदर, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, ठीक है। ये सारे नाम याद रखना जरूरी नहीं है आपके लिए, बट आपको कॉन्सेप्चुअली ये चीज दिमाग में रखनी जरूरी है, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं मैं towards presumptive income. Presumptive income क्या होता है सर? अभी फिलहाल हम लोग तीन प्रिजम्पटिव इनकम के प्रोविजन पढ़ रहे हैं, एक 44 एडी, 44 एडीए और 44 एई। बट ये धोखे में मत रहना कि इनकम टैक्स में सिर्फ ये तीन ही प्रिजम्पटिव इनकम है, और भी बहुत सारे प्रिजम्पटिव इनकम है, लाइक 44B, 44BB, 44BBB, 44BBA, 44DA, ये सारे भी प्रिजम्पटिव इनकम है जो आपके नॉन रेसिडेंट के चैप्टर में आ जाएंगे, non resident taxation international tax part के अंदर, वहां पर रिविजन में हम लोग देख लेंगे उसको, ठीक है। अब यहां पर हम लोग आज सिर्फ डोमेस्टिक चीजों पे बात कर रहे हैं जो नॉन रेसिडेंट से रिलेटेड नहीं है। सबसे पहला 44 एडी में कौन आ सकता है, ठीक है, एलिजिबल असेसी। एलिजिबल असेसी कौन है? इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, फर्म है, एलएलपी नहीं है, एलएलपी नहीं है, एलएलपी नहीं है, और सारे के सारे जो भी है वो रेजिडेंट होना चाहिए, नॉन रेसिडेंट के लिए सेक्शन नहीं है। सेकेंडली एलिजिबल बिजनेस भी होना जरूरी है। एलिजिबल बिजनेस मतलब कोई भी बिजनेस चलेगा, सिर्फ वो ट्रक वाला छोड़कर 44 ए वाला बिजनेस यहां पर नहीं कवर्ड है। अगर आप ये दो कंडीशन फुलफिल करते हो आप 44 एडी में आ सकते हो। आपका deemed income will be how much? 8% of your total turnover. Sir कुछ केसेस में 6% भी है, हाँ है। अगर आप पैसा अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे ड्राफ्ट, ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से मंगवाते हो, साथ में due date of filing of return के पहले मंगवाते हो, तो आपका टर्नओवर का 6% will be deemed income, otherwise आपका 8% will be deemed income. तो आपको टर्नओवर के दो टुकड़े करने पड़ेंगे, कितना पैसा ये चार मोड से आ गया ड्यू डेट तक, उस पर 6%, balancing figure 8%, as simple as that, ठीक है। अब आगे 44 एडी कुछ लोगों के लिए अवेलेबल नहीं है। अगर आप प्रॉफिट लिंक डिडक्शन क्लेम करते हो या चैप्टर 6 ए के अंदर या टेन डबल ए के अंदर, टेन डबल ए या चैप्टर सिक्स ए के अंदर प्रॉफिट लिंक डिडक्शन क्लेम करते हो, 44 एडी आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है, प्रॉफिट लिंक वालों के लिए नहीं है, पेमेंट लिंक वालों को मिल जाएगा, ठीक है। सेकेंडली प्रोफेशंस के लिए 44 एडी एप्लीकेबल नहीं है, commission business, agency business, brokerage business वालों के लिए 44 एडी एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि उतना उनका इतना कम मार्जिन होता ही नहीं है, 8 और 6%, उनका 50 60 70 80 90% मार्जिन होता है, तो उनको ये बेनिफिट गवर्नमेंट नहीं देना चाहती है, ठीक है। अब 44 एडी जो सेक्शन है ये सेक्शन 28 से लेकर 43 के सेक्शंस को ओवरराइड करता है। इसका मतलब अब 28 से लेकर 43 के बीच में जो भी आता है वो सब एप्लीकेबल नहीं होगा। इसका मतलब कोई भी पीजीबीपी के डिसअलाउंस एप्लीकेबल नहीं होंगे, कोई भी पीजीबीपी के डिडक्शंस भी एप्लीकेबल नहीं होंगे। आपका डीम्ड इनकम 8%, 6%, that's it. PGBP के कोई भी डिडक्शंस अवेलेबल नहीं है, पीजीबीपी के कोई भी डिसअलाउंसेस भी आप पे एप्लीकेबल नहीं होंगे। इसका मतलब क्या, क्या डेप्रिसिएशन का डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्या सैलरी का डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्या 43 बी एप्लीकेबल होगा? अगर मैंने समय पे पे नहीं किया तो नहीं मिलेगा। क्या, क्या नहीं एप्लीकेबल होगा? क्या मैं टीडीएस नहीं काटूंगा तो मेरा खर्चा डिसअलाउ होगा? नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ये सब कुछ नहीं होगा, क्योंकि 28 से 43 के बीच में कुछ नहीं होने वाला है। नाउ क्या अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन का डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि वो भी 28 से 43 के बीच में आता है, सेक्शन 32 सबसेक्शन 2 के अंदर। क्या brought forward losses, business loss है मेरा, अगर ब्रॉड फॉरवर्ड है क्या उसका डिडक्शन मिलेगा? द आंसर इज यस, क्योंकि वो 28 टू 43 में नहीं आता है, वो सेक्शन 72 में चला जाता है। क्या मुझे चैप्टर 6 का डिडक्शन मिलेगा? 80C 80D, हाँ मिल जाएगा, क्योंकि वो भी 28 टू 43 में नहीं आता है, वो चैप्टर 6 से 80C टू 80U में चला जाता है, उसका डिडक्शन भी आपको मिल जाएगा। I hope, I hope it is clear to you.
ठीक है। अब यहां पर कुछ अमेंडमेंट्स किए लास्ट तीन चार साल पहले। सबसे पहला, अगर मैं पार्टनरशिप फर्म हूं, क्या पार्टनरशिप फर्म के लिए सेक्शन अवेलेबल है? Yes. Individual HUF firm, LLP के लिए नहीं, सारे रेजिडेंट होना चाहिए। पार्टनरशिप फर्म अगर अपने पार्टनर को रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट देता है as per forty B, twelve percent, ninety percent of book profit, sixty percent book profit, तो क्या रेम्यूनरेशन का डिडक्शन मिलेगा, इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा, वो भी डिडक्शन अलाउड नहीं है, ठीक है। ये पहली चीज। दूसरी चीज, क्या ये पर्टिकुलर असेसी को एडवांस टैक्स भरना है? हाँ भरना है। कितनी बार भरना है साल में? जनरली तो चार बार भरना होता है, बट इन असेसीज के लिए रिलैक्सेशन है, सिर्फ एक ही बार भरना है, वो भी फिफ्टींथ ऑफ मार्च को, दैट्स इट. एक बार भरना है फिफ्टींथ ऑफ मार्च को। I hope it is clear to you, ठीक है। नेक्स्ट, अभी सबसे बड़ा दुख इस सेक्शन का, एक बार ये सेक्शन आपने फॉलो कर लिया, ऑप्ट कर लिया, फिर अगले पांच साल तक आप इससे बाहर नहीं जा सकते हो। अगर अगले पांच साल में से अगर आपने से दो तीन साल बाद नाटक किया कि तीसरे साल में नाटक किया, बोला नहीं मेरे को इस सेक्शन में नहीं रहना है, तो अगर आप तीसरे साल में नाटक करते हो कि भाई मुझे इस सेक्शन में नहीं रहना है, तो फिर उसके अगले पांच साल में वापस से इस सेक्शन में आपको नहीं आने देंगे, चेक करो। और फिर फिर अगले पांच साल में आपको बुक्स ऑफ अकाउंट भी मेंटेन करना पड़ेगा, ऑडिट भी करवाना पड़ेगा, मतलब पांच साल गवर्नमेंट आपको फंसाना चाहती है इस सेक्शन के अंदर, ठीक है। Now coming to the next provision, that is 44 ADA। सबसे पहले 44 ADA सिर्फ स्पेसिफाइड प्रोफेशंस के लिए, सारे प्रोफेशंस के लिए ये चीज दिमाग में रखना, सारे प्रोफेशंस के लिए नहीं है ये, ये सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफाइड प्रोफेशंस के लिए। सर वो कौन से खुशनसीब प्रोफेशन है? वो वही प्रोफेशन है जो 44 डबल ए में आपने पढ़ा था, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, legal, medical, engineering, architecture, accountancy, technical consultancy, interior decoration, any other profession notified में कौन आता है सर? फिल्म आर्टिस्ट आता है, कंपनी सेक्रेटरी आते हैं, एनी अदर नोटिफाइड प्रोफेशन में। नाउ यहां पर यह सेक्शन किसके लिए एप्लीकेबल है? सबसे पहले यहां पर एक अमेंडमेंट आया, ये सेक्शन सिर्फ इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म के लिए एप्लीकेबल है। अब तो ये सेक्शन एचयूएफ के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है, पिछले साल तक तो ये सबके लिए एप्लीकेबल था, लेकिन अभी इस साल से ये सेक्शन सिर्फ इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म के लिए एप्लीकेबल है, एचयूएफ के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है, एलएलपी के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है, कंपनी अपनी तो छोड़ ही दो, सिर्फ इंडिविजुअल और partnership firm excluding LLP. Turnover पचास लाख तक होना चाहिए, डीम्ड इनकम पचास परसेंट, दैट्स इट. बाकी सब प्रोविजन उसकी तरह ही पिछले सेक्शन की तरह ही है, ट्वेंटी एट टू फोर्टी फोर कुछ नहीं मिलेगा एक्सेट्रा, वो सब कुछ सेम है। एडवांस टैक्स साल में एक बार भरना है। प्लस यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जो अलग है कि यहाँ पे पांच साल का नाटक नहीं है कि एक बार फॉलो कर दिया तो पांच साल तक आपको ये सेक्शन फॉलो ही करना है, ऐसा कुछ भी कंडीशन यहाँ पर नहीं दिया गया, ठीक है। There is nothing to worry about. वो पांच साल का नाटक सिर्फ दो ही सेक्शन में, एक यहां पर, ठीक है, 44 एडी में, और एक आगे जाकर आएगा मैट के अंदर 115 बीबीएफ। देखो लिंकिंग देखो, Interlinking देखो क्या लेवल की चल रही है यहाँ पर, कि कहां आगे आगे दस लेक्चर बाद जो चीजें आने वाली उसको भी मैंने लिंक करके रखा हूं, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपके पास एक बर्ड्स आई व्यू होना चाहिए, एक होल व्यू होना चाहिए कि एक सेक्शन का दूसरे सेक्शन पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, उस तरीके से यहाँ पर Interlinking करके रखी गई है, ठीक है। Now coming to the next section, that is 44 AE, ये किसके लिए सर? ये ट्रक वालों के लिए, ठीक। सबसे पहले ये सेक्शन किसके लिए एप्लीकेबल है? सारे असेसीज के लिए, resident, non resident, individual, HUF firm, AOP, VR से कोई फर्क नहीं पड़ता, सबके लिए एप्लीकेबल है। दूसरी चीज, यहां पर आपके पास पूरे साल में दस से ज्यादा ट्रक नहीं होना चाहिए। अगर पूरे साल में दस से ज्यादा ट्रक एक सेकंड के लिए भी अगर हुआ ये सेक्शन से बाहर, तो पूरे साल में आपके पास दस से ज्यादा ट्रक नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब चलो मान लो पूरे साल में दस से ज्यादा ट्रक नहीं, अब डीम्ड इनकम कितनी होगी वो डिपेंड करता है आपका ट्रक का वेट कितना है, लाइट वेट मोटर व्हीकल है या हैवी वेट मोटर व्हीकल है, ठीक है। अब लाइट और हैवी का मतलब क्या होता है, हैवी मतलब जिसका 12000 किलो से ज्यादा वेट है वो हैवी, और 12000 किलो तक है तो वो लाइट वेट माना जाएगा। तो लाइट वेट का क्या डीम्ड इनकम है, बहुत स्टैंडर्ड डीम्ड इनकम है। अगर लाइट वेट है 12000 किलो तक है, 7500 पर मंथ और part of the month, part of the month के लिए भी साढ़े सात हजार है, पूरे मंथ के लिए भी साढ़े सात हजार है। एक महीने भी अगर, एक दिन भी अगर आप पूरे महीने में आप ओनर हो तो आपको साढ़े सात हजार रुपए की डीम्ड इनकम लग जाएगी per month per vehicle. 7500 multiply by number of vehicles multiply by number of months, ठीक है। ये है लाइट व्हीकल 12000 किलो तक, उससे ज्यादा है तो फिर यहां पर अभी फिक्स नहीं है, यहां पर अभी वेरिएबल है। पर टन हजार रुपए, अगर 15000 किलो है तो 15000, 25000 किलो है तो 25000, तो per month per ton 1000 rupees. अभी टन के हिसाब से मल्टीप्लाई करो, number of months number of vehicles, that's it. जो भी आंसर आएगा वो आपकी डीम्ड इनकम। अगर आपको लगता है आपकी एक्चुअल इनकम उससे भी कम है, लगता है आपको, तो आप क्या करो, आप ऑडिट करवाओ, आप बुक्स मेंटेन करो, आप लोअर प्रॉफिट डिक्लेयर करो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब यहां पर आपको एक एडिशनल एडवांटेज है जो पिछले दो सेक्शन में नहीं था। यहां पर अगर आप पार्टनरशिप फर्म हो और अगर आप पार्टनर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट देते हो तो यहां डिडक्शन गवर्नमेंट देती है, चेक करो, जो पिछले दो सेक्शन में आपको नहीं मिलता था, चेक करना। ये दिख रहा है यहां पर येलो में जो करके रखा हूं मैंने, पिछले दो सेक्शन में नहीं। प्लस यहां पर एडवांस टैक्स आपको चार बार भरना है, पिछले दोनों सेक्शन में एडवांस टैक्स आपको एक बार भरना था। तो जो डिफरेंशिएटिंग पॉइंट है वो भी मैं आपको बहुत क्लियरली बताना चाहता हूं, ठीक है। क्लियर है? हाँ, आप लोअर प्रॉफिट्स क्लेम करना चाहते हो क्लेम करो, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करो, ऑडिट करो, लोअर प्रॉफिट्स क्लेम करो, as simple as that. Now last but not least, insurance business section 44। अगर आप इंश्योरेंस बिजनेस में हो, लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस में हो या कोई और इंश्योरेंस बिजनेस में हो, तो गवर्नमेंट ने बोला आपके लिए जो कैलकुलेशन है उसके लिए हम लोग एक शेड्यूल बनाएंगे। इनकम टैक्स एक्ट के बाद 298 सेक्शंस के बाद एक शेड्यूल है, फर्स्ट शेड्यूल, वहां पर आपका कैलकुलेशन बताया जाएगा, उस हिसाब से आप अपना कंप्यूटेशन करोगे। वो शेड्यूल आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए उस पर ज्यादा बात करके मतलब नहीं है। सिर्फ इंस्टीट्यूट ने इतना रखा है कि सेक्शन 44 के हिसाब से अगर कोई इंश्योरेंस कंपनी, उसका income computation will be done as per the first schedule to the act. Check कर लो बराबर से। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपको यहां पर मिल जाएगी एक जबरदस्त इंटरलिंकिंग, जैसे कि आप यहां देख सकते हो, ठीक है। अब आपको एक एक चीज क्लस्टर क्लैरिटी हो जाएगी, ऐसी इंटरलिंकिंग आपको कहीं और नहीं मिलने वाली है। दैट इज कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने मैन्युफैक्चरिंग डाल के रखा है, कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने कंपनी के लिए सिर्फ डिडक्शन रखा है, कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने इंडियन कंपनी के लिए डिडक्शन रखा है, कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट अलग अलग अमोर्टाइजेशन देती है, कहां 1/5, कहां 1/10, कहां over the life of the licence, कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट परसेंटेज के बेसिस पर डिडक्शन देती है, कहीं 40% ऑफ पीजीबीपी, कहीं 20% ऑफ पीजीबीपी, कहीं 8.5% ऑफ जीटीआई, कहीं 10% of the aggregate rural advances, अलग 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 किस्म के जो आपको डिडक्शंस मिलते हैं। कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने लॉक इन डाल के रखा है, किधर आठ साल का लॉक इन है, किधर चार साल का लॉक इन, किधर आठ, मैक्सिमम जगहों पर आठ साल का लॉक इन है। और ऐसा कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने न्यू प्लांट एंड मशीनरी के बारे में बात किया है। तो एक जबरदस्त लेवल की इंटरलिंकिंग आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक में मिल जाएगी। After you are done with this entire PGBP, you should go through these two pages and this will give you crystal clarity. जो भी अगर एक दो परसेंट डाउट बचता है ना चैप्टर में, वो भी क्लियर हो जाएगा कि एग्जाम के दिन इस पर्टिकुलर टॉपिक को, इतने बड़े टॉपिक को हम रिवाइज कैसे करें, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं towards the next topic and that is what, that is taxation of various entities. इसमें हम लोग छोटी छोटी एंटिटीज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। जैसे पार्टनरशिप फर्म की टैक्सेबिलिटी कैसे होती है, एओपी वीओआई की टैक्सेबिलिटी कैसे होती है, कोऑपरेटिव सोसाइटी की टैक्सेबिलिटी कैसे होती है, और फिर बाद में अपना से for example political party, electoral trust etcetera, इन सब चीजों के बारे में हम लोग एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले मैं कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में बात करता हूं और कोऑपरेटिव सोसाइटी का सबसे पहले मैं आपको टैक्स रेट बता देता हूं। अगर आप एक कोऑपरेटिव सोसाइटी हो तो दस हजार रुपए तक की टोटल इनकम पे आपको कोई टैक्स नहीं लगने वाला है। दस हजार, सॉरी, दस हजार रुपए तक की टोटल इनकम पे आप पे, आप पे दस परसेंट टैक्स लगेगा। इनको कोई बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट नहीं होता है। दस हजार रुपए तक की टोटल इनकम दस परसेंट टैक्स, दस हजार से ज्यादा ट्वेंटी थाउजेंड तक ट्वेंटी परसेंट टैक्स, ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स, ठीक है। सरचार्ज लगेगा, यस। अगर इनकी टोटल इनकम वन करोड़ क्रॉस होगी तो surcharge of twelve percent and cess कितना लगेगा? सेस हमेशा एजुकेशन सेस, हेल्थ सेस, जो भी सेस है वो चार परसेंट उनको लगता रहेगा, ठीक है। सरचार्ज कंडीशनल है, सरचार्ज कब लगेगा? जब एक करोड़ इनकम क्रॉस होगी। अब इनके लिए यहाँ पर कुछ एएमटी की बातें की गई है जिसपे मैं बाद में बात करता हूं जब मैं एएमटी का डिस्कशन करूंगा। ये एक इंटरलिंकिंग है जो अभी आपको समझ में नहीं आएगी। इनको गवर्नमेंट ने कुछ जबरदस्त डिडक्शंस दिया है सेक्शन एटीपी के अंदर। ये कैसा डिडक्शन है? ये पेमेंट लिंक डिडक्शन नहीं है, ये प्रॉफिट लिंक डिडक्शन है, जिसमें आप प्रॉफिट कमाओ और डिडक्शन क्लेम करो, ठीक है ना। इनको मल्टीपल कैटेगरीज में डिडक्शन दिया है। सबसे पहले गवर्नमेंट ने यहाँ पर इनको कुछ बेसिक डिडक्शन दिया है यहाँ पर छह सात एक्टिविटी के लिए, जो यहाँ पर बोल सकते हो आप बिजनेस से रिलेटेड डिडक्शन है। ये सारे बिजनेस इनकम वाले डिडक्शन है। सबसे पहला, अगर ये अपने मेंबर्स को क्रेडिट फैसिलिटी देते, बाहर वालों को नहीं, सिर्फ मेंबर्स को, कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाते हो, अपने मेंबर्स को क्रेडिट फैसिलिटी देते हो, उससे जो पैसा कमाते हो हंड्रेड परसेंट डिडक्टेबल हो जाएगा सेक्शन एटीपी के अंदर। ये चीज याद रखना, ये डिडक्शन है, ये एग्जेम्पशन नहीं है, इसलिए आपको पहले इनकम को जीटीआई में इंक्लूड करना पड़ेगा और फिर चैप्टर सिक्स से लेस करना पड़ेगा, तभी जाकर आपको डिडक्शन मिलेगा। एग्जेम्पशन नहीं है सेक्शन टेन में, ये इनकम टैक्स के अंदर पहले इनकम इंक्लूड करो और फिर चैप्टर सिक्स से डिडक्शन ले लो। तो पहला इनके लिए क्या बेनिफिट है, अगर ये अपने मेंबर्स को क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं तो उनको यहाँ पर डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, ये डिडक्शन कोऑपरेटिव बैंक के लिए अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए अवेलेबल है। लेकिन अगर आपकी cooperative bank agriculture cooperative bank है या रूरल डेवलपमेंट वाली बैंक है तो आपको मिलेगा। जनरली ये सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी के लिए, बैंक के लिए नहीं है। लेकिन अगर आपकी एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट वाली बैंक है तो आपको मिल जाएगा। फिर ये बेन-, ये बेनिफिट कॉटेज इंडस्ट्री को भी मिल जाएगा। अगर आप एक कोऑपरेटिव सोसाइटी हो, मार्केटिंग करते हो of agriculture produce grown by members, आपके मेंबर ग्रो करते हैं, आप उसको मार्केट करते हैं, आपके मेंबर ग्रो करना चाहिए, आपके मेंबर ग्रो कर रहे हो, आप उसको मार्केट कर रहे हो, आपको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप अपने मेंबर्स के लिए कुछ परचेस कर रहे हो, सीड्स परचेस कर रहे हो, ट्रैक्टर परचेस कर रहे हो और उनको सप्लाई कर रहे हो, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा।
उसके बाद आप अपने मेंबर्स के एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट का क्या कर रहे हो, प्रोसेस कर रहे हो, that too without the aid of power, बिना बिजली के, बिना बिजली के, बिना इलेक्ट्रिसिटी के। With the aid of power करोगे तो रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, without the aid of power मतलब मैनुअल, मैनुअल प्रोसेसिंग कर रहे हो, मशीन इंटेंसिव प्रोसेसिंग नहीं कर रहे हो, क्योंकि मशीन में आपको पावर की जरूरत पड़ेगी तो आपको डिडक्शन मिलेगा। कलेक्टिव डिस्पोजल ऑफ लेबर कर रहे हो, आपने अपने जितने भी मेंबर्स हैं उनको सबको नौकरी दिलवा रहे हो, उनको कुछ ना कुछ काम दिला रहे हो, उसको बोलते हैं कलेक्टिव डिस्पोजल ऑफ लेबर। या फिशिंग या अलाइड एक्टिविटीज कर रहे हो, ये सारी एक्टिविटी अगर आप करते हो तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। यहाँ पर एटीपी के अंदर 100% प्रॉफिट्स आपके माफ हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन कैसे माफ होंगे, पहले इनकम इंक्लूड होगा पीजीबीपी में और फिर बाद में जीटीआई में से नीचे से लेस हो जाएगा, ठीक है। I hope it is clear to all of you. Second, second category यहाँ पर क्या है, अगर आप एक प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी हो जो क्या करते हो, आप सप्लाई करते हो, मिल्क सप्लाई करते हो, ऑयल सीड सप्लाई करते हो, वेजिटेबल सप्लाई करते हो, जो आपके मेंबर्स ने ग्रो किया है, खरीद के नहीं लाया है। आप सोसाइटी हो, आपके members milk, vegetables, oil seeds ये सब सप्लाई ग्रो करते हैं, आपको देते हैं, और आप जाकर किसको देते हो, दूसरी गवर्नमेंट की फेडरल कोऑपरेटिव सोसाइटी या गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी या गवर्नमेंट या स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। और ये सब लोग क्या करते हैं, ये सब लोग अल्टीमेटली पब्लिक को सप्लाई करने का काम करते हैं। गवर्नमेंट का काम क्या है, लोगों से खरीदना, फार्मर से खरीदना और किसको सप्लाई करना, पब्लिक को सप्लाई करना। देयरफॉर आप एक मीडिएटर की तरह काम कर रहे हो, आप अपने मेंबर्स से लेते हो, मतलब आप अपने फार्मर से लेते हो, आप गवर्नमेंट को देते हो, गवर्नमेंट पब्लिक को देती है। अगर ये सारी एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व हो, आपका 100% प्रॉफिट क्या हो जाएगा, माफ हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों के दोनों इनकम जो थी, पॉइंट नंबर 1 में जो 7 एक्टिविटी है और पॉइंट नंबर 2 में जो ये एक्टिविटी है, सब बोल सकते हो आप पीजीबीपी इनकम है। Now coming to IFOS income, अगर आप एक कोऑपरेटिव सोसाइटी हो और अगर आप दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट करते हो, वहां से इंटरेस्ट या डिविडेंड मिलता है, वो भी 100% एग्जेम्प्ट है। कब एग्जेम्प्ट है, अगर आप दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी में इन्वेस्ट करोगे, आप रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर्स में इन्वेस्ट करके डिविडेंड कमाओगे तो वो माफ नहीं होने वाला, ठीक है। कोऑपरेटिव सोसाइटी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी में इन्वेस्ट करता है, इंटरेस्ट डिविडेंड कमाता है, माफ हो जाएगा, ठीक है। सेकंड, ये आप बोल सकते हो ये एचपी की इनकम है। लास्ट वाला आप बोल सकते हो कौन सी, सॉरी ये कौन सी आईएफओएस की इनकम बोल सकते थे आप, पॉइंट नंबर 3, और लास्ट वाला बोल सकते हो आप हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है। जहां पर आपके पास गोडाउन है, आप गोडाउन लेट आउट कर रहे हो फॉर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के स्टोरेज के लिए, आप किसी फार्मर को लेट आउट कर रहे हो, बोल रहे हो यहाँ पर तू अनाज वनाज रख, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट रख, उससे मुझे रेंट दे, जो भी रेंट मिलेगा वो 100% माफ हो जाएगा। यहाँ पर चेक कर लो बराबर से, ठीक है। अब इसके अलावा इनको एक जनरल डिडक्शन भी दे रही है गवर्नमेंट, वो ये है कि अगर आप एक कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी है, क्वेश्चन के अंदर आपको पढ़ना पड़ेगा, अगर कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी लिखा होगा उधर, अगर कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी है ना, तो जीटीआई में से एक फ्लैट 1 लाख का डिडक्शन आप चैप्टर 6 में दे दो, फ्लैट सबको मिलेगा, हर कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी को 1 लाख का फ्लैट डिडक्शन, जैसे एटीटीटीए में मिलता है ना, 10,000 का फ्लैट डिडक्शन आपको मिलता है, वैसे यहां पर 1 लाख का फ्लैट डिडक्शन। सिमिलरली अगर आप एनी अदर सोसाइटी है, क्वेश्चन में अगर कंज्यूमर कोऑपरेटिव वर्ड नहीं है, सिर्फ नॉर्मली सोसाइटी लिखा है, तो आप फिर उसको 50,000 का डिडक्शन दे दो। I hope everyone is clear with this, is it clear? तो ये आपका प्रोविजन है ऑफ what, cooperative society. अब आते हैं हम लोग फिल्म प्रोड्यूसर। फिल्म प्रोड्यूसर और फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर के प्रोविजन एकदम सेम है, कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। एक के लिए रूल 9A बनाया गवर्नमेंट ने फिल्म प्रोड्यूसर के लिए, फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर के लिए रूल 9B बनाया, ठीक है। अब इनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, देखो प्रोड्यूसर के लिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, और डिस्ट्रीब्यूटर के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, इनका डिडक्शन इनको कैसे मिलेगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है उनकी फिल्म की रिलीज पर। अगर उनकी फिल्म फर्स्ट जैन 2022 के पहले या फर्स्ट जैन 2022 को रिलीज हुई है, मतलब अगर फिल्म अप्रैल से लेकर फर्स्ट जैन 2022 तक रिलीज हुई है तो उनको पूरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का डिडक्शन उसी साल में मिल जाएगा। लेकिन अगर फिल्म आखिरी तीन महीने में रिलीज हुई है, that is if it is release in the last three months, that is in the month of Jan, Feb और March, that is from second Jan and onwards, second Jan से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच में रिलीज हुई है, तो फिर यहां पर लफड़ा है, उसमें आपको देखना पड़ेगा। अगर उसने सारी राइट्स बेच दिया है तो फिर उस केस में भी पूरा का पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। सारी राइट्स बेच दिया है तो पूरा डिडक्शन मिलेगा, लेकिन अगर सारी राइट्स नहीं बेचा है तो उस केस में आप उसको डिडक्शन अब थोड़ा सा अलग मिलने वाला है। कैसे? जितना भी उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है कंपेयर विद कितना पैसा उसने इस साल में कमाया। से उसने मार्च में मूवी रिलीज किया, अगर सारी राइट्स बेच दिया तो मार्च में भी मूवी रिलीज किया ना तो भी पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर मार्च में मूवी रिलीज किया और सारी राइट्स नहीं बेचा है, थोड़ी राइट्स बेचा है, थोड़ी राइट रख रहा है, थोड़ी किसी और को दे रहा है, अगले साल देगा, तो उस केस में उसको कॉस्ट को कंपेयर करना पड़ेगा अपने अमाउंट रियलाइजेशन से, जितना भी उसने पैसा कमाया, and then whichever is lower will be allowed as deduction in the current year and balance will be allowed in the next year. तो इस तरीके से फिल्म प्रोड्यूसर का भी प्रोडक्शन कॉस्ट का डिडक्शन मिलेगा और फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर का भी एक्विजिशन कॉस्ट का उसको डिडक्शन। देखो रूल बहुत सिंपल है, आपको ये देखना है मूवी कभी रिलीज हुई है, पहले नौ महीने में रिलीज हुई है, पूरा डिडक्शन क्लेम करो आंख बंद करके। आखिरी तीन महीने में रिलीज हुई है, सिर्फ ये देखो क्या सारी राइट्स बिक चुकी है क्या, अगर बिक चुकी है तो क्लेम कर लो, अगर सारी राइट्स नहीं बिकी है तो और, और आखिरी तीन महीने में रिलीज हुई है तो आपको सिर्फ तब ये चेक करना है कि भाई उसमें पैसा कितना आया। पैसा अगर कॉस्ट से ज्यादा आ गया तो फिर पूरा कॉस्ट रिड्यूस कर लो, और अगर पैसा कॉस्ट से कम आया तो फिर जितना भी रियलाइजेशन हुआ है उतना आप क्या करो, डिडक्शन क्लेम कर लो। नाउ अगर इस मूवी को बनाने के लिए अगर गवर्नमेंट ने कुछ मदद की है तो वो मदद को आपको लेस करना पड़ेगा, उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। मतलब उतना अगर सपोज एक करोड़ की मूवी है, गवर्नमेंट ने बोला बीस लाख रुपए हम कंट्रीब्यूट करते हैं क्योंकि ये एक सोशल मैसेज फैला रही है समाज में, तो हम उसके लिए हम, हम आपको बीस लाख रुपए देंगे। तो गवर्नमेंट ने अगर प्रोड्यूसर को बीस लाख रुपए मदद की तो लेस कर दो, उतना डिडक्शन तुझे नहीं मिलेगा क्योंकि वो तो तूने जेब से खर्चा नहीं किया, ठीक है। नेक्स्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में दो चीजें नहीं आएगी। सबसे पहली चीज, अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अंदर दो चीजें नहीं आएगी, पहली चीज, अगर जो आप प्रिंट बनाते हो, जो आप मूवी बनाने का जो आप कॉस्ट है, कौन से, उसमें बहुत सारे कॉस्ट आते हैं, उसमें से दो कॉस्ट बाहर निकाल दो, वो दो कॉस्ट आपको डायरेक्ट डिडक्शन मिलेगा। उसके लिए सब नहीं चेक करने का, कभी रिलीज हुई कभी रिलीज, वो सब नहीं चेक करने, दो कॉस्ट डायरेक्ट डिडक्शन मिलेगा। कौन सा? पहला, जो प्रिंट बनाते हो, पॉजिटिव प्रिंट, मतलब मूवी की रील बनाने का जो कॉस्ट है ना, रील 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 बनाने का कॉस्ट यहां नहीं कवर्ड है, उसके लिए आपको डायरेक्टली ईयर ऑफ रिलीज में पूरा डिडक्शन। और मूवी के प्रमोशन का कॉस्ट, जो मूवी के प्रमोशन का कॉस्ट है, एडवर्टीजमेंट पे जो खर्चा करती है कंपनी मूवी के ऊपर, तो वो दो कॉस्ट आपको डायरेक्टली डिडक्शन मिलेगा एज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। चेक करो पूरा का पूरा, उसमें आपको वो ऊपर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में इंक्लूड नहीं करना, ठीक है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, अगर आपने मूवी बना दी, पूरी मूवी बन गई, उसके बाद मूवी सेंसर बोर्ड में जाती है और सेंसर बोर्ड ने बोला मूवी अबैंडन्ड, बैन, यह मूवी पब्लिक में दिखाने लायक नहीं है, ये फालतू मूवी है, ये दंगे भड़काएगी या गलत है इसमें कुछ, तो उस केस में क्या होगा, क्या मुझे डिडक्शन मिलेगा? The answer is yes. अगर आपकी मूवी अबेंडन हो गई है तो भी आपको डिडक्शन मिलेगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, बराबर से चेक कर लो, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part and that is taxation of mutual concern. अब म्यूचुअल कंसर्न क्या होता है? एक ऐसा पर्सन होता है जहां पर एक group of persons come together से 10 लोग साथ में आए और उन लोगों ने आपस में एक दूसरे को सर्विस देने की कोशिश की है। म्यूचुअल कंसर्न के अंदर एक चीज याद रखना, कभी भी प्रॉफिट मोटिव नहीं होता है। अगर म्यूचुअल कंसर्न में प्रॉफिट मोटिव हो गया तो फिर उस पर टैक्स लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। सर एग्जांपल देख सकते हो हमको म्यूचुअल कंसर्न का। म्यूचुअल कंसर्न का एग्जांपल ये हो सकता है कि a group of 10 people coming together say and they are forming a health club. Health club बनाया उन्होंने, सब लोग ने पैसा कंट्रीब्यूट किया और सब फायदा उठा रहे हैं, मतलब सर्विस प्रोवाइडर भी वो सब लोग हैं और सर्विस रिसीवर भी वो सब लोग हैं। अब इनकम टैक्स ने सारे म्यूचुअल कंसर्न को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, एक नॉर्मल म्यूचुअल कंसर्न और एक प्रोफेशनल एंड ट्रेड एसोसिएशन। अब जो प्रोफेशनल एंड ट्रेड एसोसिएशन है ना, उसके लिए गवर्नमेंट ने सेक्शन बनाया है, और जो अदर म्यूचुअल कंसर्न है ना, उसके लिए कोई सेक्शन नहीं है। तो सबसे पहले मैं अदर के बारे में बात करता हूं। सर नॉर्मल और ट्रेड एंड प्रोफेशनल एसोसिएशन में क्या फर्क है, मैं बताता हूं। ट्रेड एंड प्रोफेशनल एसोसिएशन है ना, किसी ऑब्जेक्टिव से बनाया, टाइम पास से नहीं बनाया। जैसे आपके बिजनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए, आपके प्रोफेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे बॉम्बे चार्टर्ड अकाउंटेंट एसोसिएशन, ये एक म्यूचुअल कंसर्न है to protect the rights of chartered accountant. जैसे lawyers association, doctors association, for that matter traders association, gold market association, ऐसे बहुत सारे एसोसिएशन हैं जो अपने बिजनेस या अपने प्रोफेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए एक एसोसिएशन बनाते हैं। अब बाकी जो नॉर्मल एसोसिएशन है वो टाइम पास वाले, हेल्थ क्लब, फिर सोसाइटी होती है बिल्डिंग के अंदर, रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, वो सब कुछ। तो सबसे पहले हम लोग टाइम पास वाले एसोसिएशंस के बारे में बात करेंगे और फिर बाद में जो इनकम टैक्स में मेंशन है that is trade and professional association, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जरा, सबसे पहले अदर्स के अंदर क्या लिखा गया है, जरा ध्यान से देखना। अदर्स के अंदर लिखा गया है कि अगर आपने मेंबर से जनरल रिसीट लेते हो, अपना मेंबर है, आप 10 लोगों का ग्रुप है, आपके मेंबर से 10 लोग, आप उनसे जनरल रिसीट लेते हो, वो एग्जेम्प्ट है। कोई स्पेसिफिक रिसीट लेते हो वो भी एग्जेम्प्ट है। कोई स्पेसिफिक काम करने के लिए स्पेसिफिक रिसीट ले रहे हो, भाई ये काम जनरल रिसीट से नहीं होगा, आपको अलग से पैसा देना पड़ेगा, उसके लिए पैसा ले रहे हो तो वो भी क्या है, एग्जेम्प्ट है। हाँ, मेंबर को जनरल, जनरल सर्विस दे रहे हो या स्पेसिफिक सर्विस दे रहे हो, दोनों एग्जेम्प्ट है। लेकिन बाहर वाले को अगर कोई भी सर्विस दे रहे हो, स्पेशली स्पेसिफिक सर्विस, और बाहर वाले को आप जनरल सर्विस दोगे भी क्यों? क्यों बाहर वाला थोड़ी हमारे क्लब का या हमारे एसोसिएशन का पार्ट है। अगर उसको कोई स्पेसिफिक सर्विस दे रहे हो तो वो टैक्सेबल है, क्योंकि वहां पर कॉन्सेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी खत्म हो जाती है। कॉन्सेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी मतलब buyer and seller same, provider and receiver same, ये कॉन्सेप्ट वहां खत्म हो जाता है। ये कॉन्सेप्ट कहां तक रहता है, जब हम 10 लोग आपस में एक दूसरे को सर्विस दे रहे हैं, मतलब पैसा भी मैं दे रहा हूं, सर्विस भी मैं ले रहा हूं, सर्विस भी मैं दे रहा हूं, तब जाकर वो म्यूचुअलिटी का कॉन्सेप्ट रहता है। तो ध्यान में रखना, नॉर्मल एसोसिएशन जो ट्रेड और प्रोफेशनल एसोसिएशन नहीं है, अगर वो अपने मेंबर से अगर जनरल रिसीट लेते हैं या स्पेसिफिक रिसीट लेते हैं, दोनों गवर्नमेंट ने माफ कर दिया। लेकिन बाहर वालों से स्पेसिफिक रिसीट लेते हैं तो वो टैक्सेबल है। Now coming to the trade and professional association, जरा ध्यान से सुनना प्लीज। यहां पर गवर्नमेंट ने क्या प्रोविजन बनाया, इसके लिए गवर्नमेंट ने, मैंने जैसे मैंने आपको बोला कि इसके लिए गवर्नमेंट ने पूरा का पूरा सेक्शन बना दिया, सेक्शन 44A। इसमें गवर्नमेंट ने सारे रिसीट्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया। अगर मेंबर से जनरल रिसीट मिलेगा तो वो अलग है, और अगर मेंबर्स या किसी भी बाहर वाले से स्पेसिफिक रिसीट मिलेगा तो वो अलग है, ठीक है। तो यहां पर जो कैटेगरी बनाया है और यहां कैटेगरी बनाया है उसमें फर्क है। लेफ्ट हैंड साइड पे तीन कैटेगरी है, राइट हैंड साइड पे दो ही कैटेगरी है। तो राइट हैंड साइड वाली कैटेगरी पे फोकस करते हैं, इसको कलर चेंज कर देते हैं। अगर मेंबर से जनरल रिसीट जो भी मिला माइनस उन पे जो भी जनरल खर्चा किया, जो भी बच जाएगा, अगर वो सरप्लस है सुनो तो वो आपका प्रॉफिट है, वो प्रॉफिट गवर्नमेंट ने माफ कर दिया, एग्जेम्प्ट, क्योंकि मेंबर से मिला है, वो म्यूचुअल कंसर्न है, वो प्रोवाइडर भी वही है, रिसीवर भी, रिसीवर भी वही है, तो गवर्नमेंट ने वो माफ कर दिया, एग्जेम्प्ट कर दिया। लेकिन अगर आपको लॉस होता है, यहां पर अगर आपको लॉस होता है तो गवर्नमेंट ने बोला हम लॉस आपको सेट ऑफ करने देंगे। देखो कितना बड़ा दिल है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट का दिल कैसे बड़ा है कि अगर प्रॉफिट हो रहा है तो माफ, और अगर लॉस हो रहा है तो गवर्नमेंट बोल रही है हम आपको कैरी फॉरवर्ड करवा देंगे, डोंट वरी, हम आपको सेट ऑफ करवा देंगे, ठीक है, डोंट वरी, कैरी फॉरवर्ड नहीं, आपको सेट ऑफ करवा देंगे। यहां पर कैरी फॉरवर्ड का कॉन्सेप्ट नहीं है, सेम ईयर में सेट ऑफ। अब कितना सेट ऑफ, आप अपनी दूसरी पीजीबीपी इनकम से और अपनी दूसरी टोटल इनकम से सेट ऑफ कर सकते हो to the extent of 50% of total income. मतलब अगर यहां पर आपका लॉस 1 लाख है, ठीक है, और अगर आपकी टोटल इनकम 1,50,000 है दूसरी वाली, तो आपको हम 1,50,000 के अगेंस्ट 1 लाख सेट ऑफ करने देंगे to the extent of 50%, मतलब ओनली 75,000 सेट ऑफ करने देंगे, क्योंकि आपकी टोटल इनकम तो 1,50,000 है, उसका 50% कितना हो जाएगा 75,000, उतना हम आपको सेट ऑफ करने देंगे, उससे ज्यादा हम आपको सेट ऑफ करने नहीं देंगे। Is it clear to everyone? Now अभी अगर मेंबर को छोड़कर, जनरल रिसीट छोड़कर अगर मेंबर से कोई स्पेसिफिक रिसीट मिलती है या बाहर वाले से कोई स्पेसिफिक रिसीट मिलती है, माइनस उस पर जो खर्चा करता हूं वो सब पीजीबीपी इनकम माना जाएगा, ठीक है। तो ये पीजीबीपी इनकम आपकी टैक्सेबल है, प्लस और अदर इनकम्स भी हो सकती है, वो भी टैक्सेबल है, सबका टोटल करो, उसका जो भी 50% आएगा वो आपको नॉक ऑफ करने मिलेगा अगेंस्ट दिस डेफिसिट। यहां पर जो भी डेफिसिट है वो आप उसके अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो to the extent of 50%। हाँ, डेफिसिट सेट ऑफ करने के पहले एक चीज और दिमाग में रखना, आपको उससे पहले अपने अगर कोई ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस या यूएडी है वो आपको पहले सेट ऑफ करना पड़ेगा। अगर वो है तो पहले वो सेट ऑफ करो, उसके बाद ये डेफिसिट सेट ऑफ होगा। सर ये डेफिसिट सेट ऑफ होने के बाद भी अगर डेफिसिट बच गया तो बहुत ज्यादा लॉस है, तो बच गया तो बच गया तो लैप्स होगा, यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड का कॉन्सेप्ट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। 44A does not speak about carry forward concept. Coming to some small case laws which are mentioned over here, एक बनिकपुर क्लब लिमिटेड का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, जिसमें क्या था, एक क्लब था, क्लब के अंदर बहुत सारे मेंबर्स थे, मेंबर्स ने क्लब को पैसा दिया, क्लब ने अपने मेंबर्स को क्या सर्विसेज दी, खाने पीने की सर्विसेज दी, तो ये आपस में म्यूचुअल कंसर्न है यार, यहाँ पर प्रॉफिट मोटिव बिल्कुल भी नहीं था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला। और क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट मोटिव क्यों कुछ भी नहीं था, यहाँ पर सिर्फ एक दूसरे को सर्विस देने के इंटेंशन से ये क्लब बनाया गया था, इसलिए यहाँ पर इस पे टैक्स नहीं लगेगा, ये म्यूचुअल कंसर्न है, इस पे टैक्स नहीं लग सकता, ठीक है। सिमिलरली एक सोसाइटी है, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, इसमें क्या हो रहा है, एक कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में जब भी आप घर खरीदोगे या घर बेचोगे ना, तो घर खरीदोगे तो आपको इनकमिंग फीस देनी पड़ती है और घर बेचोगे तो आपको आउटगोइंग फीस देनी पड़ती है। क्यों देना पड़ता है sir? That is just for the maintenance of the society. Society के मेंटेनेंस के लिए वो सबसे लेना पड़ता है। वो एक माइनर अमाउंट होता है दस पंद्रह हजार रुपए का। आप करोड़ों का घर खरीदते हो, दस पंद्रह हजार देने के टाइम पे आप सोचोगे नहीं, ठीक है। तो वो जो अमाउंट है, क्या वो भी एक कमर्शियल एंगल से लिया गया है, क्या वो प्रॉफिट कमाने के एंगल से लिया गया है? बिल्कुल नहीं, वो भी एक प्रॉफिट मोटिव के एंगल से नहीं लिया गया है, वो भी एक सर्विस मोटिव से, सिर्फ प्रॉपर्टी को मेंटेन करने के मोटिव से लिया गया है, इसलिए उस अमाउंट पे भी इनकम टैक्स लॉ इनकम टैक्स नहीं लगाता है, ठीक है। चेक कर लो आप।
अब आगे बढ़ते हैं towards the big one and that is taxation of partnership firm. सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये चीज दिमाग में रखना, इनकम टैक्स लॉ में फर्म के अंदर हमेशा एलएलपी आएगा except few sections like 44 AD के अंदर गवर्नमेंट ने बोला है firm does not include LLP, 44 ADA के अंदर भी गवर्नमेंट ने बोला है firm does not include LLP. उसके अलावा सारे सेक्शंस में जब भी फर्म वर्ड आएगा तो समझ लेना एलएलपी भी इंक्लूसिव है, ठीक है। सबसे पहले अपने को कुछ बेसिक सेक्शंस देखना पड़ेगा, सेक्शन 184 से लेकर 189 के बीच वाले। सेक्शन 184 से लेकर 189 के बीच में क्या बोला गया है कि एक पार्टनरशिप फर्म बनने के लिए आपके पास सबसे पहले एक डीड होनी चाहिए। एक डीड के साथ साथ उस डीड के अंदर सारे पार्टनर्स का शेयर लिखा होना चाहिए, उनका नाम लिखा होना चाहिए, उनकी सिग्नेचर होनी चाहिए। माइनर पार्टनर का सिग्नेचर नहीं होगा तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जब आप पहली बार रिटर्न भरोगे इनकम टैक्स का जिंदगी में, तो आपको अपने रिटर्न के साथ में पार्टनरशिप डीड भी गवर्नमेंट को भेजनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में अगर आगे जाकर अगर पार्टनरशिप डीड में कोई चेंज आता है, कोई एडमिशन होता है, कोई रिटायरमेंट होता है, कोई पार्टनर का डेथ होता है, तो आपको रिवाइज इंस्ट्रूमेंट भी भेजना पड़ेगा, ठीक है। अगर ये सारी चीजें आप नहीं करोगे, ये टेक्निकल रिक्वायरमेंट है, अगर ये सारी चीजें आप नहीं करोगे तो आपको as a partnership firm remuneration, interest, bonus, commission जो आप पार्टनर को देते हो ना, उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, ये लिखा गया है यहां पर, ठीक है। ये चीज दिमाग में रखना। उसके बाद यहां पर तीन सेक्शंस बैक टू बैक अभी आपको पढ़ना है, change in constitution 187, succession 188 and dissolution of firm in 189। इन तीनों सेक्शंस के साथ आपको एक और सेक्शन पढ़ना पड़ेगा, वो है 188 A, that is joint and several liability of the partnership firm and the partner. अब इन सब चीजों के बारे में मैं एक एक करके बात करता हूं। सबसे पहले sir, change in constitution of the firm का मतलब क्या होता है? Change in constitution of the firm का मतलब क्या होता है, सुनो जरा। Suppose there are three partners A B C, अब अगर उसमें से एक पार्टनर चला गया, सर चलो सी चला गया, तो उसके बदले डी आ गया, तो this is change in constitution. एक पार्टनर आता जाता रहता है बिजनेस के अंदर, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो एक पार्टनर गया, एक आया, दो पार्टनर गए, दो आए, सारे पार्टनर चेंज नहीं हो रहे, थोड़े बहुत पार्टनर चेंज हो रहे हैं और दूसरे उसके बदले आ रहे हैं या नहीं आ रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, पार्टनरशिप फर्म कंटिन्यू रह रही है। तो फिर पार्टनरशिप फर्म एक ही इनकम टैक्स रिटर्न भरेगी, एक ही असेसमेंट भर, एक ही असेसमेंट होगा, एक ही पैन नंबर होगा, सब कुछ एक ही होगा। यूनिटी ऑफ असेसमेंट होगा, यूनिटी ऑफ आईटीआर होगा, यूनिटी ऑफ पैन होगा, मल्टीपल असेसमेंट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन है तो। हाँ, अगर सक्सेशन है, सक्सेशन मतलब तीन पार्टनर थे ए बी सी, बदले में अभी तीनों चले गए एक साथ एक झटके में, उसके बदले आ गए डी ई एफ, तो ये सक्सेशन है। अब यहां पर दो पार्टनरशिप फर्म है, दो असेसमेंट होगा, दो आईटीआर भरा जाएगा, सब कुछ दो दो बार होने वाला है, ठीक है, क्योंकि ये दो सेपरेट एंटिटी हो चुकी है, सारे के सारे पार्टनर चेंज हो चुके हैं। थर्ड, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के अंदर क्या लिखा गया है? आ, अच्छा, उससे पहले एक और चीज, joint and several liability 188 A में क्या बोलता है कि अगर कोई भी पार्टनर पूरे साल में एक मोमेंट के लिए भी अगर पार्टनर है ना, एक मोमेंट के लिए भी, एक दिन के लिए भी अगर वो पार्टनर है ना, एक घंटे के लिए भी अगर वो पार्टनर है ना, तो वो पूरे साल की लायबिलिटी के लिए वो इक्वली रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। अगर मैं पूरे साल में सिर्फ फर्स्ट अप्रैल को पार्टनर था, सेकंड अप्रैल को मैं पार्टनर नहीं हूं, मतलब 365 दिन में से सिर्फ मैं एक ही दिन पार्टनर था, that is first April, तो भी मैं उस पूरे साल के लिए लायबल हूं as per section 188 A along with firm. Firm भी लायबल है और पार्टनर भी लायबल है, फर्म भी लायबल है, पार्टनर, सिर्फ पार्टनर नहीं लायबल है। पार्टनरशिप फर्म में पहले फर्म की लायबिलिटी होती है, उसके बाद पार्टनर की लायबिलिटी आती है, हमेशा ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। Next, pay attention please all of you. यहां पर अगर फर्म का डिसोल्यूशन होता है तो क्या होगा? डिसोल्यूशन के टाइम पर जो भी पार्टनर होंगे, जो भी पार्टनर डिसोल्यूशन के टाइम पर होंगे, से एक पार्टनर, दो पार्टनर, पांच पार्टनर, दस पार्टनर, जितने भी पार्टनर होंगे वो फर्म की जिंदगी भर की लायबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मतलब अगर मैं सपोज डिसोल्यूशन के टाइम पर ही एडमिशन हुआ मेरा, सपोज मेरा आज फर्म में एंट्री हुई, आज फर्म में एंट्री हुई, पंद्रह दिन बाद फर्म बंद हो गई, तो अगर फर्म बंद हो गई पंद्रह दिन बाद डिसोल्यूशन के टाइम पे मैं था, तो फर्म की जिंदगी भर की लायबिलिटी के लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हो जाता हूं। इतना भयंकर प्रोविजन है 189, चेक करो बराबर से, ठीक है। उसके बाद पार्टनरशिप फर्म का टैक्स रेट क्या है? 30%। सरचार्ज कब लगेगा? एक करोड़ क्रॉस होएगा तो 12% सरचार्ज है, और सेस कर कितना लगेगा? 4% सेस तो लगता रहेगा, बाकी स्पेशल रेट्स तो लगते रहेंगे, long term capital gain, short term capital gain, जैसे बाकी सबको टैक्स लगता है वैसे इनको भी लगता रहेगा, ठीक है। नाउ पार्टनरशिप फर्म को क्या रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है? मिलता है ना सेक्शन 40 बी के हिसाब से। अब दोनों में डिस्टिंक्शन देखना पड़ेगा अपने को। रेम्यूनरेशन तब अलाउड है जब फर्म अपने वर्किंग पार्टनर को रेम्यूनरेशन देगी तो ही अलाउड है, स्लीपिंग पार्टनर को रेम्यूनरेशन अलाउड नहीं है, डिसअलाउ हो जाता है। इंटरेस्ट किसी को भी दे सकते हैं। सेकंड, रेम्यूनरेशन सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल पार्टनर को दोगे तो अलाउड है, कंपनी फर्म एओपी बीओआई को रेम्यूनरेशन दोगे तो नहीं अलाउड है, बल्कि इंटरेस्ट आप किसको भी दो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये दोनों पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन है। Now point of similarity, remuneration के बारे में डीड के अंदर ऑथोराइज होना चाहिए, इंटरेस्ट के बारे में भी डीड के अंदर ऑथोराइज होना चाहिए। सर रेम्यूनरेशन के बारे में डीड में क्या ऑथोराइज होना चाहिए? कम से कम अमाउंट ऑफ रेम्यूनरेशन कितना है पर मंथ वो ऑथोराइज होना चाहिए, या तो मैनर ऑथोराइज होना चाहिए कि रेम्यूनरेशन कैसे निकाला जाएगा। दोनों में से एक चीज उसमें ऑथोराइज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सर इंटरेस्ट के लिए क्या ऑथोराइज होना जरूरी है? इंटरेस्ट के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ऑथोराइज हो जाएगा तो चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोनों के दोनों रेट्रोस्पेक्टिव नहीं होने चाहिए, प्रोस्पेक्टिव होने चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आपने आज डीड बनाया और आज डीड के अंदर लिखते हो कि दिस रेम्यूनरेशन और interest is, is, is available from से 1/4/2021, तो 1/4/2021 तो पीछे चला गया काफी, आप पीछे से रेम्यूनरेशन का इफेक्ट नहीं दे सकते हो, आप आगे से दो। आप प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दोगे तो डिडक्शन मिलेगा, आप रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दोगे तो पीछे के सालों का या पीछे के महीनों का आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है CA Final Direct Tax के अंदर, इस पे पीजीबीपी के क्वेश्चंस के अंदर एडजस्टमेंट्स आते रहते हैं, ये चीज दिमाग में रखना। उसके बाद यहाँ पर सीबीडीटी का सर्कुलर है जिसमें यही बोला गया है, यहाँ पर हाई कोर्ट का जजमेंट है इसमें यही बोला गया है कि रेम्यूनरेशन के लिए कम से कम रेम्यूनरेशन का अमाउंट लिखा होना चाहिए, या अमाउंट नहीं लिख सकते हो तो कम से कम मैनर तो लिख दो रेम्यूनरेशन कैसे निकाला जाएगा। ये दोनों में से कम से कम एक चीज आपको दिखा होना चाहिए, तभी जाकर आपको डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। आप सिर्फ इतना लिख दोगे that partners are eligible for remuneration, amount भी नहीं लिखा है, मैनर भी नहीं लिखा है, तो मेहरबानी करना और डिडक्शन मत मांगना भाई, पहले बोल रहा हूं, ठीक है, आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला। अब यहां पर कुछ और इंपॉर्टेंट इश्यूज है, सीबीडीटी का सर्कुलर है, कुछ बहुत ज्यादा खास यहां पर नहीं दिया गया है।
जैसे इसमें सबसे पहले वही बोला गया है कि remuneration will be restricted to the amount of mention in the deed. Deed में जो मेंशन है उससे ज्यादा डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। प्लस यहाँ पर असेसिंग ऑफिसर के पास पावर है, अगर आप अननेसेसरी प्रॉफिट को इन्फ्लेट इन्फ्लेट करते हो तो असेसिंग ऑफिसर आके आपको रोक सकता है, ठीक है। चलो कोई बहुत बड़ी बात नहीं। नाउ क्या डीड में लिखा होना चाहिए? यस, लिखा होना चाहिए, रेम्यूनरेशन के बारे में भी, इंटरेस्ट के बारे में भी। अब सपोज एक पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, उसने क्या किया, उसने डीड में लिखा that partners are eligible for interest on capital account, ऐसा लिखा, बट उसने ये नहीं लिखा, इसने ये नहीं लिखा that partners are eligible for interest on current account. Capital account के बारे में मेंशन है, करंट अकाउंट के इंटरेस्ट के बारे में मेंशन नहीं है। अब उसने दोनों को इंटरेस्ट दे दिया, पार्टनर भी गधे निकले, दोनों के दोनों इंटरेस्ट, कैपिटल अकाउंट का इंटरेस्ट भी, करंट अकाउंट का इंटरेस्ट भी, दोनों के दोनों उन्होंने अपनी इनकम में इंक्लूड कर दिया। तो क्या फर्म को डिडक्शन दोनों पे मिल जाएगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि फर्म ने कैपिटल अकाउंट के बारे में लिखा है, करंट अकाउंट के बारे में नहीं लिखा है। पार्टनर ने इंक्लूड कर दिया, वो उनकी गलती है, ठीक है, उनको बोलो गलती सुधार लेना, बाद में जिंदगी में मौका मिले तो, आगे नहीं करना ऐसी गलती। लेकिन आपको डीड के अंदर दोनों के बारे में मेंशन करना पड़ेगा, that is you are eligible for what, interest on capital account as well as current account. अगर करंट अकाउंट के बारे में नहीं लिखा है तो आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, एग्जाम में आता रहता है, चीज दिमाग में रखना, ठीक है। नाउ इंटरेस्ट का डिडक्शन मैक्सिमम कितना मिलेगा? 12% per annum simple interest maximum है। अगर उससे ज्यादा देते हो तो 12% 12% मिलेगा, 12% से कम देते हो तो कम मिलेगा। अगर आप 10% देते हो तो 10% डिडक्शन मिलेगा, और अगर 15% देते हो तो 12% पे आपका इंटरेस्ट रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। नाउ रेम्यूनरेशन कितना मिलेगा? Remuneration is dependent on the book profit. तो कितना रेम्यूनरेशन? अगर बुक प्रॉफिट नेगेटिव है तो 1,50,000 रुपीज फ्लैट, अगर बुक प्रॉफिट पॉजिटिव है और 3 लाख रुपए तक है तो 90% ऑफ बुक प्रॉफिट और 1,50,000 which ever is higher. और अगर बुक प्रॉफिट 3 लाख से भी ज्यादा चला जाता है तो एक्स्ट्रा अमाउंट पे आपको 60% ऑफ बुक प्रॉफिट, 3 लाख तक तो आपको 90% और 1,50,000 मिलेगा ही, प्लस एक्स्ट्रा अमाउंट से 5 लाख है तो एक्स्ट्रा 2 लाख पे 60% ऑफ द बुक प्रॉफिट। जो भी अमाउंट आएगा वो आपका मैक्सिमम रेम्यूनरेशन होगा, वो एक्चुअल रेम्यूनरेशन नहीं है, उसको आपको एक्चुअल से कंपेयर करना है। एक्चुअल से कैसे कंपेयर करोगे? वो एग्जाम में डेटा देंगे कि वर्किंग पार्टनर को इतना रेम्यूनरेशन दिया, स्लीपिंग को इतना दिया, स्लीपिंग वाला काउंट नहीं करना, सिर्फ वर्किंग वाला, क्योंकि वर्किंग पार्टनर को रेम्यूनरेशन काउंट किया जाता है, स्लीपिंग पार्टनर को अलाउड ही नहीं है। तो वर्किंग पार्टनर को जितना भी एक्चुअल रेम्यूनरेशन दिया उसको कंपेयर करो मैक्सिमम रेम्यूनरेशन से, whichever is lower will be allowed as deduction, ठीक है। Now what is book profit? Book profit क्या होता है? बुक प्रॉफिट कुछ नहीं है, पीजीबीपी है और कुछ नहीं, उसके बारे में दिया गया इनकम टैक्स लॉ के अंदर। तो बुक प्रॉफिट का डेफिनेशन कुछ नहीं, नेट प्रॉफिट उठा लो पीएनएल से, उठा लिया, उसके बाद सारे पीएनएल के बाद पीजीबीपी के सारे एडजस्टमेंट कर दो, सेक्शन 28 से लेकर 44 तक जो भी पीजीबीपी में करते हो वो सब करो। और उसके बाद तीसरा स्टेप, अगर कुछ पीएनएल में रेम्यूनरेशन ऑलरेडी डेबिटेड है तो उसको एड बैक कर दो, क्योंकि वही तो ढूँढने जा रहे हो आप, वही तो ढूंढ रहे हो ना, वो तो एक्चुअल रेम्यूनरेशन, अपने को मैक्सिमम रेम्यूनरेशन ढूंढना है एज पर दिस सेक्शन, तो एड बैक कर दो, एड बैक कर दिया, ठीक है। अब सर पीजीबीपी में क्या क्या एड बैक होगा? जो भी पीजीबीपी में एड बैक होता है वो सारे डिसअलाउंसेस करो, सारे डिडक्शंस लो। सर अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन का डिडक्शन लो, लो ना, 28 टू 44 में जो भी आता है लो, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन आता है ना 28 टू 44 में, लेस कीजिए।
Sir brought forward losses less करो सेक्शन 72 का, वो मत लेस करो क्योंकि क्या वो 28 टू 44 में आता है, वो नहीं आता, वो मत करो लेस। क्या चैप्टर 6 का डिडक्शन लेस करो, वो मत करो, वो नहीं आता है 28 टू 44 में, मेहरबानी करके उसको टच मत करो। वही काम करो जो 28 टू 44 में आता है, दैट्स इट। आपको बुक प्रॉफिट आ जाएगा, उसके बाद 90% 60% जो भी करना है करते रहो, आप अमाउंट निकाल लो अपना बुक प्रॉफिट का, ठीक है। Next explanation 1 and explanation 2 to section 40B, एक क्लैरिफिकेटरी एक्सप्लेनेशन है, कुछ बहुत खास नहीं है, और ये दोनों के दोनों एक्सप्लेनेशन इंटरेस्ट के लिए, रेम्यूनरेशन के लिए नहीं है, ठीक है। अब मान लो कि मैं पार्टनरशिप फर्म हूं, आप पार्टनर हो, आप कौन हो? पार्टनर। आप कौन हो? एक एचयूएफ हो, आप एचयूएफ हो, आप एचयूएफ पार्टनर है, इंसान पार्टनर नहीं है, HUF Hindu undivided family partner है, मैं फर्म हूं। अब आपने अगर मुझे लोन दिया या आपने मेरे फर्म में कैपिटल डाला, मैंने आपको इंटरेस्ट दिया, वो तो 40B में आई गई, ठीक है। लेकिन अगर आपका कोई घर का मेंबर है, वो मुझे लोन देता है और मैं उसको इंटरेस्ट देता हूं, तो वो तो नहीं आ सकता है ना, क्यों? वो थोड़ी पार्टनर है, पार्टनर तो आप हो, पार्टनर एचयूएफ है ना, पार्टनर एचयूएफ का करता थोड़ी है। करता अगर अपनी पर्सनल कैपेसिटी में मुझे कुछ लोन देता है और मैं उसको कुछ इंटरेस्ट देता हूं, वो 40B में नहीं आ सकता है। हाँ, करता अगर आपके आपको रिप्रेजेंट कर रहा है, एचयूएफ को रिप्रेजेंट करके मुझे लोन देता है, मैं उसको इंटरेस्ट देता हूं, तो वो कवर हो जाएगा। फिर भले मैं एचयूएफ को नहीं दे रहा हूं, मैं कर्ता को दे रहा हूं, क्योंकि वो आपको रिप्रेजेंट कर रहा है, उसके मैं आपके बिहाफ पे उसको दे रहा हूं, तो वो कवर हो जाएगा। ये कुछ क्लैरिफिकेटरी एक्सप्लेनेशन गवर्नमेंट ने एक्सप्लेनेशन सेक्शन 40B में डाल के रखा है, ठीक है, कोई बहुत महान एक्सप्लेनेशन नहीं है यहाँ पर। Next, great city manufacturing company Allahabad high court का जजमेंट क्या बोलता है कि अगर एक पार्टनरशिप फर्म और एक पार्टनर क्या होते हैं, रिलेटिव होते हैं एक्चुअली में, सेक्शन 40A सबसेक्शन 2 के हिसाब से ये दोनों रिलेटिव है। तो अगर एक पार्टनरशिप फर्म और एक पार्टनर रिलेटिव है, तो क्या पार्टनरशिप फर्म अपने पार्टनर को अगर रेम्यूनरेशन देगा तो क्या वो चेक करेगा क्या ये फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा है, क्या ये अनरीजनेबल तो नहीं है, क्या ये लेजिटिमेट नीड से ज्यादा है कि नहीं ज्यादा है, क्या ये सब चीज चेक करनी पड़ेगी उसको? मतलब अगर एक पार्टनरशिप फर्म ने अपने पार्टनर को रेम्यूनरेशन दिया तो क्या वो 40B चेक करेगा या एफएमवी चेक करते बैठेगा? 40B का 90% ऑफ बुक प्रॉफिट, 60% ऑफ बुक प्रॉफिट, ये सब चेक करते बैठे या एफएमवी चेक करते बैठे? मिसाल के तौर पर मैंने 40B के हिसाब से 40, 40B के हिसाब से 40 लाख रुपए का रेम्यूनरेशन अपने पार्टनर को दिया। अब बीच में 48 टू आता है, बोलता 40 लाख बहुत ज्यादा है, एफएमवी तो 30 लाख है, 10 लाख है, 5 लाख है, आपको एक्सेस डिसअलाउ होगा। तो क्या एक्सेस डिसअलाउ होगा 48 टू में? द आंसर इज नो। यहां पर हाईकोर्ट ने बोल दिया, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, the moment the assessee fulfils the conditions of 40B, section 48 2 cannot be attracted. What are the conditions of 40B? Partner has to be working partner. Remuneration has to be within the limits and remuneration has to be authorized by the deed. That's it. खत्म हो गई बात, डिडक्शन मिल जाएगा। And the remuneration has to be prospective and not retrospective. Retrospective होगा तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद वो फेयर मार्केट वैल्यू के अंदर आता है या ज्यादा आता है, वो सब चेक करते नहीं बैठने का ये सब चीज के लिए, ठीक है, केयरफुल रहना। नेक्स्ट, पार्टनरशिप फर्म से पार्टनर को जो मिलता है, क्या मिलता है? रेम्यूनरेशन, इंटरेस्ट और शेयर ऑफ प्रॉफिट। तो रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट के हाथ में, पार्टनर के हाथ में क्या होगा? तीन चीज मिलती है ना, एक रेम्यूनरेशन मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, शेयर ऑफ प्रॉफिट मिलता है। रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का पार्टनर के हाथ में क्या होगा? रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट पार्टनर के हाथ में taxable under PGBP under section 28, अगर फर्म को डिडक्शन मिला है तो।
अगर फर्म को डिडक्शन मिला है तो पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल, फर्म को डिडक्शन मिला है तो पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल, फर्म के हाथ में डिसअलाउ हो गया तो पार्टनर के हाथ में exempt. It is as simple as that. दोनों में से एक जगह टैक्स होगा, यहां डिसअलाउ हो गया तो वहां एग्जेम्प्ट हो जाएगा, यहां पर अलाउ हो गया तो वहां टैक्सेबल हो जाएगा। ये रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट की बात कर रहा हूं। सेक्शन 28 में पीजीबीपी इनकम मानी जाती है। Now what about share of profit? Share of profit हमेशा एग्जेम्प्ट, हमेशा सेक्शन 10 2A के अंदर किसके हाथ में? पार्टनर के हाथ में, हमेशा एग्जेम्प्ट। अच्छा, अगर पार्टनरशिप फर्म ने उस प्रॉफिट पे टैक्स नहीं भरा है तो भी एग्जेम्प्ट, तो भी एग्जेम्प्ट। मिसाल के तौर पर अगर पार्टनरशिप फर्म ने 100 लाख रुपीस कमाया और वो 100 लाख रुपीस पार्टनरशिप फर्म के हाथ में सेक्शन 10 में एग्जेम्प्ट है और वो पार्टनरशिप फर्म अपने पार्टनर को दे रहा है 50-50, तब क्या वो भी पार्टनर के हाथ में एग्जेम्प्ट है? हमेशा एग्जेम्प्ट, सीबीडीटी का सर्कुलर, फर्क नहीं पड़ता है पार्टनरशिप फर्म ने उस पर टैक्स भरा है कि नहीं भरा है। पार्टनरशिप फर्म का जो भी प्रॉफिट है वो पार्टनर के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट रहेगा, दिमाग में रख लो। फिर पार्टनरशिप फर्म ने उस पर टैक्स भरा है तो भी एग्जेम्प्ट है, नहीं भरा तो भी एग्जेम्प्ट है, ठीक है, ये चीज दिमाग में रखना। नाउ क्या ये असेसी को, दैट इज पार्टनरशिप फर्म को, अगर वो 44 एडी या एडीए या एई फॉलो करेगा तो क्या रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा? इस पे मैंने आपको पहले ही बोल दिया है, लेकिन आज मैं वापस से उसको मास्टर लिंक कर ले रहा हूं, इंटरलिंकिंग कर ले रहा हूं। दैट इज 44 एडी और एडीए में आपको रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलता है, लेकिन वो ट्रक वाले सेक्शन में आपको रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है। यहां पर मैंने उसको लिंक करके खत्म कर दिया हूं, ठीक है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, यहां पर जो लास्ट आखिरी सेक्शन है दैट इज सेक्शन 78(1। अगर कोई पार्टनरशिप फर्म ने लॉस किया है, ठीक है, से चार पार्टनर है, चारों ने मिलकर लॉस किया, अब उसमें से एक पार्टनर क्या कर रहा है, रिटायर हो रहा है या मर जा रहा है, तो अब क्या होगा सर? तो क्या उसका प्रोपोर्शनेट लॉस गवर्नमेंट मना कर देगी? यस, गवर्नमेंट ने बोला है इतना लॉस हम आपको कैरी फॉरवर्ड करने नहीं देंगे। कितना? जितना भी देखो डिसीज्ड पार्टनर का शेयर है ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस में से 10 लाख का लॉस है, उसमें से डिसीज्ड पार्टनर का कितना लॉस है, से 1/4, तो 2,50,000 उसका लॉस है, वो लिख दो। उसके बाद उसका करंट ईयर का कितना प्रॉफिट है, जिस साल में वो रिटायर हुआ या मर गया, तो उसका करंट ईयर का प्रॉफिट है उतना लेस कर दो, जो बैलेंस बच जाएगा वो आपको कैरी फॉरवर्ड सेट ऑफ करने नहीं देंगे, ठीक है। तो 10 लाख का अगर लॉस है टोटल, उसमें से जो मर गया उसका 2,50,000 है, उसका करंट ईयर का प्रॉफिट से 50,000 है, तो उतना सेट ऑफ कर लो। जो बच गया 2 लाख वो वो सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड करने नहीं देंगे, चेक कर लो, ठीक है। और ये प्रोविजन कब एप्लीकेबल है? जब पार्टनर मरेगा या पार्टनर रिटायर होगा तो, ठीक है। और ये प्रोविजन सिर्फ लॉसेस के लिए एप्लीकेबल है, यूएडी के लिए एप्लीकेबल नहीं है। यूएडी आप बिंदास कैरी फॉरवर्ड करो पूरा का पूरा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है। प्लस ये प्रोविजन कब एप्लीकेबल है? जब पार्टनर मरेगा या पार्टनर रिटायर होगा तो। अगर पार्टनरशिप फर्म के अंदर सारे पार्टनर्स है और उन्होंने आपस में अपना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज किया तो ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है, आपको पूरा का पूरा लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिल जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सिर्फ पीएसआर चेंज करने पे कुछ नहीं होगा, मरना जरूरी है या तो रिटायर होना जरूरी है, दोनों में से एक चीज जरूरी है, ठीक है। One last thing over here, partnership firm की बहुत बात हो गई, अब एचयूएफ की बात करते हैं। क्या एचयूएफ अपने मेंबर को, अपने कर्ता को सैलरी वैलरी देगा, रेम्यूनरेशन देगा, तो क्या उसका डिडक्शन मिलेगा? देखो उस पर कोई ऑफिशियल सेक्शन तो नहीं है इनकम टैक्स लॉ के अंदर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ने बोला है in the case of Jugal Kishore Baldev Sahai versus commissioner of income tax. That is कि अगर दोनों के बीच में एचयूएफ और पार्टनर के बीच में अगर एक बोनाफाइड अग्रीमेंट है और वो अग्रीमेंट जो भी है, वो जो भी खर्चा कर रहा है, वो जो भी रेम्यूनरेशन दे रहा है, it is in the interest of the business of the family and it is reasonable and not excessive. Reasonable होना चाहिए, एक्सेसिव नहीं होना चाहिए, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। एक बार देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और चलिए आगे बढ़ते हैं towards next small topic, that is taxation of political party. Political party के ऊपर इनकम टैक्स में क्या प्रोविजन है? सेक्शन 13 ए बोलता है कि पॉलिटिकल पार्टी जो भी इनकम कमाएगी, एग्जांपल कौन कौन सी इनकम सुन लो, ये सारी इनकम पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में एग्जेम्प्ट है, इस पे टैक्स नहीं लगता है। सबसे पहले house property income exempt, capital gains income exempt, income from other source exempt, सिर्फ बिजनेस एंड प्रोफेशन पे टैक्स लगेगा और किसी पे टैक्स नहीं लगता है, ठीक है। हाउस प्रॉपर्टी माफ, सीजी माफ, आईएफओएस माफ, सैलरी तो कमाएगी नहीं पॉलिटिकल पार्टी, सैलरी इंसान कमाता है, पॉलिटिकल पार्टी थोड़ी नौकरी पे जाने वाली है, सिर्फ बिजनेस एंड प्रोफेशन पे टैक्स लगेगा। सेकेंडली, अगर उनको कोई वॉलंटरी डोनेशन मिलता है तो वो भी एग्जेम्प्ट है, अगर वो बीस हजार रुपए तक है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, और अगर बीस हजार रुपए के ऊपर है तो वो भी एग्जेम्प्ट है, लेकिन बीस हजार के ऊपर का अगर उनको डोनेशन मिलता है तो फिर उनको रिकॉर्ड्स रखना पड़ेगा डोनेशन का, दैट इज किसने डोनेशन दिया, क्या नाम था, क्या एड्रेस था, क्या उसका पैन नंबर था, एक्सेट्रा, ये सारा डिटेल्स उनके पास होना चाहिए तो ये एग्जेम्प्ट होगा। तो वॉलंटरी डोनेशन की पॉइंट बराबर से सुन लो कि बीस हजार तक तो वॉलंटरी डोनेशन अगर किसी से मिलता है, वॉलंटरी डोनेशन अगर कोई बीस हजार तक देता है तो उसका रिकॉर्ड नहीं भी रहेगा तो भी एग्जेम्प्ट है, बीस हजार के ऊपर रहेगा तो सारा रिकॉर्ड रखना आपको जरूरी है, ठीक है। नाउ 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 क्या पॉलिटिकल पार्टी को एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए आईटीआर भरना जरूरी है? एब्सोल्युटली नेसेसरी, वो भी समय पे भरना जरूरी है। अगर लेट आईटीआर भी भरा ना उन्हें तो लेट आईटीआर भरोगे तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, समय पे आईटीआर भरना जरूरी है तो ही डिडक्शन में तो ये सारे एग्जेम्पशन मिलेंगे, नहीं तो एग्जेम्पशन आपको नहीं मिलने वाले, ये चीज दिमाग में रखना, ये एक अच्छा पॉइंट है। सेकंड, दो हजार रुपए या उससे ज्यादा का अगर पॉलिटिकल पार्टी किसी से डोनेशन लेती है तो सुन लो, या तो अकाउंट पे ही चेक से लो, या तो अकाउंट पे ही ड्राफ्ट से लो, या तो ईसीएस से लो, या तो सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से लो, या तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स करके एक कॉन्सेप्ट है उसके थ्रू लो, गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं उसके थ्रू लो, ठीक है। इन पांच मोड को छोड़कर अगर किसी और मोड से लिया, यहां पर एक एक्स्ट्रा मोड डाल दिया गवर्नमेंट ने, वो इलेक्टोरल बॉन्ड। इन पांच मोड को छोड़कर अगर किसी और मोड से पैसा लिया तो आपके हाथ में वॉलेंट्री डोनेशन टैक्सेबल नहीं होगा। हाँ, दो हजार के अंदर वाला अमाउंट है तो आप कैश में लो, कोई दिक्कत नहीं। दो हजार या उससे ज्यादा का अमाउंट मैंने जो बोला सिर्फ उन्हीं मोड से लेना है, उनको छोड़कर किसी और मोड से लिया तो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है, हाँ सर डोनर को डिडक्शन मिलेगा? यस, डोनर अगर पॉलिटिकल पार्टी को पेमेंट करता है तो उसको एटीजीजीबी और एटीजीजीसी के अंदर डिडक्शन मिलेगा। एटीजीजीबी कंपनीज के लिए और एटीजीजीसी अदर देन कंपनीज के लिए, ठीक है। अगर कंपनी डोनेशन देती है तो एटीजीजीबी में डिडक्शन क्लेम करेगी, अदर देन कंपनी डोनेशन देती है तो एटीजीजीसी में क्लेम करेगी, ठीक है, वो आप क्लेम कर सकते हो। Next section thirteen B, section thirteen B क्या बोलता है सर? इलेक्टोरल ट्रस्ट के बारे में बात करता है। इलेक्टोरल ट्रस्ट क्या होता है सुनो जरा, यहां पर एक पॉलिटिकल पार्टी है, सॉरी यहां पर एक डोनर है, डोनर सॉरी सॉरी यहां पर एक डोनर है, यहां पर एक पॉलिटिकल पार्टी है। अब डोनर अगर डायरेक्टली पॉलिटिकल पार्टी को देगा तो अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, बीच में एक ट्रस्ट को खड़ा किया, उसका नाम है इलेक्टोरल ट्रस्ट। तो अब डोनर इलेक्टोरल ट्रस्ट को डोनेशन देगा, इलेक्टोरल ट्रस्ट पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देगी। तो अब ये इलेक्टोरल ट्रस्ट को जो भी डोनेशन मिलता है वो उसके हाथ में इनकम है, इनकम है। से उसको अगर सौ करोड़ रुपए डोनेशन मिला, उसके हाथ में सौ करोड़ इनकम।
अब उसको अगर इस इनकम पे इनकम टैक्स बचाना है तो उसको क्या करना है मालूम, जितना भी पैसा उसको करंट ईयर में मिला उसको सारा का सारा उसमें से कम से कम 95% पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन दे देना है। अगर उसने जो 100 करोड़ लिया उसमें से 95% पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दे दिया तो उसका पूरा का पूरा 100 करोड़ एग्जेम्प्ट हो जाएगा सेक्शन 13 बी के अंदर। लेकिन अगर उसने 100 करोड़ लिया और 95% से एक रुपया भी अगर उसने कम सामने वाले को डोनेशन दिया, से 100 करोड़ लिया और 94 करोड़ उसने सामने वाले को दिया, मतलब 95% से कम है, देयरफॉर पूरा 100 करोड़ उसके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। It is as simple as that, कोई मगजमारी वाला काम नहीं है। रूल बहुत सिंपल है, जितना भी पैसा इलेक्टोरल ट्रस्ट को मिलता है उसका 95% उसको डोनेशन दे देना है, उस किसको, अपने अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को। अब उसमें भी एक कैच है, देखो जरा, ये फर्स्ट ईयर है फॉर एग्जांपल, इसको 100 करोड़ मिला, उसमें से उसने 96 करोड़ रुपया डोनेशन दे दिया, अब बच गया 4 करोड़, तो पहले साल तो आपका पूरा का पूरा 100 करोड़ एग्जेम्प्ट हो गया। अब अगले साल वापस से उसको 100 करोड़ मिला, 100 करोड़, अब अगले साल उसको 95% वापस देना पड़ेगा, लेकिन अब 95% वो किसका देगा पता है, इस साल का जो 100 करोड़ मिला उसका भी देना है और पिछले साल का जो 4 करोड़ का सरप्लस आ रहा है ना उसका भी देना है। तो अब नेक्स्ट ईयर में उसको 104 करोड़ का 95% देना पड़ेगा, अगर नहीं दिया तो फिर से उसका अगले साल में इनकम टैक्स हो जाएगा, ठीक है। I hope it is clear to you. साथ साथ में अगर उसको जो इलेक्टोरल ट्रस्ट को पैसा मिल रहा है, वो बैंक में जो पैसा रख रहा है, फॉर एग्जाम्पल उसको 100 करोड़ मिला, उसने बैंक में रखा कुछ टेम्पररी पर्पस के लिए, वहां से उसको कुछ इंटरेस्ट मिल गया 10-20 लाख रुपए का, तो वो इंटरेस्ट यहां पर एग्जाम नहीं है, वो इंटरेस्ट पे तो उसको टैक्स भरना ही पड़ेगा। वो डोनेशन दो या मत दो उससे फर्क नहीं पड़ता, वो interest will be taxable in the hands of electoral trust. What is only exempt in the hands of electoral trust is donation received, donation paid. जैसे डोनेशन आया वैसे 95% दे दो, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब उस डोनेशन को आप इन्वेस्ट इन्वेस्ट करके कुछ पैसा कमा रहे हो, वो पैसा एग्जेम्प्ट नहीं होने वाला, ये चीज दिमाग में रखना। I hope everyone is clear with this, ठीक है। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। यहां पर भी डोनर जो है उसको डिडक्शन मिलेगा, एटीजीजीबी एटीजीजीसी के अंदर डिडक्शन मिल जाएगा डोनर को, ठीक है। Now coming to the very important topic of CA final, that is जिसपे कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है 8 से 10 मार्क का, and that is taxation of AOP and BOI. AOP BOI दो किस्म के होते हैं। देखो सबसे पहले जहां पर the share of the member is known and determinate, हर एक मेंबर को पता रहता है मेरा इतना शेयर है, मेरा इतना इतना शेयर है, मेरा इतना शेयर है, और उनके बीच में अग्रीमेंट होता है। दूसरा, एक घर वालों का घर मतलब दोस्तों के बीच में या घर वालों के बीच में एक एओपी बीओआई होता है जिसमें share of the member is unknown and undeterminate, उसमें पता ही नहीं किसका कितना शेयर है। तो पहले हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, जहां पर the share of the member is known and determinate. तो यहां पर आ जाना, ठीक है। थोड़ा सा अतरंगी प्रोविजन है, बोल के समझाना थोड़ा मुश्किल काम है, but still I try my best to explain you the things. इसके लिए आपको बेटर तरीके से समझना है तो आपको एग्जांपल देखना पड़ेगा जो ICAI मटेरियल के अंदर है, जो या जो हम लोगों ने क्लास में किया, ठीक है। Now listen carefully, where the shares of the members are known and determinate. अब किसकी टैक्सेबिलिटी पढ़ रहे हो आप? एओपी बीओआई की टैक्सेबिलिटी पढ़ रहे हो, मेंबर की नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। मेंबर की टैक्सेबिलिटी भी इवेंचुअली आप पढ़ लोगे, साथ साथ में पढ़ ही लोगे। जैसे आप पार्टनरशिप फर्म पढ़ते पढ़ते पार्टनर की भी टैक्सेबिलिटी पढ़ लिए थे, वैसे यहां पर एओपी बीओआई पढ़ते पढ़ते आप मेंबर की टैक्सेबिलिटी भी पढ़ लोगे इवेंचुअली, लेकिन मेन फोकस उस पर नहीं है, मेन फोकस एओपी पे। सपोज एओपी 9 लाख रुपया कमा रहा है, अब वो 9 लाख रुपया कैसे टैक्स होगा, कितने रेट पे टैक्स होगा, so on and so forth. सबसे पहले ये चीज दिमाग में रखना, एओपी की जो टोटल इनकम है ना वो वैसे ही कंप्यूट होगी जैसे बाकी किसी की होती है। वो सारे पीजीबीपी के प्रोविजन, सारे 5 हेड्स ऑफ इनकम के प्रोविजन आपको अप्लाई करना है और कंप्यूटेशन करना है। लेकिन बस एक चीज दिमाग में रखना, एओपी को जो रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट वो मेंबर को देता है ना, उसका डिडक्शन नहीं मिलता है as per section 40 clause B A.
सेक्शन 40 क्लॉज बी ने साफ साफ बोल दिया है any remuneration and interest paid to members by AOP is fully disallowed. Fully fully fully, एक रुपए का भी उसमें अलाउंस मिलने नहीं वाला, माफ कीजिए प्लीज, कोई डिडक्शन नहीं मिलने वाला आपको। क्लियर है आपको? I hope it is clear to you. कोई डिडक्शन नहीं मिलने वाला है, माफ कीजिए। ये पहली चीज आपको दिमाग में रखनी चाहिए। दूसरी चीज, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना मेरी बात। दूसरी चीज, अब एओपी हूं मैं, मैंने मैंने 9 लाख रुपया कमाया, अब मेरे पे कितना टैक्स लगेगा, रेट क्या, कंप्यूटेशन कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया। नॉर्मल कंप्यूटेशन करना है, सिर्फ 40 बीए के हिसाब से रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट डिसअलाउ हो जाएगा। अब टैक्स कितना लगेगा, ठीक है, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है यहां पर समझाना। उसके लिए डिपेंड करता है मेंबर कैसा है। अगर सारे मेंबर्स की इनकम 2.5 लाख रुपए से कम है, मतलब बेसिक एग्जम्पशन से कम है, 2.5 लाख से कम तो बोलना गलत है, बेसिक एग्जम्पशन से कम है, और सारे मेंबर्स में से कोई भी फॉरेन कंपनी नहीं है, सारे मेंबर्स की इनकम 2,50,000 से कम है और सारे मेंबर्स में से कोई भी मेंबर की कोई भी मेंबर फॉरेन कंपनी नहीं है, तो ये जो एओपी है ना उसको स्लैब रेट लग जाएगा। स्लैब रेट, स्लैब रेट लगेगा, मतलब उसको 2.5 लाख तक कोई इनकम नहीं, 2.5 लाख से फाइव लाख तक 5%, 5 लाख से 10%, 10 लाख तक 20%, 10 लाख के ऊपर 30%, वही सब चीज। कब लगेगा उसको स्लैब रेट? जब सारे मेंबर्स की इनकम बेसिक एग्जम्पशन से कम है, सारे एक भी मेंबर की ज्यादा नहीं होनी चाहिए और एक भी मेंबर फॉरेन कंपनी नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये पहली चीज। दूसरी चीज, सर फिर मेंबर के हाथ में कैसे टैक्स लगेगा, वो बहुत अजीब कैलकुलेशन है। मेंबर को एक स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, उसमें क्या क्या लिखना पड़ेगा मालूम? सबसे पहले जो एओपी से रेम्यूनरेशन आया, जो एओपी से इंटरेस्ट आया, जो एओपी से शेयर ऑफ प्रॉफिट आया, वो सब लिखो और उनका टोटल मारो, उसको बोलो पीजीबीपी। फिर मेंबर की अदर इनकम्स भी होगी, वो लिखो, फिर बाद में फाइनल टोटल मारो जिसमें पीजीबीपी और अदर इनकम का टोटल आ जाएगा, और फिर उसके बाद उस पर बेसिक टैक्स निकालो, कोई सेस वेस इंक्लूड नहीं करना। बेसिक टैक्स आ गया आ गया। अब आपको एक रिबेट मिलेगा 86 के अंदर। कितना रिबेट पता है? जो भी आपको बेसिक टैक्स आया ना टोटल इनकम पे मल्टीप्लाइड बाय जितना भी एओपी के शेयर से आया, दैट इज रेम्यूनरेशन, इंटरेस्ट और प्रॉफिट, वो न्यूमरेटर में ले लो, डिवाइडेड बाय टोटल इनकम जो टोटल है इंक्लूडिंग द अदर इनकम, वो डिनोमिनेटर में ले लो, उतना आपको रिबेट मिल जाएगा। उसके बाद आपको जो बचता है अमाउंट, अगर बचता है टैक्स, तो आपको 87 ए में भी रिबेट मिल सकता है अगर आपकी 5 लाख रुपए तक इनकम है और अगर आप रेजिडेंट हो तो। उसके बाद जो अमाउंट आएगा उस पर आप 4% सेस मारोगे, सरचार्ज मारोगे अगर एप्लीकेबल है तो, और उसके बाद जो अमाउंट आएगा उस पर आप वो टैक्स भर दोगे, ठीक है। इस तरीके से एओपी के मेंबर का टैक्स कैलकुलेशन होगा। अब ये कब एप्लीकेबल है? ये फर्स्ट केस, ये फर्स्ट केस में हम लोग कौन से केस में, ये वाले केस में, ठीक है। ये फर्स्ट केस कब एप्लीकेबल है? जब सारे के सारे मेंबर्स की इनकम बेसिक एग्जम्पशन से कम है और एक भी फॉरेन कंपनी नहीं है। Now let us violate some condition. Second case में आते हैं, अगर एक भी मेंबर, गौर से सुन लेना, एक भी मेंबर की इनकम अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा हो गई तो क्या होगा? तो एओपी का कैलकुलेशन बहुत सिंपल है। तो जो भी एओपी की इनकम है उस पर डायरेक्ट एमएमआर पे टैक्स लगेगा। MMR stands for maximum marginal rate and आज की तारीख में एमएमआर कितना है मालूम? 42.744%। सर कैसे आया? 30% प्लस 37% सरचार्ज प्लस 4% सेस, ये एमएमआर है आज की तारीख में। तो डायरेक्टली 42.744% पे मेंबर, अ, एओपी को टैक्स लगेगा। एक भी मेंबर की इनकम 2.5 लाख रुपए से ज्यादा हुई या, या बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा हुई, पूरी इनकम पे 42.744% और मेंबर के हाथ में क्या हो जाएगा? पूरी इनकम एग्जेम्प्ट। अदर इनकम पे मेंबर खाली टैक्स भरेगा। एओपी से जो भी मिल रहा है सब एग्जेम्प्ट, ठीक है। नाउ थर्ड, अगर एक भी मेंबर अगर फॉरेन कंपनी निकला तो फिर एओपी की इनकम टैक्स दो टुकड़ों में होगी। जितना भी फॉरेन कंपनी का शेयर है उस पर 43.68% और जितना डोमेस्टिक लोगों का शेयर है उस पर 42.744%, मतलब एमएमआर और मेंबर के हाथ में सब कुछ टैक्स, सब कुछ एग्जेम्प्ट, सॉरी सब कुछ एग्जेम्प्ट। प्लस इन इनकम्स पे मैट भी नहीं लगता है मेंबर्स के हाथ में। अगर मेंबर कंपनी है ना और एमएमआर पे ऑलरेडी फर्म ने भर के रखा है ना, एओपी ने भर के रखा है, तो मेंबर के हाथ में मैट भी नहीं लगता है। आगे मैट के चैप्टर में इस पे बात करूंगा, ठीक है। Now where the share of the member is indeterminative and unknown, share indeterminative है, अननोन है, मेरे को पता ही नहीं है कितना शेयर है, तो अब क्या होगा सर? अब बहुत सिंपल है, इसमें आप आपको दो ही कैटेगरी है, तीन कैटेगरी नहीं है। पहला देखना है कि क्या कोई भी बंदे की इनकम, कोई भी बंदा फॉरेन कंपनी है क्या। अगर एक भी फॉरेन कंपनी है तो पूरी इनकम पे 43.68, और अगर फॉरेन कंपनी नहीं है, सब देसी लोग हैं, तो पूरी इनकम पे MMR, as simple as that. इसमें कोई मगजमारी नहीं है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, चेक करो। और इसके नीचे जो भी पॉइंट दिए गए वो सारे मैंने आपको एक एक करके बोले, ठीक है। ये 115 टीडी वाला पॉइंट मैंने नहीं बोला है, वो आगे जाकर बोलूंगा, ठीक है, जब आएगा तब। अभी फिलहाल उस पर बात करके मतलब नहीं है। I hope it is clear to you. जल्दी से देख लो फिर आगे बढ़ते हैं। एक्चुअली स्पीकिंग यहाँ पर आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन एक्चुअली में खत्म हो चुका है। अब हम लोग इसके बाद शुरू करेंगे assessment procedure, return filing etcetera, ये सारे प्रोविजन। तो एक बार ये देख लो फिर आगे बढ़ते हैं फटाक से। आई होप आप लोगों को मजा आ रहा है बहुत। Revision Videos बहुत ज्यादा कॉम्प्रीहेंसिव है, वो सारी चीजें याद आती होगी जो मैंने क्लास में आपको बोला हूँ, ठीक है। और एग्जाम के दिन आपको यही देखना है और आगे भी पढ़ाई करते समय सिर्फ यही देखते रहना है, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूँ बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं towards the next topic now. अभी एक नए जोन में जा रहे हैं हम लोग, that is assessment procedure. Now pay attention please, यहाँ पर अभी सब सेपरेट टॉपिक्स आना शुरू हो जाएगी। अब पीजीबीपी का सिलसिला खत्म हो चुका है, ठीक है। नाउ फाइलिंग ऑफ रिटर्न्स, एक काम करूंगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना हर एक टॉपिक का हर एक सेक्शन वाइज ना नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल डाल दूंगा। आपको कोई एक पर्टिकुलर सेक्शन चेक करना है, पूरा का पूरा सिलेबस आप पर्टिकुलर सेक्शन जाकर डायरेक्टली देख सकते हो। मिसाल के तौर पर अगर आपको साइंटिफिक रिसर्च का सेक्शन देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेक्शन 35 दिखेगा, उसका टाइम स्टैम्प दिखेगा और वो टाइम स्टैम्प पे आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली क्या खुल जाएगा, सेक्शन 35 खुल जाएगा। तो आपको क्या आसानी हो जाएगी ढूंढने के अंदर। मैं पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डिटेल डाल दूंगा, थोड़ा सा समय देना। अपलोड होने के बाद ऐसा इमीडिएटली मत बोलना सर आपने बोला था नीचे है नहीं, तो उसको टाइम लगता है क्योंकि अपलोड होने के बाद मुझे वेट करना पड़ेगा। अपलोड हो जाए उसके बाद मुझे एक एक पॉइंट नोट डाउन करना पड़ेगा कि कौन से टाइम पे कौन सा प्रोविजन है, और वो मैं नीचे डाल दूंगा, ठीक है, आप लोगों के लिए। Now pay attention please, filing of returns, इसके बारे में बात करते हैं बहुत डिटेल में एक एक चीज, ठीक है। सबसे पहले रिटर्न बहुत सारे सेक्शनों में भरा जाता है, 139 1, 139 139 4, 139 4 A to 4 F, 139 5, 139 9, 142 subsection 1 clause 1 और 148, इतने सेक्शनों में रिटर्न भरा जाता है इनकम टैक्स लॉ के अंदर। एक एक करके सबके बारे में बात करेंगे, ठीक है। एक बार आपने रिटर्न भर दिया उसके बाद क्या होगा, वो रिटर्न चला जाएगा बेंगालुरु, बेंगालुरु चला जाएगा क्यों, प्रोसेस होने के लिए। उसके बाद आपके रिटर्न में से गवर्नमेंट सिलेक्ट कर सकती है आपको स्क्रूटिनी के लिए। उसके बाद आपको स्क्रूटिनी नोटिस आ जाएगी। स्क्रूटिनी नोटिस आने के बाद क्या होगा, स्क्रूटिनी नोटिस आने के बाद आपका असेसमेंट शुरू हो जाएगा, कमेंस हो जाएगा। उसके बाद गवर्नमेंट ऑर्डर पास करेगी, आपका असेसमेंट खत्म हो जाएगा। और उस असेसमेंट से अगर आप दुखी हो तो आप अपील कर सकते हो, आप रेक्टिफिकेशन के लिए जा सकते हो, आप रिविजन के लिए जा सकते हो। ये सारे एक एक करके सेपरेट टॉपिक्स है। आज हमको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले अपने को बात करना है सेक्शन 139 सबसेक्शन 1, 139 सबसेक्शन 1 दो चीजों के बारे में बात करता है। Who is obligated to file return and second, अगर आप ऑब्लिगेटेड हो तो आपको रिटर्न कब तक भर देना चाहिए, what is the due date of filing of return. सबसे पहले who is obligated to file return, a person who is obligated to file return is company. Company always obligated to file return, always always always. Firm always obligated to file return. अब कंपनी और फर्म को छोड़कर बाकी सब लोग कब ऑब्लिगेटेड है, जब उनका gross total income basic exemption limit से ज्यादा है। ग्रॉस टोटल इनकम, अब ग्रॉस टोटल इनकम आपको कैसे देखना है, before chapter 6 and before exemptions under section 54। Chapter 6 के भी पहले देखना है और 54 के एग्जेम्पशंस के भी पहले जो ग्रॉस टोटल इनकम है, अगर वो 2 लाख 50, 3 लाख, 5 लाख क्रॉस होता है तो आपको रिटर्न भरना पड़ेगा, ठीक है। अगर वो 2 लाख 50, 3 लाख, 5 लाख से कम है तो आपको रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है। ये चीज दिमाग में रखना। ग्रॉस टोटल इनकम किसके पहले देखना है, दो चीजों के पहले देखना है जो मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। नेक्स्ट, अब गवर्नमेंट ने उसके नीचे कुछ प्रोवाइजोस डाल के रखे, फोर्थ प्रोवाइजो, फिफ्थ प्रोवाइजो, जिसमें बोला है कि अगर आप आर एन ओ आर हो, अगर आप आर एन ओ आर हो, अगर आप इंडिविजुअल हो और अगर आप रिटर्न भरने के लिए ऑब्लिगेटेड नहीं हो, नहीं हो ऑब्लिगेटेड, मतलब आपकी इनकम 2 लाख 50, 3 लाख, 5 लाख से कम है, तो भी आपको आईटीआर भरना पड़ेगा। अगर आप बेनिफिशियरी या बेनिफिशियल ओनर हो किस चीज के, किसी भी असेट के इंडिया के बाहर, या किसी भी कंपनी के या किसी एंटिटी के अंदर फाइनेंशियल इंटरेस्ट है आपका, या किसी भी बैंक में अगर साइनिंग अथॉरिटी है, तो आपको आईटीआर भरना पड़ेगा इंडिया के अंदर और वो सारी चीजें इंडिया में डिस्क्लोज करनी पड़ेगी, नहीं तो तुम्हारी बैंड बजा देंगे हम लोग। कब करना पड़ेगा, अगर आप इंडिविजुअल हो, अगर आर एन ओ आर हो, रिटर्न भरने के लिए ऑब्लिगेटेड नहीं हो, फिर भी भरना पड़ेगा अगर आपके इंडिया के बाहर असेट्स है या साइनिंग अथॉरिटी इंडिया के बाहर, ठीक है। अब बेनिफिशियरी कौन होता है, बेनिफिशियल ओनर कौन होता है, थोड़ा उस पर मैं आपको बता देता हूं। बेनिफिशियरी मतलब वो होता है अगर कोई बंदा फायदा उठा रहा है लेकिन उस फायदा उठाने के लिए पैसा किसी और ने दिया है तो मैं बेनिफिशियरी बन जाऊंगा। बेनिफिशियल ओनर कौन होता है, जिस बंदे ने पैसा दिया है वो बंदा माना जाएगा बेनिफिशियल ओनर। फिर फायदा कोई भी उठाए, अगर पैसा मैं दे रहा हूं किसी असेट के लिए तो मैं बेनिफिशियल ओनर हूं, फिर फायदा मैं उठाऊं या कोई और उठाए उससे फर्क नहीं पड़ता। बस डिफरेंस इतना याद रखना, बेनिफिशियरी मतलब पैसा कोई और दे रहा है फायदा मैं उठा रहा हूं, बेनिफिशियल ओनर मतलब पैसा मैं दे रहा हूं फायदा मैं भी उठा सकता हूं कोई और भी उठा सकता है, ठीक है। उसका मतलब होता है बेनिफिशियल ओनर। तो आपको रिटर्न भरना मैंडेटरी है इस केस में, ठीक है। अब ड्यू डेट क्या, ड्यू डेट गवर्नमेंट ने तीन बना दी, एक तो अक्टूबर वाली ड्यू डेट है, एक जुलाई वाली ड्यू डेट है, एक नवंबर वाली ड्यू डेट है। नवंबर वाली ड्यू डेट पहले सॉर्ट आउट कर लेते हैं, वो ट्रांसफर प्राइसिंग केसेस वालों के लिए नवंबर वाली ड्यू डेट है, ठीक है। अब अक्टूबर वाली ड्यू डेट किसके लिए, कंपनी के लिए हमेशा अक्टूबर, हमेशा अक्टूबर, हमेशा October, irrespective of any particular thing, company हमेशा अक्टूबर में रिटर्न भरेगी। अच्छा, उसके अलावा बाकी सब लोग कभी भरेंगे, बाकी सब लोग भी अक्टूबर में भरेंगे अगर उनको ऑडिट करवाना मैंडेटरी है। कौन सा ऑडिट? टैक्स ऑडिट भी या किसी दूसरे कानून में भी अगर वो ऑडिट करवाते हैं तो उनके लिए ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ही होगी। ये चीज दिमाग में रखना, सिर्फ टैक्स ऑडिट वालों के लिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर नहीं होती है, किसी दूसरे कानून में भी अगर ऑडिट करवाते हो तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर है, ठीक है। अब इसमें एक और पॉइंट है जो बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना पड़ेगा। अगर एक पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, और अगर पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट अगर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर आता है तो उसका जो पार्टनर है वो तो जुलाई में रिटर्न नहीं भर सकता है, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म से पार्टनर को क्या मिलता है? रेम्यूनरेशन मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो जब तक पार्टनरशिप फर्म का बुक्स क्लोज नहीं होगा, पार्टनर का बुक्स कैसे क्लोज होगा? देयरफॉर अगर पार्टनरशिप फर्म का या एलएलपी का अगर ड्यू डेट अक्टूबर हो जाता है तो उसके पार्टनर का भी ड्यू डेट क्या हो जाएगा? अक्टूबर हो जाएगा। और अगर पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट जुलाई होता है तो पार्टनर का ड्यू डेट भी जुलाई हो जाएगा, ठीक है। ये चीज दिमाग में रखना। एक और चीज है, बहुत जबरदस्त चीज है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनने वाली चीज है, pay attention please all of you. अब एक अमेंडमेंट आया, सिमिलरली यहां पर भी ये अमेंडमेंट आ चुका है। अगर एक पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट थर्टीएथ नवंबर है तो फिर पार्टनर का ड्यू डेट भी थर्टीएथ नवंबर होना पड़ेगा, क्योंकि अगर पार्टनरशिप फर्म थर्टीएथ नवंबर को रिटर्न भर रही है तो फिर पार्टनर थर्टी फर्स्ट जुलाई को रिटर्न कैसे भर सकता है, ठीक है। ये चीज भी दिमाग में रखना। ये भी एक अमेंडमेंट आया जो फाइनेंस एक्ट 2021 में आया है। नाउ पे अटेंशन प्लस, ये एफए 21 का अमेंडमेंट था, पिछले साल तक ये प्रोविजन नहीं था। पिछले साल तक सिर्फ नॉर्मल केसेस के लिए प्रोविजन था कि नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म अगर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को भरती है तो पार्टनर भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को भरेगा। टीपी वाले पार्टनरशिप फर्म का, टीपी वाले पार्टनरशिप फर्म के बारे में इनकम टैक्स लॉ बात नहीं करता था, लेकिन अब इनकम टैक्स लॉ खोल के बोल रहा है कि अगर टीपी वाला भी पार्टनरशिप फर्म है, अगर वो नवंबर में भर रहा है तो उसका पार्टनर भी नवंबर में भरेगा, उसका पार्टनर जुलाई में रिटर्न नहीं भर सकता है। बहुत कॉमन सेंस वाली बात है। नाउ एक सेक्शन है बहुत पुराना है, तीस चालीस पचास साल पुराना है, सेक्शन फाइव ए। किसके लिए एप्लीकेबल है? ये गोवा, दीव, दमन, उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है। ये सिर्फ उन यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स के लिए एप्लीकेबल है जहां पर अभी भी आज की तारीख में भी पोर्चुगीज लॉ एप्लीकेबल है। अब पोर्चुगीज लॉ क्या है, थोड़ा सा मैं उस पर लाइट देता हूं। मैं क्लास में बहुत ज्यादा डिटेल में बोला था आप लोगों को, बस यहां पर Revision Videos में मैं उतना ज्यादा खुल के नहीं बोल पाऊंगा, उतना समय नहीं अपने पास। पोर्चुगीज लॉ में क्या बोला गया था कि वहां पर अगर जो भी बंदा रहता है ना इन स्टेट्स में, कुछ स्टेट्स में लाइक गोवा, दीव, दमन एक्सेट्रा, दादरा नागर हवेली, ये कुछ स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में जो भी रहता है, यहां पर पोर्चुगीज वालों का, पोर्चुगल का कंट्रोल था। बाद में लोग 1961 या 62 में छोड़ के चले गए, तो वहां कानून अभी भी उनका ही एप्लीकेबल है बहुत सारे केसेस में। तो उसमें क्या कानून है पता है आपको? उसमें यह कानून है कि जो भी इनकम कमाया जाएगा ना वो हस्बैंड और वाइफ इक्वली डिवाइड करेंगे, इक्वली, सैलरी को छोड़ के। मतलब बिजनेस इनकम इक्वल होगा, एचपी इक्वल होगा, दोनों में इक्वल डिवाइड होगा, सिर्फ कौन सी इनकम छोड़ के? सैलरी इनकम छोड़ के। अब सवाल यहां पर यह उठ रहा है कि अगर एक पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, वो पोर्चुगीज, वो, वो, वो अपना गोवा में है, गोवा में एक पार्टनरशिप फर्म है और उसमें हस्बैंड पार्टनर है, हस्बैंड को रेम्यूनरेशन मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है, तो हस्बैंड और वाइफ में इक्वली डिवाइड होना चाहिए।
अब अगर हस्बैंड रिटर्न अक्टूबर में भर रहा है तो क्या वाइफ जुलाई में भर सकती है? नहीं भर सकती है, क्योंकि दोनों में इनकम इक्वली डिवाइड होने वाली है। इसीलिए यहां पर बोला है कि इन केसेस में इनके स्पाउसेस की रिटर्न भी उसी टाइम पे भरी जाएगी जब उनके हस्बैंड और वाइफ उनका रिटर्न भरेंगे। I hope it is clear to you. मिसाल के तौर पर अगर कोई गोवा में बंदा है, कोई पार्टनरशिप फर्म है, उसका पार्टनर है, एक, एक मेल पार्टनर है, ठीक है, उस मेल पार्टनर को वो पार्टनरशिप फर्म का ऑडिट होता है, तो वो पार्टनरशिप फर्म अक्टूबर में भरेगी। अब उस पार्टनरशिप फर्म के से उस पार्टनर को एक करोड़ रुपया आने वाला है। अब वो एक करोड़ रुपया पूरा उसके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगा, वो और उसकी वाइफ शेयर करेंगे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट टैक्स उसका, क्योंकि दोनों में इनकम भी डिवाइड होगी। सैलरी छोड़ के बाकी सारी इनकम डिवाइड करनी पड़ती है उनको। सेक्शन फाइव ए के अंदर कभी जिंदगी में सेक्शन पढ़ा नहीं होगा आपने, लेकिन अभी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इस पर अमेंडमेंट आया, ठीक है। तो इसलिए अगर हस्बैंड अक्टूबर में भर रहा है तो वाइफ को भी अक्टूबर में भरना पड़ेगा, क्योंकि सारी इनकम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डिवाइड होने वाली है सैलरी छोड़कर। और रेम्यूनरेशन और इंटरेस्ट जो पार्टनरशिप फर्म से मिलता है वो सैलरी नहीं होता है, वो जाता है पीजीबीपी इनकम के अंदर, तो वो भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करना पड़ेगा। इसलिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, केयरफुल रहना, ठीक है। Now company तो हमेशा रिटर्न भरेगी, ठीक है, फर्म भी हमेशा रिटर्न भरेगी। उनके अलावा कुछ लोगों के लिए तो कंडीशन है, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा इनकम होगी तो ही भरना जरूरी है, नहीं तो जरूरी नहीं है। लेकिन कुछ लोगों के लिए गवर्नमेंट ने अभी और क्राइटेरिया डाला है for other than company and firm. ये तीन कैटेगरी में आपको हमेशा रिटर्न भरना है, भरना है, भरना है। सबसे पहले अगर आप बैंक में एक करोड़ रुपए से ज्यादा डिपॉजिट करते हो, एक करोड़ या उससे ज्यादा करंट अकाउंट में डिपॉजिट करते हो किसी बैंक या कोऑपरेटिव बैंक में, तो आपको रिटर्न भरना जरूरी है। अगर किसी बैंक या कोऑपरेटिव बैंक में आप बैंक या कोऑपरेटिव बैंक के करंट अकाउंट में, सेविंग अकाउंट में नहीं, सेविंग अकाउंट का क्राइटेरिया नहीं है यहां पर, किसी बैंक के करंट अकाउंट में एक करोड़ या उससे ज्यादा, एक करोड़ से ज्यादा आप डिपॉजिट करते हो कोऑपरेटिव बैंक या नॉर्मल बैंक के अंदर, तो आपको रिटर्न भरना जरूरी है। ये पहली चीज। फिर भले आपकी इनकम एक लाख है, दो लाख है, कुछ भी नहीं है, लॉस है, सब, सब केस में आपको रिटर्न भरना जरूरी है। या, या आर्ग्यूमेंट नहीं करना। ये किसके लिए एप्लीकेबल है? जिसकी इनकम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से कम है। जिसकी इनकम ऑलरेडी टू लाख फिफ्टी से ज्यादा उनके लिए नहीं है, वो तो वैसे भी भरने वाले, उनके लिए कोई क्राइटेरिया जरूरत नहीं है, एडिशनल क्राइटेरिया की जरूरत नहीं है, वो तो वैसे भी भरना उनकी मजबूरी है। सेकंड, अगर आप कहीं फॉरेन टूर पे जाते हो, ठीक है, फॉरेन टूर इंडिया में नहीं, और दो लाख रुपए से ज्यादा का खर्चा करते हो, ठीक है, भले खुद के लिए कर रहे हो या किसी और के लिए कर रहे हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है, तो आपको आईटीआर भरना पड़ेगा। फॉरेन टूर पे जा रहे हो, दो लाख से ज्यादा खर्चा कर रहे हो खुद के लिए या किसी और के लिए, तो आपको आईटीआर भरना पड़ेगा। तीसरा, अगर आप एक लाख रुपए से ज्यादा का इलेक्ट्रिसिटी बिल का खर्चा करते हो पूरे साल में, तो आपको आईटीआर भरना पड़ेगा। फिर भले आपकी इनकम दस हजार हो, बीस हजार हो, पचास हजार हो, एक लाख है, दो लाख हो, पांच लाख हो, कुछ भी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है, आपको आईटीआर भरना पड़ेगा, मतलब भरना पड़ेगा। I hope it is clear to you. अब कुछ लोगों को गवर्नमेंट ने एग्जेम्पशन दे दिया है, अब वो कुछ लोग में कौन है, गौर से सुनना, ठीक है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना, प्लीज पे अटेंशन। अगर कोई नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को इन्वेस्टमेंट फंड से कुछ इनकम आती है, गौर से, इन्वेस्टमेंट फंड क्या होता है, वो A I F one, A I F two, पता है एक अलग से टॉपिक पढ़ा था मैंने आपको, इन्वेस्टमेंट फंड, सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट, वो होता है।
अगर आप नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी हो और अगर आपको इन्वेस्टमेंट फंड से कुछ इनकम आती है और वो इन्वेस्टमेंट फंड कहां पर लोकेटेड है, मुंबई में नहीं, आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, और अगर आपका टीडीएस कट चुका है और, और आपने और कोई इनकम इस साल नहीं कमाया है तो आपको आईटीआर भरने की जरूरत नहीं है। 139(1 आपके लिए एग्जेम्प्ट है। कब कब आप नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी हो, नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी, आईएफएससी के अंदर लोकेटेड एक, आईएफएससी के अंदर लोकेटेड एक एआईएफ है, वहां से आपको इनकम आती है, आपका टीडीएस कट चुका है और आपकी कोई और इनकम नहीं है, तो आपको आईटीआर भरने की जरूरत नहीं। ये कंडीशंस में से कुछ भी कंडीशन वायलेट हुआ आपको आईटीआर भरना पड़ेगा। हाँ, आपको खुद से आईटीआर भरने की जरूरत नहीं, लेकिन अगर गवर्नमेंट नोटिस वोटिस भेजती है कि भाई आईटीआर भरो, 142 में नोटिस आया आईटीआर भरो, 148 में नोटिस आया आईटीआर भरो, 153 है 153 सी निकल चुका है इस साल से, आगे जाकर हम लोग बात करेंगे उस पर। अगर आपने बैच पढ़ा है पूरा का पूरा मुझसे तो आपको पता होगा 153 है कैसे निकल चुका है, अभी फाइनेंस एक्ट 2021 से निकाल दिया गवर्नमेंट ने। तो अगर गवर्नमेंट नोटिस भेजती है तो आपको भरना पड़ेगा, खुद से भरने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट नोटिस भेजती नहीं, हमको चेक करना है आपको, तो आपको भरना पड़ेगा 142(1 या 148 के अंदर रिटर्न, ठीक है। I hope it is clear to you. Now एक असेसी था, ड्यू डेट आ गई, अब ड्यू डेट आ गई तो उसने ऑडिट नहीं करवाया, ऑडिट नहीं करवाया तो आपको पता है ऑडिट नहीं करवाने की सजा क्या है, 0.5% ऑफ टर्नओवर और 1,50,000 which ever is lower आपको पेनाल्टी भरनी पड़ेगी। अब उसने ऑडिट नहीं करवाया, ऑडिट नहीं करवाया तो क्या हुआ, किसकी गलती कैसे ऑडिट नहीं करवाया, ऑडिटर की गलती कैसे, ऑडिटर से कुछ गलती हो गई तो ऑडिटर बीच में से छोड़ के चला गया, तो असेसी ने दूसरे ऑडिटर को अपॉइंट किया, दूसरे ऑडिटर को अपॉइंट किया तो उसने ऑब्वियसली उसको डिले हो गया, तो उसने डिले, डिले करके रिटर्न भरा, ऑडिट किया, सब कुछ। तो क्या इसमें असेसी को सजा मिलनी चाहिए? इस पे बोल दिया है कोर्ट ने नहीं मिलनी चाहिए। रिगन पावर टेक में कि इसमें असेसी की कोई गलती नहीं है, इसमें असेसी को सजा नहीं मिलना चाहिए, उसको माफ कर दो, ठीक है, चेक करो। Since there was some misunderstanding between the erstwhile auditor and the assessee, the return of income could be presented before the due date, could not be presented before the due date. चलेगा, चल जाएगा, उसका एक्सेप्ट कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। नाउ कॉन्सिक्वेंसेस क्या है अगर आप लेट रिटर्न भरोगे तो? मैंने आपको बता दिया रिटर्न समय पे भरना चाहिए, अक्टूबर में, नवंबर में, या आपका जो जुलाई डेट है उसके पहले आप रिटर्न भर दो। अगर लेट भरा तो क्या कॉन्सिक्वेंस है? कुछ losses of PGBP and CG will not be allowed. ये कॉन्सिक्वेंस। 234 में इंटरेस्ट लग सकता है, 234 फी में, 234 एफ में 1000 या 5000 की फी लग सकती है। बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो सकता है आपके अगेंस्ट, ठीक है। 142(1) की नोटिस आ सकती है कि भाई रिटर्न क्यों नहीं भर रहे, भरिए। सेक्शन 11 में एग्जेम्पशन चला जा सकता है। सेक्शन 13 है पॉलिटिकल पार्टी, थोड़ी देर पहले बोला एग्जेम्पशन चला जाएगा, ठीक है। 80AC में कोई भी प्रॉफिट लिंक डिडक्शन आपको नहीं मिलेंगे, कोई भी। टोटल कुछ 15 या 16 प्रॉफिट लिंक डिडक्शन है इनकम टैक्स लॉ में। पेमेंट लिंक डिडक्शन मिलेंगे, प्रॉफिट लिंक डिडक्शन नहीं मिलेंगे अगर लेट रिटर्न भरोगे तो। सर लेट रिटर्न भर के मैं 80C ले सकता हूँ, 80C ले सकते हो, 80IA 80I भी नहीं ले सकते हो क्योंकि वो प्रॉफिट लिंक डिडक्शन है, वो भूल जाना, मिलेगा नहीं वो सब चीज। I hope it is clear to you, ठीक है। अब यहां पर देखो यही लिखा है सबसे पहले 80AC, ये सारे 15 के 15 प्रॉफिट लिंक डिडक्शंस मांगना मत अगर रिटर्न लेट भरोगे तो। लेट रिटर्न भर के ये सारे प्रॉफिट लिंक डिडक्शन नहीं मिल सकते आपको, ठीक है। साथ साथ में लेट रिटर्न भरोगे तो आपको 5000 रुपए की फी लगेगी, लेकिन अगर आपकी टोटल इनकम 5 लाख रुपए तक है तो आपको 1000 रुपए लगेगा, ठीक है। तो आपको 1000 से ज्यादा नहीं लगेगा। तो मतलब अभी दो कैटेगरी है, पांच हजार पांच लाख से ज्यादा की टोटल इनकम है और लेट भरा तो 5000 फी, 5 लाख से पांच लाख तक टोटल इनकम है और लेट भरा तो एक हजार fee. I hope it is clear to you, ठीक है। नाउ यहां पर कुछ स्पेशल असेसीज है। स्पेशल असेसीज मतलब बहुत ही स्पेशल असेसीज है, इनके लिए स्पेशल प्रोविजन है इनकम टैक्स लॉ में। जैसे चैरिटेबल ट्रस्ट, वो अपना रिटर्न भरेंगे, हाँ भरेंगे, कभी भरेंगे? हमेशा अक्टूबर में, क्योंकि इनके लिए ऑडिट करवाना मैंडेटरी है, इसके लिए अक्टूबर। ये जितने भी छह स्पेशल असेसीज आपको बता रहा हूं ना, one thirty nine four A, one thirty nine four B, four C, four D, four E, four F, ये सारे ऑडिट करवाना मैंडेटरी है। इसके लिए इन सब के लिए जो ड्यू डेट है वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर की ड्यू डेट है, ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। सबसे पहले चैरिटेबल ट्रस्ट, उसकी इनकम सेक्शन इलेवन में एग्जेम्प्ट होती है, तो अब उसको कैसे रिटर्न भरना, कब रिटर्न भरना मैंडेटरी है? अगर एग्जेम्पशन देने के पहले अगर उसकी इनकम two lakh fifty thousand rupees से ज्यादा है तो उसको रिटर्न भरना मैंडेटरी है। मिसाल के तौर पर उसकी एग्जेम्पशन देने के पहले इनकम टेन लाख है, एग्जेम्पशन देने के बाद रिटर्न हो गई वन, इनकम हो गई वन लाख, तो भी उसको आईटीआर भरना जरूरी है, तो भी उसको रिटर्न भरना जरूरी है, क्योंकि एग्जेम्पशन देने के पहले की इनकम चेक करना है अभी इन सब लोगों के लिए। वन थर्टी नाइन फोर ए में रिटर्न भरेगा, एग्जेम्पशन देने के पहले अगर ढाई लाख रुपए से ज्यादा है तो इनकम टैक्स भरना, रिटर्न भरना जरूरी है, अक्टूबर में भरेगा। इसको टू थर्टी फोर एफ की फी तो लगेगी, अगर लेट रिटर्न भरेगा तो सौ रुपए की पर डे पेनाल्टी भी लगेगी। इनको दो किस्म की चार्जिंग लगती है, एक तो फी लगती है, एक पेनाल्टी भी लगती है। सौ रुपया पर डे की पेनाल्टी भी लगेगी और टू थर्टी फोर एफ में फी भी लगेगी, पांच हजार एक हजार जो भी अमाउंट है वो, ठीक है। नेक्स्ट पॉलिटिकल पार्टी, अगर एग्जेम्पशन देने के पहले अगर इनकम ढाई लाख से ज्यादा होती है तो रिटर्न भरना पड़ेगा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, इनको सिर्फ फी लगेगी, इनको पेनाल्टी नहीं लगती है, ठीक है, चेक कर लो। नेक्स्ट सेक्शन one thirty nine four C, इसमें क्या लिखा गया है? इसमें कुछ एग्जेम्पशन है certain institute sections, certain college, university, trade unions, association, जिनको सेक्शन टेन में गवर्नमेंट ने इनकम एग्जेम्प्ट कर दिया है। तो अगर उनकी इनकम सेक्शन टेन में एग्जेम्प्ट है तो एग्जेम्पशन देने के पहले अगर उनकी इनकम टू लाख फिफ्टी से ज्यादा रिटर्न भरना जरूरी है। यहां पर भी इनको फी भी लगेगी, पेनल्टी भी लगेगी, जैसे चैरिटेबल ट्रस्ट को लग रही थी, चेक करो। उसके बाद कुछ यूनिवर्सिटीज कॉलेज है जो सेक्शन 35 1 2 1 3 में रजिस्टर्ड है, like scientific research association, social science, statistical research association, जो आपने सेक्शन 35 के साइंटिफिक रिसर्च के डिडक्शन में पढ़ा होगा, उन लोगों के लिए कोई लिमिट नहीं है, हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है। ढाई लाख से कम हो या ढाई लाख से ज्यादा हो, एक रुपया हो, दो रुपया हो, पांच रुपया हो, दस रुपया हो, हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है। और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ये बाकी दो असेसीज को भी हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है, कोई मॉनिटरी लिमिट नहीं है। पहले तीन असेसीज के लिए मॉनिटरी लिमिट थी कम से कम, लेकिन इसके लिए कोई मॉनिटरी लिमिट गवर्नमेंट नहीं डाला है, हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है। नेक्स्ट बिजनेस ट्रस्ट के लिए हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है, इन्वेस्टमेंट फंड के लिए भी हमेशा आईटीआर भरना जरूरी है। ये सारे केसेस आप आगे जाकर पढ़ोगे। बिजनेस ट्रस्ट पे एक पूरा का पूरा टॉपिक है, इन्वेस्टमेंट फंड मैंने जो अभी आपको थोड़ा देर बताया एआईएफ, उस पर पूरा का पूरा एक टॉपिक है, ठीक है। Now let us go ahead with the next provision and that is one thirty nine three. अगर आपको पीजीबीपी में लॉस होता है या कैपिटल गेन्स में लॉस होता है, सिर्फ ये दो हेड में लॉस होता है, और अगर आप इनको कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो तो रिटर्न समय पे भरना पड़ेगा, लेट रिटर्न भर के आप इनको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हो। सर एचपी लॉस को कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूं, कर सकते हो। सर यूएडी को कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूं, कर सकता हूं। एचपी लॉस और यूएडी पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, रिस्ट्रिक्शन सिर्फ पीजीबीपी और सीजी पर है, वो भी सिर्फ कैरी फॉरवर्ड करने पर है, सेट ऑफ करने पर नहीं है। अगर करंट ईयर में ही सेट ऑफ करना है ना लेट रिटर्न भर के, तो वो कर सकते हो। सपोज करंट ईयर में पीजीबीपी में लॉस हुआ और किसी और दूसरे पीजीबीपी में इनकम प्रॉफिट हो गया, तो एक पीजीबीपी दूसरे पीजीबीपी से करंट ईयर में मैं लेट रिटर्न भर के सेट ऑफ कर सकता हूं, कर सकते हो। सेट ऑफ करने पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कैरी फॉरवर्ड करने के बाद सेट ऑफ करने पे रिस्ट्रिक्शन है।
करंट ईयर में सेट ऑफ करने पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। सर पिछले साल का लॉस है, पिछले साल रिटर्न समय पे भरा था, सर इस साल रिटर्न लेट भर दिया, तो सर पिछले साल का लॉस कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? वो भी कर सकते हो। पिछले साल का लॉस पिछले साल के रिटर्न टाइम पे भरा था कि नहीं भरा था, उसमें उस हिसाब से चेक होगा। इस साल रिटर्न टाइम पे भरा कि नहीं भरा, वो इस साल के लॉस के लिए। अगर पिछले साल समय पे भरा था तो वो लॉस इस साल लेट भरने की वजह से लैप्स नहीं होगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। नाउ कौन कौन से लॉसेस कवर्ड है? सिर्फ पीजीबीपी और सिर्फ सीजी के लॉस, एचपी का लॉस नहीं कवर्ड है, और आपका जो क्या सॉरी यूएडी भी यहां पर नहीं कवर्ड है, ठीक है। सर अगर मेरे को सही में जेन्युइनली लॉस रिटर्न भरने में लेट हो गया तो कोई गवर्नमेंट रिलैक्सेशन देगी क्या नहीं देगी? क्या लॉस बोलेगी नहीं नहीं लेट हो गया तो गया, बात खत्म हो गई, अभी आना मत जिंदगी में? नहीं, गवर्नमेंट रिलैक्सेशन देती है। अगर आपको रिटर्न भरने में लेट हो गया और आपके केस में क्या है, लॉस है या रिफंड है, लॉस है या रिफंड है, लॉस है या रिफंड है, पेएबल नहीं होना चाहिए, तो गवर्नमेंट आपको रिलैक्सेशन देगी। क्या रिलैक्सेशन देगी? आप कॉन्डोनेशन लेटर दो सीबीडीटी को। किसको लेटर देना होगा? अगर 10 लाख रुपए तक का लॉस है या रिफंड है तो आपको सीआईटी को एप्लीकेशन देना है। 10 लाख से ज्यादा है और 50 लाख तक है तो अब चीफ सीआईटी को, और 50 लाख से ज्यादा है तो डायरेक्ट सीबीडीटी को। सर कितने साल तक का लॉस ये लोग कैरी फॉरवर्ड करवा देंगे? 6 साल तक का करवा देंगे, ठीक है, टेंशन मत लेना। उसके बाद मैटर असेसिंग ऑफिसर के पास जाएगा, वो सब चेक करेगा, जेन्युइननेस, आपने जेन्युइननेस जानबूझ के तो लेट नहीं किया एक्सेट्रा, ये सब चेक, चेक करेंगे और आपको जो भी लॉस कैरी फॉरवर्ड करवा देंगे, रिफंड भी दे देंगे। सर रिफंड दे देंगे तो सर एक सवाल पूछो, सर इंटरेस्ट देंगे क्या साथ में? लात पड़ेगी, इंटरेस्ट इंटरेस्ट मत मांगना, ठीक है, no interest shall be granted on refund. आपको 5-6 साल का रिफंड दे रहे अपने में, अपने में बहुत बड़ा एहसान है गवर्नमेंट का आप पर, अब उस पर आप एक और एहसान करने बोल रहे हो, ठीक है, कि हमको रिफंड के ऊपर इंटरेस्ट भी दे दो, मेहरबानी करना प्लीज, इतने भी जिंदगी में बेगरत मत बनो कि भाई इतना भीख मांग लो कि गवर्नमेंट को मतलब पूरी तरीके से निचोड़ ही लो। भाई एक तो 6-6 साल तक आप रिटर्न नहीं भर रहे हो, गवर्नमेंट रिफंड दे रही है आपको, उस पर इंटरेस्ट भी चाहिए, मेहरबानी करके वो सब नहीं मिलने वाला, ठीक है। नेक्स्ट, बिलेटेड रिटर्न, अगर रिटर्न समय पे भरा नहीं तो बिलेटेड भरो। कब तक भरो? अब पिछले साल तक क्या था कि आपको अगले एवाई के एंड तक भर सकते थे, अब एवाई के एंड तक नहीं, 31 दिसंबर तक। सपोज प्रीवियस है 21-22 है तो पिछले साल तक 31 मार्च 2023 तक अलाउड था, अब 31 दिसंबर 22 तक ही आपको आईटीआर भरना पड़ेगा, नहीं तो बिलेटेड नहीं माना जाएगा। तो बिलेटेड रिटर्न का ड्यू डेट गवर्नमेंट ने 3 महीने से घटा दिया, ठीक है। तो belated return is before the 31 December of the AY और before completion of assessment whichever is earlier. तो कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट मतलब यहां पर कौन सा असेसमेंट होता है सर? ये बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होता है सर बेटा, ये नॉर्मल असेसमेंट नहीं होता है। और सर कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट मतलब कौन सा date? The date on which the order is passed by the assessing officer, that date is considered as completion of assessment and not the date on which the order is sent by the department and not the date on which the order is received by the assessee. It is the date on which the order is signed by the department. AO ने ऑर्डर कब साइन किया वो डेट माना जाएगा completion of assessment. Revise return sir भरना जरूरी है? यस भरना जरूरी है। अगर कोई ओमिशन करते हो, कोई मामूली सी गलती करते हो तो भर सकते हो। सर नॉर्मल रिटर्न रिवाइज हो सकता है 139(1 वाला? यस हो सकता है सर। बिलेटेड रिटर्न रिवाइज हो सकता है, वो भी रिवाइज हो सकता है, लेकिन अब रिवाइज रिटर्न की भी टाइम लिमिट गवर्नमेंट ने घटा दी है। कितनी? पहले उसकी भी टाइम लिमिट 31 मार्च तक थी, लेकिन अभी उसकी भी टाइम लिमिट गवर्नमेंट ने 31 दिसंबर ऑफ द एवाई कर दिया है। मतलब रिटर्न भरने के बाद जो दिसंबर आएगा उस दिसंबर तक आपको रिवाइज कर देना, उसके बाद रिवाइज करने नहीं मिलेगा, या before completion of assessment whichever is earlier.
अब सर एक बार रिवाइज कर दिया तो सर कितनी बार रिवाइज कर सकते हो? जितनी बार भी रिवाइज करना है करो, ड्यू डेट के पहले जितनी बार रिवाइज करना है करो। सर स्क्रूटिनी नोटिस आने के बाद रिवाइज कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट के पहले कभी भी कर सकते हो। स्क्रूटिनी नोटिस आने का मतलब असेसमेंट कंप्लीट नहीं हुआ है, स्क्रूटिनी नोटिस आने का मतलब असेसमेंट सिर्फ शुरू हुआ है। असेसमेंट कंप्लीट कब होता है? जब ऑर्डर पास हो जाएगा। एक बार ऑर्डर पास हो गया उसके बाद आप रिवाइज नहीं कर सकते हो, ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। Next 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 next, defective return. Sir defective return क्या होता है? सर आपने रिटर्न भरा, असेसिंग ऑफिसर को उसमें कुछ डिफेक्ट दिखा, अगर उसको उसमें कुछ डिफेक्ट दिखा तो वो आपको बोलेगा ये रिटर्न डिफेक्टिव है, उसको आपको एक नोटिस भेजेगा, पंद्रह दिन में उस डिफेक्ट को ठीक करो। सर पंद्रह दिन के अंदर मेरे पास टाइम नहीं, मेरे को और टाइम चाहिए, तो मेरे को एक्स्ट्रा टाइम देगा क्या असेसिंग ऑफिसर? जरूर देगा। अगर आपके पास पंद्रह दिन से ज्यादा टाइम चाहिए आप असेसिंग ऑफिसर को एप्लीकेशन दो, वो आपको एक्स्ट्रा टाइम भी देगा। सर सर पंद्रह दिन के बाद जो एक्स्ट्रा टाइम दिया सर उसमें भी मेरे से काम नहीं हो पाया सर, तो क्या वो और एक्स्ट्रा टाइम देगा? हाँ, गवर्नमेंट ने उसको बोला है ठीक है, असेसमेंट के पहले, असेसमेंट खत्म होने के पहले अगर कभी भी वो डिफेक्ट को ठीक करता है ना तो उसको डिफेक्ट को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ो जिंदगी में, ठीक है, उसके पीछे ज्यादा मत पड़ो। सर क्या क्या डिफेक्ट आता है वो सब चीजों के अंदर घुसने के कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आज की तारीख में जितने भी डिफेक्ट है वो आज की तारीख में प्रैक्टिकल सिनेरियो में वो सारे के सारे रिडंडेंट हो चुके हैं, क्योंकि वो सब आज की तारीख में रेलेवेंट ही नहीं है। आप कभी मौका मिले तो 139 सबसेक्शन 9 खोल के देखना, तो उसके अंदर आपको सारे डिफेक्ट्स दिखेंगे। वो सारे डिफेक्ट्स आज की तारीख में हो ही नहीं सकते because of electronic filing of return. Electronic filing की वजह से वो सारे रिटर्न पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नाउ यहां पर अभी सीबीडीटी ने एक अमेंडमेंट लाया कि अगर सीबीडीटी चाहे तो कुछ कंडीशंस अप्लाई नहीं करवाएगी आपके लिए। अब वो क्या है वो सब चीज आपके सिलेबस में अब तक नोटिफाई नहीं हुआ है, तो नोटिफाई होगा तो देखेंगे, और अब तो शायद नोटिफाई होगा तो भी एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि आपके सिलेबस की जो डेडलाइन है वो ड्यू डेट निकल चुकी है। Next sir income tax return preparer के बारे में बोल दो, बस इतना ही बोलना चाहता हूं। इनकम टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर कुछ इंडिविजुअल्स होते हैं, सिर्फ individual income tax return preparers होते हैं जो आपके लिए इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं और कुछ नहीं। जैसे CA आपके लिए इनकम टैक्स रिटर्न भरता है, वैसे एक individual income tax return preparer होते हैं जो जिनको सीबीडीटी ऑथोराइज करती है कि आप लोगों के लिए रिटर्न भर सकते हो। वो आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए जाकर डिपार्टमेंट में उनको अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट भी कर सकते हो, अपने क्लाइंट के लिए लड़ भी सकते हो, और वो सिर्फ इंडिविजुअल हो सकता है। प्लस वो सिर्फ छोटे केसेस के लिए अलाउड है, बड़े केसेस के अलाउड नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर किसी का टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल है तो उसके लिए इंडिविजुअल, किसी भी इंडिविजुअल को, किसी भी बंदे को टैक्स ऑडिट वाले असेसीज का केस नहीं उठाना चाहिए। मतलब अगर आपका टैक्स ऑडिट है तो आप इनकम टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर से अपना रिटर्न नहीं भरवा सकते हो, फिर आपको किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्सेट्रा से ऑडिट वॉडिट करवा के अपना आईटीआर भरवाना चाहिए। तो छोटे केसेस के लिए individual income tax return preparer सिर्फ इंडिविजुअल ही होता है, company income tax return preparer नहीं बन सकती है। Secondly income tax return preparer सिर्फ छोटे असेसीज का आईटीआर भरेंगे जिनका टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल नहीं होता, ये चीज दिमाग में रखना। Last but not least, income tax sir sign कौन करता है? आईटीआर। आईटीआर साइन कौन करेगा? इंडिविजुअल के केस में इंडिविजुअल खुद। ये सारी चीजें इनकम टैक्स लॉ में दी गई है, उस पर ज्यादा बात करके मतलब नहीं है, that's a waste of time. फिर भी एक बार चाहिए तो मैं बोल देता हूं, इंडिविजुअल के केस में मैं खुद साइन करूंगा। अगर मैं खुद बीमार बीमार हूं या मैं मेंटली डिसेबल हूं तो कोई मेरे बिहाफ पे मेरा गार्डियन वार्डियन साइन करेगा, या मैं इंडिया के बाहर हूं तो भी मैं कोशिश करूंगा कि मैं खुद साइन करूं, और अगर मैं साइन नहीं कर पा रहा हूं तो मैं किसी को पावर ऑफ अटर्नी देके जाऊंगा, वो साइन करेगा। सर कंपनी के केस में कौन साइन करेगा? पहले मैनेजिंग डायरेक्टर साइन करेगा, और मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं है तो फिर कोई और डायरेक्टर, ठीक है, या गवर्नमेंट अगर किसी को प्रिस्क्राइब करती है। सर फर्म के केस में कौन साइन करेगा? फर्म के केस में भी मैनेजिंग पार्टनर साइन करेगा, अगर मैनेजिंग पार्टनर नहीं है तो कोई और पार्टनर साइन करेगा। सर एल एल सर अपना ये एचयूएफ के केस में कौन साइन करेगा? एचयूएफ के केस में कर्ता साइन करेगा, और अगर कर्ता मेंटली डिसेबल है, मेंटली इनकेपेबल है, या कर्ता इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, एब्सेंट है, किसी कारण की वजह से नहीं साइन कर पा रहा है, तो any other adult member, adult member, बच्चा साइन नहीं कर सकता है, को पार्टनर साइन नहीं कर सकते जो माइनर है, माइनर अलाउड नहीं है, सिर्फ मेजर होना चाहिए, एडल्ट मेंबर मेल फीमेल उससे फर्क नहीं पड़ता है। ये कुछ चीजें दी गई। सर उसके अलावा बाकी सब लोग कब साइन करेंगे? सर कोऑपरेटिव सोसाइटी, ट्रस्ट, कोई भी ऑथराइज पर्सन जो कंपनी, जो कोऑपरेटिव सोसाइटी या ट्रस्ट उनको ऑथराइज करेगी वो लोग साइन करने वाले, ठीक है। तो यहां पर अपना पहला चैप्टर खत्म हो जाए रिटर्न फाइलिंग का। तो मैं क्या करता हूं, अपना ये Revision वीडियो यहां पर रोक देता हूं पार्ट टू को, और अब हम लोग कंटिन्यू करेंगे एक दो दिन बाद पार्ट थ्री। मैं हर दो दो दिन में एक एक पार्ट डाल के दस दिन में सब खत्म कर दूंगा, टेंशन नहीं लेना आप लोग, ताकि आपके सामने पूरा का पूरा Revision वीडियो आपके सामने हो और जबरदस्त तरीके से अगले चार पांच महीने तक आप Revision वीडियो सुनते रहो। Direct Tax की चिंता करने की आपको जरूरत ही नहीं है, बाकी सात सब्जेक्ट की चिंता करो जाओ। Direct Tax की चिंता मेरे पे छोड़ दो, वो मेरी जिम्मेदारी, वो आपकी नहीं है। आपकी जिम्मेदारी बाकी सात सब्जेक्ट, Direct Tax मेरी जिम्मेदारी, ये मैं आपको गारंटी देता हूं लास्ट मोमेंट तक, ठीक है। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प डालूंगा, लेकिन थोड़ा समय देना मुझे, मेरे को एक एक पूरा लेक्चर पूरा देखना पड़ेगा उसके लिए कि कौन से समय पे मैंने कौन से प्रोविजन के बारे में बात किया हूं, फिर उसको चेक भी करना पड़ेगा क्योंकि गलत टाइम स्टैम्प नहीं डाल सकता हूं। तो take care all of you, ध्यान रखो सब लोग अपना, लेक्चर में मजा आया, ठीक है, तो अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। Take care all of you, ध्यान रखो, बाय।